Hello all my dear students, I hope you all are doing good. मैं उम्मीद करता हूं आप सब लोग बहुत ही बढ़िया होंगे। तो आज से हम लोग शुरू करने जा रहे हैं हमारा बहुत ही अवेटेड सेशन, बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन, वो है आप लोगों के लिए latest revision videos for your May 24 and your November 2024 exams as per the latest ICAI material which is applicable for new course और लेटेस्ट फाइनेंस एक्ट जो फाइनेंस एक्ट 2023 है। इसमें हम सारे के सारी चीज कवर कर लेंगे, आपका पूरा का पूरा ICAI मटेरियल कवर होगा, सारे Case Laws कवर होंगे और इसके अंदर सारे सर्कुलर, सीबीडीटी के नोटिफिकेशंस एक्सेट्रा एक्सेट्रा सब कुछ इसके अंदर हम लोग कॉम्प्रिहेंसिवली कवर करेंगे। और हमेशा से हमारा एक उद्देश्य रहा है कि हमारे जो रिवीजन वीडियोस है वो सिर्फ हम ऐसा नहीं है कि हम बुक खोल के रीड कर रहे हैं, we try to explain everything in our revision videos also, ताकि एक स्टूडेंट जो हमसे क्लास कर चुके हैं, regular batch, fast track batch, exam oriented batch, जो किस्म भी बैच हो, तो वो उससे रिलेट कर सके कि हाँ क्लास में ये पढ़ा था तो इसको रिकॉल करने के लिए अब ये रिवीजन वीडियोस हमें बहुत मदद कर रहे हैं। So this is the first part which we are going to upload today. We are going to upload, हम लोग इसी तरीके से हर हफ्ते एक एक पार्ट अपलोड करते रहेंगे जिसके अंदर हम लोग आपके सिलेबस का आ, कुछ मेजर चंक कवर करते रहेंगे। ऐसे सात आठ पार्ट्स आएंगे और सात आठ पार्ट्स में हम आपका पूरा का पूरा हंड्रेड परसेंट सिलेबस रिवाइज करवा देंगे। ठीक है, तो सबसे पहला पार्ट जो हम लोग आज शुरू करने जा रहे हैं वो है आपका बिजनेस एंड प्रोफेशन पीजीबीपी, जो आपका सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है पूरे CA फाइनल सिलेबस में, जो जनरली आपका पहला क्वेश्चन भी होता है एग्जाम के अंदर। ओल्ड कोर्स में तो पहला क्वेश्चन वही हुआ करता था, मैं उम्मीद कर रहा हूं कि न्यू कोर्स में भी पहला क्वेश्चन वही होगा, क्योंकि पिछले दस बारह साल से बहुत बार न्यू कोर्स आया है, हमेशा पहला क्वेश्चन पीजीबीपी ही होता है। तो मेरी ये उम्मीद है कि इस बार भी न्यू कोर्स में पहला क्वेश्चन पीजीबीपी ही होगा। तो चलिए without wasting any further time, and one more thing, this revision video will be in Hindi and English mix. एक फुल इंग्लिश रिवीजन वीडियो भी आएगा आगे जाकर for South Indian students, which I will upload sometime later. Okay, so अब हम लोग शुरू करने जा रहे हैं हमारा पहला चैप्टर। आ जाइए सब लोग पीजीबीपी के अंदर, चैप्टर नंबर वन पीजीबीपी। सबसे पहले पीजीबीपी को पढ़ने के पहले हमको ये पता होना चाहिए there are five heads of income. हम सबको पता है फाइव हेड्स ऑफ इनकम है, और किसी भी हेड में आने के लिए आपको उस हेड के अंदर आने के लिए उसके Charging Section को पढ़ना पड़ेगा। जैसे पीजीबीपी में आने के लिए सेक्शन 28 पढ़ना पड़ेगा, एचपी में आने के लिए आपको सेक्शन 22 पढ़ना पड़ेगा, सैलरी में आने के लिए आपको सेक्शन 15 पढ़ना पड़ेगा, आईएफओएस में आने के लिए आपको सेक्शन 56 पढ़ना पड़ेगा, उसी तरीके से कैपिटल गेन्स में आने के लिए आपको सेक्शन 45 पढ़ना पड़ेगा। तो पीजीबीपी में आने के लिए आपको सेक्शन 28 पढ़ना पड़ेगा, और सेक्शन 28 में दो किस्म के Charging Section है, एक तो जनरल Charging Section है और एक स्पेशल Charging Section है। अब जनरल Charging Section के अंदर अगर आप आ जाते हो तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर जनरल Charging Section में किसी कारण से नहीं आते हो तो मायूस होने की जरूरत नहीं है, आपके लिए स्पेशल Charging Section भी है जिसकी वजह से आप पीजीबीपी में कवर हो सकते हो। तो सबसे पहले हम लोग आज जनरल Charging Section के बारे में बात कर रहे हैं, सेक्शन 28 क्लॉज 1। इसमें बोला गया है अगर आप बिजनेस करते हो या प्रोफेशन करते हो, उससे आप प्रॉफिट्स एंड गेन्स कमाते हो तो आप इस चैप्टर में कवर हो जाओगे। सबसे पहला सवाल यहां पर यह उठेगा as a student, sir business का मतलब क्या होता है? तो बिजनेस का मतलब गवर्नमेंट ने सेक्शन 213 में डिफाइन किया है, business includes trade, commerce, manufacture in the nature of adventure.
एक एडवेंचर होना बहुत जरूरी है। लेकिन ये बहुत ही खोखला डेफिनेशन है, इससे बेहतर डेफिनेशन सुप्रीम कोर्ट ने दिया है in the case of Barendra Prasad Ray, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने बोला business implies a systematic and organised activity by applying labour and skill with a dominant intention of earning profit. अगर आप स्किल अप्लाई करते हो, लेबर अप्लाई करते हो, अपना टाइम अप्लाई करते हो, प्रॉफिट अर्न करने के लिए अप्लाई करते हो, तो उसे बिजनेस बोला जाता है। तो इनकम टैक्स का डेफिनेशन बड़ा ही खोखला है, लेकिन, अ, यहाँ पर बहुत सारे सुप्रीम कोर्ट के अलग-अलग जजमेंट्स है प्रैक्टिकल लाइफ में, उसमें से एक जजमेंट हमने यहाँ पर कवर किया है so that we can give you a flavour of what exactly a business is. Business बहुत ही बड़ा वर्ड है बेटा, उसको आप इतने आसानी से डिफाइन नहीं करोगे। क्या बिजनेस में आएगा, क्या बिजनेस में नहीं आएगा, it all depends upon the facts and circumstance of every case. आपको हर एक सिचुएशन को बहुत बारीकी से देखनी पड़ेगी, तब पता चलेगा क्या बिजनेस में आता है, क्या बिजनेस में नहीं आता है। ठीक है, उसी तरीके से प्रोफेशन का मतलब क्या है? प्रोफेशन का मतलब वोकेशन है। Sir vocation means what? Vocation मतलब कोई भी किस्म का ऑक्यूपेशन जिसमें कोई स्किल की जरूरत है, कोई कला की जरूरत है, ऐसा कोई भी ऑक्यूपेशन जिसमें कोई कला की जरूरत है उसको आप बोल सकते हो क्या? प्रोफेशन। जैसे टीचिंग, जैसे चार्टर्ड अकाउंटेंसी, जैसे लॉयर, जैसे डॉक्टर, जैसे फिल्म आर्टिस्ट, जैसे स्पोर्ट्समैन, ये सबको कला की जरूरत है, तो उसको बोला जाएगा वोकेशन, और वोकेशन का मतलब है प्रोफेशन। ठीक है, अब यहां पर कुछ एग्जांपल्स हमने डाले हैं जिससे आपको पता चलेगा कौन सी इनकम कौन से हेड में जाएगी, और कंफ्यूजन दूर करने के लिए एग्जांपल डाले गए। जनरली अगर हम किसी स्टूडेंट से पूछेंगे कि इंटरेस्ट इनकम कहां जाती है, तो वो बोलता है आईएफओएस इनकम। जरूरी नहीं है, इंटरेस्ट आईएफओएस में भी जा सकती है, पीजीबीपी में भी जा सकती है, that depends upon आप किस पर्पस के लिए इंटरेस्ट कमा रहे हो। देयरफॉर यहां पर अगर आप बिजनेस में कॉन्ट्रैक्ट लेने के लिए गवर्नमेंट को गारंटी दे रहे हो, बैंक गारंटी दे रहे हो, उसके लिए कोई फिक्स डिपॉजिट किया है, उससे कुछ इंटरेस्ट कमा रहे हो, तो वो आपकी इन्वेस्टमेंट इनकम नहीं है, वो आपकी बिजनेस से रिलेटेड इनकम है। Inextricably linked to the activity of business. Inextricably का मतलब होता है closely linked to the activity of business, तो वो इंटरेस्ट आपकी बिजनेस इनकम होगी। तो जनरली अगर आप बैंक में पैसा रखोगे, वहां से इंटरेस्ट कमाओगे, वो आईएफओएस है। लेकिन अगर बिजनेस में टेंडर चाहिए, उसके लिए बैंक से बैंक गारंटी लेना है, उसके लिए बैंक को एफडी रखना है, बैंक में एफडी रखने से इंटरेस्ट आ रहा है, वो इंटरेस्ट आपकी इनकम फ्रॉम पीजीबीपी मानी जाएगी। सिमिलरली फैक्ट्री में लॉकआउट हो गया आपकी, आपकी फैक्ट्री बंद हो गई किसी टेम्परेरी कारण की वजह से, स्ट्राइक की वजह से, शॉर्टेज ऑफ रॉ मटेरियल की वजह से, तो उतने समय के लिए आपने क्या किया, अपनी प्लांट मशीनरी एक्सेट्रा को let out कर दिया, तो ये आपका बिजनेस इंटेलिजेंस है, उससे जो भी रेंटल कमाया वो आईएफओएस में नहीं जाएगा, वो बिजनेस इनकम माना जाएगा। ये आपकी बिजनेस एक्सपीडियंसी है, बिजनेस एक्सपीडियंसी का मतलब होता है बिजनेस इंटेलिजेंस है, वो इनकम फ्रॉम पीजीबीपी माना जाएगा। उसी तरीके से जनरली अगर आप गोडाउन let out करते हो, वेयरहाउस let out करते हो, तो वो इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी आएगा। लेकिन यहां पर सब मद्रास हाईकोर्ट ने बोल दिया in the case of NDR warehousing कि अगर आप let out के साथ और भी सर्विसेज देते हो, pest control, rodent control, fumigation, security services, protection services, तो फिर वो एक पीजीबीपी एक्टिविटी मानी जाएगी, वो एक आ, आ, आपकी income from house property activity नहीं मानी जाएगी, नहीं मानी जाएगी, नहीं मानी जाएगी। उसी तरीके से अगर आपका बिजनेस है of acquiring property, और आपके मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन में लिखा है कि आपका main business of acquiring property है और आपकी सब्सटैंशियल इनकम भी क्या आती है, प्रॉपर्टी को let out करने से आती है। Acquiring property is your main business. Memorandum में लिखा है acquiring property and letting out is the main business. Substantial income भी लेटिंग आउट से ही आती है, तो वो इनकम फ्रॉम पीजीबीपी मानी जाएगी as held by Supreme Court in the case of Chennai Properties and Investment Limited and Rayala Corporation Private Limited. So what is business, what is not a business, बहुत बड़ा पॉइंट है ये, इतना आसान पॉइंट नहीं है ये। क्या बिजनेस में आएगा, क्या बिजनेस में नहीं आएगा, बहुत डिबेटेबल इशू है। कुछ चीजें बिजनेस में आती है, कुछ चीजें बिजनेस में नहीं आती है। ये सब आपको फैक्ट्स एंड सर्कमस्टेंस देख के पता लगाना पड़ेगा। उसके बाद हम लोग बढ़ते हैं अपने अगले शब्द की तरफ कि प्रॉफिट्स एंड गेन्स का मतलब क्या होता है। सरकार ने यहां पर उसके चार कैरेक्टरिस्टिक दिए। सबसे पहला, प्रॉफिट्स एंड गेन्स रेवेन्यू होना चाहिए। अगर कैपिटल प्रॉफिट है तो वो टैक्सेबल नहीं होगा, सिर्फ रेवेन्यू प्रॉफिट टैक्सेबल होगा। Profits and gains legal illegal कोई भी बिजनेस से आ सकता है। प्रॉफिट्स एंड गेन्स कैश और काइंड किसी भी मोड में हो सकता है। कैश में होगा तो भी टैक्सेबल है, काइंड में होगा तो भी टैक्सेबल है। प्रॉफिट्स एंड गेन्स रियल होना चाहिए, नोशनल नहीं चलेगा, एंटिसिपेटेड नहीं चलेगा। हाँ, अगर नोशनल एंटिसिपेटेड डीम प्रॉफिट्स को चार्ज करना है तो आपको ऐसे प्रिजम्पटिव इनकम की झड़िया लगानी पड़ेगी। और प्रिजम्पटिव इनकम पता है कैसे शब्दों से शुरू होता है? Notwithstanding anything contain in section 28 to 43। तो प्रिजम्पटिव इनकम 28 से लेकर 43 तक सारे प्रोविजंस को क्या कर देता है? ओवरराइड कर देता है। तो अगर ऐसे सेक्शन बनाओगे तो आप नोशनल इनकम पे टैक्स लगा सकते हो, अदरवाइज आप नोशनल इनकम पे टैक्स नहीं लगा सकते हो। उसके बाद बिजनेस कौन करेगा? असेसी करेगा। असेसी करेगा का मतलब क्या है? सब कुछ असेसी करेगा? नहीं नहीं नहीं, असेसी को कंट्रोल करना जरूरी है। जैसे नॉन रेजिडेंट को इंडिया में अगर बिजनेस करना है तो एक एजेंट रखना पड़ता है। तो क्या एजेंट सब कुछ करता है? हाँ, सब कुछ एजेंट करता है, लेकिन कंट्रोल कौन करता है? Non resident. तो असेसी कौन हुआ? एजेंट हो गया क्या असेसी? नहीं नहीं नहीं, जो कंट्रोल कर रहा है बिजनेस नॉन रेजिडेंट वो हुआ assessee. Last but not least, business कब करना है? At any time during the previous year. पूरे साल में कभी भी बिजनेस करो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। पूरे साल में कभी भी करो बिजनेस, 365 दिन करना जरूरी नहीं है, थोड़े समय भी करोगे तो भी चलेगा। साथ साथ में एवाई में बिजनेस है या नहीं है उससे फर्क नहीं पड़ता है। पीवाई में थोड़े समय भी बिजनेस कर लिया तो आपकी इनकम टैक्सेबल हो जाएगी अंडर पीजीबीपी। ठीक है, तो ये आपका Charging Section है। एक बार आप Charging Section में आ जाते हो, आप अपने आप को संतुष्ट कर लेते हो कि आप जो कर रहे हो वो बिजनेस या प्रोफेशन है, उससे प्रॉफिट्स एंड गेन्स कमा रहे हो, carried on by assessee at any time during the previous year. उसके बाद आपको कंप्यूटेशन के लिए मैदान में उतरना है। कंप्यूटेशन के लिए सेक्शन 29 बोलता है कि भाई how to compute income. मैंने पूछा how to compute income, तो जवाब आता है बहुत ही अजीब सा जवाब, बोलता है सेक्शन 30 से लेकर 43 डी तक पढ़ लो, आपको पता चल जाएगा। लेकिन उससे पढ़ने के पहले क्या पता चलेगा? उससे पढ़ने के बाद इनफैक्ट ये पता चलेगा कि पीजीबीपी में क्या क्या डिसअलाउ करना है, क्या क्या अलाउ करना है, कौन से खर्चे मिलेंगे, कौन से खर्चे नहीं मिलेंगे। लेकिन उससे पहले मुझे एक और काम करना है, वो क्या है? मुझे एक पीएनएल बनाना है। तो सेक्शन 145 बोलता है आप पीएनएल बनाओ, मर्केंटाइल के हिसाब से बनाओ, कैश के हिसाब से बनाओ, जो भी बना रहे हो रेगुलरली बनाओ, स्विच मत करते रहो। एक साल मर्केंटाइल एक साल कैश, ऐसे नहीं कर सकते हो। जो भी कर रहे हो रेगुलरली करो, ठीक है। दूसरी चीज, अगर मर्केंटाइल फॉलो कर रहे हो तो आपको आईसीडीएस फॉलो करना पड़ेगा इंस्टीट्यूट का।
अकाउंटिंग स्टैंडर्ड नहीं चलेगा, सीबीडीटी का अकाउंटिंग स्टैंडर्ड फॉलो करना पड़ेगा, ठीक है। ICAI का accounting standard is no more relevant under income tax now, तो आपको आईसीडीएस फॉलो करना पड़ेगा। तीसरी चीज, अगर आपने इन दोनों सबसेक्शन का फॉलो नहीं किया तो एओ आपके अगेंस्ट बेस्ट जजमेंट असेसमेंट कर सकता है सेक्शन 144 के अंदर, जिसके बारे में हम लोग आगे जाकर डिटेल में पढ़ेंगे। अब हम लोग सेक्शन 30 से लेकर 37 तक सारे डिडक्शंस के बारे में बात करेंगे, लेकिन हम लोग उसके बारे में थोड़ी देर बाद बात करेंगे। यहां पर हम लोग एक और बात पहले कर लेंगे, उसके बाद हम लोग डिडक्शंस के ऊपर एक एक करके आएंगे। ये मैंने आपको एक मास्टर चार्ट बना दिया है कि सारे डिडक्शंस को गवर्नमेंट ने दो कैटेगरी में डिवाइड कर दिया है, 32 36 और सेक्शन 37। 32 36 में स्पेसिफिक डिडक्शन आते हैं और 37 में General Deduction आते हैं। स्पेसिफिक डिडक्शन में भी दो किस्म के डिडक्शन है, एक जो सबके लिए अवेलेबल है और जो एक सिर्फ और सिर्फ कुछ सेक्टर्स के लिए अवेलेबल है, सबके लिए अवेलेबल नहीं है, कुछ स्पेसिफिक सेक्टर्स के लिए अवेलेबल है, बस उतने ही सेक्शन यहां पर कवर्ड है, ठीक है। ये चेक कर लो एक बार। तो चलिए आगे बढ़ते हैं अभी towards some special charging section. देखो जनरल Charging Section तो हो गया, आपको स्पेशल Charging Section की बात करेंगे। स्पेशल Charging Section में कब आओगे? जब आप जनरल Charging Section में कवर नहीं होते हो तब आप स्पेशल Charging Section में आ जाओ, ठीक है। सबसे पहले अगर यहां पर अगर आप किसी को कुछ पैसा देते हो for not carrying out any activity in relation to business और प्रोफेशन, जैसे मुकेश अंबानी ने जो अनिल अंबानी को पैसा दिया था और बोला था कि आप मेरे बिजनेस में मत आओ, तो वो मुकेश अंबानी ने जो अनिल अंबानी को पैसा दिया था वो उनके हाथ में पीजीबीपी इनकम माना जाएगा एज पर सेक्शन 28(5 है, और मुकेश अंबानी जी को उसका टीडीएस काटना पड़ेगा अंडर 194 जे के अंदर एट the rate of 10%, अगर सामने वाला बंदा रेजिडेंट है तो 194 जे में इसका टीडीएस भी कटता है। दूसरी चीज, अगर आप बिजनेस में किसी को बेनिफिट या परक्विजिट देते हो तो उसका भी आपको यहां पर क्या करना पड़ेगा, इनकम मानना पड़ेगा सेक्शन 28(4 के अंदर। तो बिजनेस में अगर आपको कोई भी किस्म का बेनिफिट या परक्विजिट मिलता है तो उसका आपको हाथ में पीजीबीपी इनकम माना जाएगा। साथ साथ में देने वाला आपका 194 आर के अंदर टीडीएस काटेगा। याद करो पिछले साल ये नया सेक्शन आया था। साथ साथ में यहां पर एक फाइनेंस एक्ट 2023 का बहुत इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट आया है और यहां पर यह क्लैरिफाई किया है कि भाई जो बेनिफिट और परक्विजिट होता है वो काइंड में भी हो सकता है, वो कैश में भी हो सकता है, वो पार्टली इन कैश और पार्टली इन काइंड में भी हो सकता है, ठीक है। तो जरूरी नहीं है कि बेनिफिट और परक्विजिट हमेशा काइंड में हो, वो किसी भी फॉर्म में हो सकता है, ठीक है। नेक्स्ट, कीमैन इंश्योरेंस पॉलिसी का पैसा मिलेगा तो क्या होगा सर? अगर एम्प्लॉयर को मिलता है तो पीजीबीपी में टैक्सेबल होगा, एम्प्लॉय को मिलता है तो सैलरी में टैक्सेबल होगा, और एम्प्लॉय के घर वालों को मिलता है तो आईएफओएस में टैक्सेबल हो जाएगा। ये चीज दिमाग में रखना, ठीक है। एक्सपोर्ट असेसी से रिलेटेड गवर्नमेंट को क्या करना है? गवर्नमेंट बोलती है अगर कोई बंदा एक्सपोर्ट इंपोर्ट में डील करता है और अगर इंपोर्ट लाइसेंस बेच के प्रॉफिट कमाता है तो वो भी पीजीबीपी इनकम माना जाएगा। सिमिलरली अगर कस्टम्स लॉ के अंदर उसको ड्यूटी ड्रॉबैक मिलता है तो वो भी उसकी पीजीबीपी मानी जाएगी। सिमिलरली अगर एक्सपोर्ट करने के लिए सरकार उसको कैश असिस्टेंस देती है, सरकार बोलती है तू कर एक्सपोर्ट बेटा, हम देंगे तुझे पैसा, तू एक्सपोर्ट पे ध्यान दे, फॉरेन करेंसी ला देश में, हम तुझे पैसा देंगे, ठीक है, don't worry, तुझे कैश असिस्टेंस देंगे, तेरा जो भी लॉस होता है वो हम भरपाई करके देंगे, तो वो भी उसकी पीजीबीपी इनकम मानी जाएगी। लास्ट बट not least, अगर आप बिजनेस का कोई कॉन्ट्रैक्ट तोड़ते हो या बिजनेस के अंदर कोई कॉन्ट्रैक्ट टर्मिनेट करते हो, प्रोफेशन का नहीं, बिजनेस वर्ड यूज किया है, प्रोफेशन नहीं कवर्ड है, बिजनेस का कोई कॉन्ट्रैक्ट तोड़ते हो या टर्मिनेट करते हो या मॉडिफाई करते हो, उसके लिए कुछ पैसा लेते हो, तो वो आपका इनकम फ्रॉम पीजीबीपी माना जाएगा। उसी तरीके से अगर कोई एम्प्लॉयमेंट का कॉन्ट्रैक्ट तोड़ते हो या टर्मिनेट करते हो तो वो income income from other source मानी जाएगी। चेक कर लो प्लीज।
अब हम लोग बढ़ते हैं हमारे पहले डिडक्शन की तरफ, जो सबसे बड़ा डिडक्शन है वो है DEPRECIATION। देखो इनकम टैक्स में चार किस्म के DEPRECIATION, एक normal DEPRECIATION under the block scheme, एक एडिशनल DEPRECIATION और दो एसएलएम DEPRECIATION है फॉर पावर जनरेटिंग असेसीज। उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। सबसे पहले हम लोग, अ, नॉर्मल DEPRECIATION अंडर ब्लॉक स्कीम के बारे में बात करेंगे। उसके कुछ कंडीशन है जो सेक्शन 32 सब सेक्शन 1 क्लॉज 2 में लिखे गए। सबसे पहले DEPRECIATION क्लेम करने के लिए आपको ओनर होना जरूरी है। ओनर का मतलब इनकम टैक्स लॉ में डिफाइन नहीं है, तो ओनर का मतलब कैसे पता चलेगा? अब सुप्रीम कोर्ट ने in the case of Mysore Minerals Limited बोला है कि ओनर का मतलब होता है beneficial owner and not legal owner. Registration, title, vital ये सब नहीं देखने का। Beneficial ownership is relevant under the income tax law, legal ownership is not relevant under the income tax law. ये इनकम टैक्स साफ साफ बोलती है। अब अगला सवाल ये उठेगा कि लीज ट्रांजैक्शन और हायर परचेस ट्रांजैक्शन में DEPRECIATION कौन क्लेम करेगा? तो इनकम टैक्स ने साफ साफ बता दिया है through a CBDT circular that lease transaction में लेसर क्लेम करेगा और हायर परचेस ट्रांजैक्शन में हायर परचेजर क्लेम करेगा the DEPRECIATION under the income tax law. अब यहां पर एक बहुत जबरदस्त केस लॉ था आईसीडीएस लिमिटेड वर्सेस सीआईटी का, जिसमें क्या हुआ था कि असेसी ने ना, assessee is engage in the business of leasing car, तो कार खरीदता है असेसी और कस्टमर को लीज करता है लॉन्ग टर्म बेसिस पे, 3 साल, 4 साल, 5 साल के लिए, और कार खरीदने के बाद कस्टमर को दे देता है। और ना इन मोटर व्हीकल एक्ट का रिक्वायरमेंट है कि कार खरीदने के बाद अगर आप लॉन्ग टर्म बेसिस पर किसी को लीज करते हो तो कार भी कस्टमर के नाम पे ही आपको रजिस्टर करवानी होती है, ठीक है। तो उस पर रजिस्ट्रेशन पे नाम कस्टमर का होना चाहिए, कंपनी का नहीं होना चाहिए। तो वो बेसिस पर कंपनी ने कार खरीदी, कस्टमर को दो दी, कस्टमर के नाम पे रजिस्ट्रेशन, कस्टमर कार यूज कर रहा है। DEPRECIATION कंपनी ने क्लेम कर लिया, कस्टमर ने क्लेम नहीं किया। इनकम टैक्स वाले ने कंपनी को DEPRECIATION डिसअलाउ कर दिया। कंपनी ने जाकर सुप्रीम कोर्ट में केस फाइल कर दिया और सुप्रीम कोर्ट ने बोला कंपनी को DEPRECIATION मिलेगा, मिलेगा, मिलेगा। देखो कार को यूज करने का मतलब ये नहीं होता है कि कार को चलाना, कार को यूज करने का मतलब होता है it should be used in the course of the business. अब लीजिंग कंपनी वाला कार क्या करेगा, खुद चलाएगा, तो फिर लीज पे कैसे देगा? तो वो कार लीज पर दे रहा है मतलब वो बिजनेस के लिए यूज कर रहा है, लीज पे देना भी अपने में एक किस्म का यूज है ना, तो इसलिए कंपनी को DEPRECIATION मिलना चाहिए। सेकेंडली, ओनर का मतलब होता है बेनिफिशियल ओनर। बेनिफिशियल ओनर का मतलब होता है कि किसके ऊपर उस असेट का पावर है, उस असेट के ऊपर किसका ज्यादा रोप चलेगा, पावर चलेगा, कंट्रोल चलेगा, तो वो कंपनी का चलेगा। साफ साफ अग्रीमेंट में लिखा था कि अग्रीमेंट खत्म होने के बाद कंपनी वो पर्टिकुलर असेट वापस ले लेगी एंड देयरफॉर वो पूरा का पूरा पावर किसका है, कंपनी का है। देयरफॉर ये आर्ग्यूमेंट असेसिंग ऑफिसर का कि कंपनी ओनर नहीं है, कंपनी असेट यूज नहीं कर रही है, खुद गाड़ी नहीं चला रही है, खुद गाड़ी चलाएगी तो पैसा कैसे कमाएगी पगले। Therefore the DEPRECIATION will be allowed in the hands of the company itself and not to the customer, ठीक है। नाउ यूज भी करना पड़ेगा DEPRECIATION को, असेट को। यस, असेट को यूज करने का मतलब क्या है? यूज मतलब एक्टिव यूज भी चलेगा, पैसिव यूज भी चलेगा। पैसिव यूज मतलब something which is ready for use. Emergency के लिए अगर आप बिजनेस में कुछ रखते हो, से spare part of machinery etcetera, extra machine रख रहे हो, एक्स्ट्रा कार रख रहे हो, एक्स्ट्रा लैपटॉप रख रहे हो, एक्स्ट्रा आईपैड रख रहे हो, एक्स्ट्रा कंप्यूटर रख रहे हो इमरजेंसी के लिए, तो वो भी यूज माना जाएगा because it is ready for use. किसी एक्स्ट्राऑर्डिनरी रीजन की वजह से अगर आप असेट नहीं यूज कर पा रहे हो तो चल जाएगा, आपको DEPRECIATION मिल जाएगा। जैसे अगर मार्केट में रॉ मटेरियल का शॉर्टेज है, इसके लिए आप DEPRECIATION नहीं क्लेम कर पा रहे हो, उसके वजह से आप असेट नहीं यूज कर पा रहे हो, तो आपको उसका DEPRECIATION क्या है, गवर्नमेंट दे देगी, कोई वरी वाली बात नहीं है, ठीक है। नाउ Coming to the block of asset, block के अंदर क्या क्या आता है? देखो ब्लॉक के अंदर गवर्नमेंट ने दो कैटेगरी बनाई है, टेंजिबल, इंटेंजिबल। इंटेंजिबल में गुडविल को बाहर निकाल दिया, 2020-21 के बाद गुडविल पे DEPRECIATION मिलना बंद हो चुका है, ठीक है, 20-21 तक मिल, 20-21 के पहले तक मिलता था। और टेंजिबल एसेट में प्लांट, मशीनरी, फर्नीचर, बिल्डिंग, चार कैटेगरी बना दिए। अब एग्जाम में अगर कुछ नहीं बोला है तो plant and furniture will be depreciated at 15%, building and, uh, uh, plant and machinery will be depreciated at 15%, building and furniture will be depreciated at 10%। कुछ नहीं बोला है तो आप ये करोगे, लेकिन कुछ स्पेशल रेट्स भी हो सकते हैं, जैसे अगर रेजिडेंशियल बिल्डिंग है तो 5%, टेम्पररी स्ट्रक्चर है तो कितना 40%, और मोटर कार बाय डिफॉल्ट 15%। लेकिन अगर आपका business is of running a motor car on hire, जैसे आप बस वाले हो या आप उबर वाले हो, ओला वाले हो, ट्रांसपोर्ट बिजनेस में हो, तो आपको 30% का DEPRECIATION मिल जाएगा, ठीक है। अब एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, अगर आपने 23 अगस्त 2019 से लेकर 31 मार्च 2020 तक अगर मोटर व्हीकल खरीद के यूज किए, गुदवा लो ये डेट अपने हाथों में, दिमाग के अंदर बिठा लो ये डेट को, 23 अगस्त 2019 से लेकर 31 मार्च 2020 के बीच में अगर मोटर व्हीकल खरीदी है और पुट टू यूज की है तो आपको 15-15% एक्स्ट्रा मिलेगा। जहां 15 मिलता है वहां 30 हो जाएगा, जहां 30 मिलता है वहां 45 हो जाएगा। लेकिन याद करना, अगर कोई भी ऑल्टरनेटिव रेजिम फॉलो करते हो तो one one five B A, one one five B double A, B A B, B A C, B A D, B A E, कोई भी ऑल्टरनेटिव रेजिम फॉलो करते हो स्पेशल रेजिम, तो वहां पर आपको मैक्सिमम 40% ही DEPRECIATION मिलता है, उससे ज्यादा नहीं मिलता है। तो यहां पर जो आपको 45% मिल रहा है ना, कौन से केस में 30 प्लस 15% एक्स्ट्रा इस केस की वजह से, तो वो वहां पर 45 नहीं मिलेगा, सिर्फ 40 मिलेगा। ये जबरदस्त इंटरलिंकिंग मैं आज ही कर देता हूं, आगे जाकर फिर से बोलूंगा, ठीक है। इलेक्ट्रिक व्हीकल के लिए आपको 40% DEPRECIATION है, कंप्यूटर और कंप्यूटर सॉफ्टवेयर के लिए आपको 40% है, इस पे ज्यादा डिटेल में और आगे जाकर मैं बताऊंगा, कंप्यूटर सॉफ्टवेयर से रिलेटेड कुछ इश्यूज आने वाले। मोबाइल फोन ईपीबीएक्स पे आपको 15% है। उसके बाद wind mill, professional book, aircraft, pollution control equipment, ये सब 40% पे डेप्रिशिएट होंगे और आपकी जो शिप है वो 20% पे डेप्रिशिएट होगी। अच्छा, DEPRECIATION अगर सर असेट अगर 180 दिन से कम यूज किया तो हाफ हो जाएगा, लेकिन ये कंडीशन कब एप्लीकेबल है बहुत ज्यादा ध्यान से सुनना। अगर इस साल में असेट परचेस करके इस साल में 180 दिन से कम यूज किया तो हाफ होगा, अदरवाइज हाफ नहीं होता है। इस साल में परचेस करके इस साल में 180 दिन से कम यूज किया तो हाफ होगा। अगर मैंने खरीदा इस साल और अगले साल 180 दिन से कम यूज किया तो अगले साल हाफ नहीं होगा, अगले साल पूरा DEPRECIATION मिलेगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, मैंने आपको क्लास में बताया था। नेक्स्ट सर, प्लांट का डेफिनेशन है क्या सर? देखो मशीनरी का डेफिनेशन नहीं है, बिल्डिंग का नहीं है, फर्नीचर का नहीं है, लेकिन प्लांट को डिफाइन किया है इंक्लूसिव मैनर में, एक्सक्लूसिव मैनर में। कुछ चीजें उसमें डाल दिए, कुछ चीजें उससे निकाल दिए। प्लांट इंक्लूड जैसे ships, vehicle, book, scientific apparatus, surgical equipment, और प्लांट में से कुछ चीजें निकाल दिए, टी बुशेस निकाल दिया, लाइव स्टॉक निकाल दिया, बिल्डिंग निकाल दिया, फर्नीचर एंड फिटिंग को प्लांट के डेफिनेशन से निकाल दिया। चलो ठीक है। उसके बाद DEPRECIATION ब्लॉक में क्लेम करने के लिए दो कंडीशन आपको फुलफिल करने पड़ेंगे 31 मार्च को। पहला, आपका ब्लॉक लास्ट डे पर पॉजिटिव होना चाहिए, मतलब अमाउंट कॉलम पॉजिटिव और क्वांटिटी कॉलम आपकी जीरो नहीं होनी चाहिए। क्वांटिटी में कम से कम एक असेट, तो अगर 31 मार्च को क्वांटिटी में एक असेट है और अमाउंट पॉजिटिव है तो आपको DEPRECIATION मिल जाएगा, अदरवाइज आपको DEPRECIATION नहीं मिलेगा। एक भी कंडीशन वैलिड हुआ तो DEPRECIATION नहीं मिलेगा, फिर आपको सेक्शन 50 में जाकर कैपिटल गेन्स कंप्यूट करना पड़ेगा। Be very careful about it. Next, क्या DEPRECIATION क्लेम करना मैंडेटरी है? Yes, it is mandatory to claim DEPRECIATION। ये आपके लिए ऑप्शनल नहीं है, ये आपको करना ही पड़ेगा। नेक्स्ट सर, DEPRECIATION डब्ल्यूडीवी पे निकलता है। यस, तो डब्ल्यूडीवी का मतलब क्या होता है? उसका मतलब सेक्शन 43 6 में डिफाइंड है। WDV means actual cost as reduced by depreciation actually allowed. जो भी DEPRECIATION एक्चुअली अलाउड है उतना आप माइनस कर दो, ठीक है, तो आपको डब्ल्यूडीवी आएगा। अब इसके दो एक्सेप्शन है। दो एक्सेप्शन मतलब यहां पर DEPRECIATION एक्चुअली अलाउड नहीं है फिर भी आपको माइनस करना है। पहला, अनएब्सॉर्ब्ड DEPRECIATION आपको करंट ईयर में अलाउड नहीं होता है फिर भी आपको ब्लॉक ऑफ असेट से उसको माइनस करना है। इस एग्जांपल के हिसाब से एक्चुअली अलाउड फ्यूचर ईयर्स में होएगा फिर भी आपको ब्लॉक से करंट ईयर में माइनस करना है। Be very careful about it. Second, अगर आपका बिजनेस पार्शियली एग्रीकल्चरल है मतलब एग्जेम्प्ट है और पार्शियली बिजनेस है मतलब टैक्सेबल है, तो 40-60 पता है ना, आ, वो टी वालों के लिए 40-60 है और रबर वालों के लिए 35-65 और कॉफी वालों के लिए 25-75 एक्सेट्रा है। अगर आपका बिजनेस पार्शियली एग्रीकल्चरल है और पार्शियली टैक्सेबल है तो उस केस में आपको क्या करना पड़ेगा? उस केस में आपको यह सब नहीं सोचना है कि पार्शियली एग्जेम्प्ट एग्जेम्प्ट है। डब्ल्यूडीवी निकालते समय DEPRECIATION पूरा निकालने का ब्लॉक से, पूरा 100 रुपए का असेट खरीदा, 15% DEPRECIATION है, पूरा 15% माइनस करने का, ये बोलना चाहता है ये पर्टिकुलर एक्सेप्शन, ठीक है। अब लास्ट बट नॉट लीस्ट यहां के लिए कि आपके पास अगर कोई ब्लॉक ऑफ असेट है इनटेंजिबल असेट का 2020 में और उसके अंदर कोई गुडविल है पड़ी हुई पुरानी वाली 15, 16, 12, 13, 10, 11 की गुडविल, तो उसका डब्ल्यूडीवी आपको फर्स्ट अप्रैल 2020 में माइनस करना पड़ेगा। फर्स्ट अप्रैल 2020 को आपको अपनी पुरानी गुडविल अपने ब्लॉक से क्या करनी पड़ेगी? निकालनी पड़ेगी, निकालनी पड़ेगी, निकालनी पड़ेगी। अब आगे बढ़ते towards the next part and that is what additional DEPRECIATION. Sir additional DEPRECIATION किसको मिलता है? मैन्युफैक्चरर को मिलता है या power generator, power distributor, power transmitter वालों को मिलता है? सबको नहीं मिलता है। क्या करना पड़ेगा सर? नई plant and machinery acquire, install और यूज करना पड़ेगा। नई प्लांट एंड मशीनरी यूज करना पड़ेगा तो 20% एडिशनल मिलेगा। सर हर साल मिलता रहेगा? नहीं नहीं, वंस इन ए लाइफ टाइम है ये। एक मशीनरी पे एक बार, अगले साल वापस नई मशीनरी खरीदो वापस मिलेगा। हर बार एक ही मशीनरी पे आपको 20-20% थोड़ी मिलता रहेगा। सर नॉर्मल DEPRECIATION भी मिलेगा? यस, नॉर्मल तो मिलेगा, साथ साथ में एडिशनल भी मिलेगा, ठीक है। नॉर्मल हर साल मिलता रहेगा लेकिन additional once in a life time. Okay sir, additional DEPRECIATION भी हाफ होता है? यस, अगर 180 दिन से कम यूज किया असेट तो हाफ हो जाएगा, बैलेंस हाफ आपको अगले साल मिल जाएगा, डोंट वरी अबाउट इट, ठीक है। सर एडिशनल DEPRECIATION भी ब्लॉक से माइनस होगा? यस, ब्लॉक से माइनस हो जाएगा क्योंकि वो भी एक DEPRECIATION है। सर एडिशनल DEPRECIATION प्रिंटिंग करने वालों को मिलेगा? यस, प्रिंटिंग करने वालों को मिलेगा, प्रिंटिंग एंड पब्लिशिंग दोनों करने वालों को मिलेगा, सिर्फ पब्लिशिंग करने वालों को एडिशनल DEPRECIATION नहीं मिलेगा। सर कौन सी मशीनरी पे एडिशनल DEPRECIATION नहीं मिलता है? सेकंड हैंड मशीनरी पे नहीं मिलता है, ऑफिस में रखने वाली मशीनरी पे नहीं मिलता है, रेजिडेंशियल अकोमोडेशन में रखने वाली मशीनरी पे नहीं मिलता है, शिप पे नहीं मिलता है, एयरक्राफ्ट पे मिलता है नहीं है, व्हीकल पे नहीं मिलता है। और ऐसी मशीनरी जिसपे आप 100% Deduction क्लेम करके बैठे हो, से साइंटिफिक रिसर्च का Deduction में लेकर बैठे हो या 35 एडी में लेकर बैठे हो, कहीं ना कहीं आपने 100% Deduction लेकर बैठे हो, तो यहां पर आप वापस से उस पर एडिशनल DEPRECIATION मांगने मत आना, ठीक है। सर जो फैक्ट्री के अंदर फॉकलिफ्ट ट्रक्स चलती है, सर फैक्ट्री के अंदर जो छोटी छोटी गाड़ियां चलती है उस पर एडिशनल DEPRECIATION मिलेगा? यस मिलेगा, वो, वो रोड ट्रांसपोर्ट व्हीकल नहीं माने जाते तो उस पर आपको एडिशनल DEPRECIATION मिल जाएगा, चेक कर लो प्लीज।
तो चलिए अगले पार्ट की तरफ बढ़ते हैं और अगला पार्ट ये है कि एक्चुअल कॉस्ट का मतलब क्या होता है। तो सरकार ने एक्चुअल कॉस्ट का डेफिनेशन सेक्शन 43(1 के अंदर डाल के रखा है। एक्चुअल कॉस्ट का मतलब एक्चुअल कॉस्ट ही होता है और कुछ नहीं। वो सारे खर्चे जो असेट को वर्किंग कंडीशन में डालने के लिए जरूरी है वो सब एक्चुअल कॉस्ट में आ जाएंगे, जैसे transportation cost, installation cost, test run cost, etcetera etcetera etcetera. जो भी खर्चे असेट को वर्किंग कंडीशन में डालने के लिए जरूरी है वो सब आप असेट के कॉस्ट में डाल दो, ठीक है। उसके साथ साथ अगर आपको असेट खरीदने में किसी ने मदद की है, कोई हेल्प की है, उतना पोर्शन आप कॉस्ट से माइनस कर दो। किसी ने कोई सब्सिडी दे दिया है, किसी ने कोई ग्रांट दे दिया है, तो उतना आप कॉस्ट से माइनस कर सकते हो, ठीक है। उसके अलावा अगर आप एक बंदे से एक दिन में कोई असेट खरीदते हो, 10,000 से ज्यादा पेमेंट करते हो, तो आपको 4 मोड से पेमेंट करना है, अदरवाइज आपका खर्चा एक्चुअल कॉस्ट में ऐड नहीं हो सकता है। इसका मतलब आपको DEPRECIATION नहीं मिलेगा। तो एक दिन में एक बंदे से अगर 10,000 रुपए से ज्यादा का असेट खरीदते हो, पेमेंट करते हो उसको, तो आपको अकाउंट पे ही चेक, अकाउंट पे ड्राफ्ट, ईसीएस या सच अदर इलेक्ट्रॉनिक मोड से पेमेंट करना पड़ेगा, अदरवाइज आपको उसका Deduction नहीं मिलेगा DEPRECIATION का। हाँ, एक बार, अ, आपने लोन लिया, लोन लेने के बाद असेट जब तक पुट टू यूज नहीं किया, जब तक पुट टू यूज नहीं किया तब तक आपका इंटरेस्ट असेट में कैपिटलाइज हो जाएगा। एक बार असेट पुट टू यूज कर दिया उसके बाद आपका इंटरेस्ट जो है वो क्या हो जाएगा, वो पीएनएल अकाउंट में चला जाएगा, जैसे आपका अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 16 के अंदर बोरोइंग कॉस्ट के अंदर होता है, ठीक है। ये सारी बातें यहां पर लिखी गई है। फिर यहां पर छोटे-छोटे आईसीडीएस के कुछ एक्सट्रैक्ट्स है जिसके अंदर ये बातें बोली गई है कि भाई आपको कौन कौन से खर्चे असेट में ऐड करना है, कौन कौन से खर्चे असेट में ऐड नहीं करना है। जैसे अगर कोई खर्चा एडमिन और जनरल, अ, अ, ओवरहेड्स है, अगर वो असेट से रिलेटेड नहीं है तो उसको असेट में ऐड नहीं करना है। अगर स्पेसिफिकली असेट के लिए एट्रीब्यूटेबल है तो उसको आपको असेट में इंक्लूड करना पड़ेगा। उसी तरीके से अगर एसेट को स्टार्टअप करने के लिए, कमीशन करने के लिए कोई खर्चा करते हो तो वो ऐड करना पड़ेगा। लेकिन एक बार आपका प्रोडक्शन शुरू हो गया उसके बाद जो खर्चा करोगे वो आप असेट में ऐड नहीं कर सकते हो, ठीक है। अब बात करते हैं बोरोइंग कॉस्ट की। बोरोइंग कॉस्ट का आप कैसे कैपिटलाइज करोगे, तो देखो दो किस्म के बोरोइंग कॉस्ट हो सकते हैं। एक तो जो स्पेसिफिकली आपने क्वालिफाइंग असेट के लिए लिया है। क्वालिफाइंग असेट क्या होता है? एक ऐसा asset which takes substantial period of time for it to be ready for its use. Use होने के लिए, उसको रेडी होने के लिए भी सब्सटैंशियल टाइम है, उस असेट को बोला जाता है क्वालिफाइंग असेट। और जब तक आपका असेट क्वालिफाइंग होता है उसका इंटरेस्ट आपको कैपिटलाइज करना होता है, ये सब आपको भी पता है, ठीक है। तो सबसे पहले यहां पर आपको यह पता लगाना पड़ेगा कि आपने जो लोन लिया है वो स्पेसिफिकली फॉर क्वालिफाइंग असेट है क्या। अगर है तो वो डायरेक्टली कैपिटलाइज कर दो, कोई दिक्कत नहीं है। और अगर वो जनरल लोन है, स्पेसिफिकली क्वालिफाइंग असेट के लिए नहीं है बल्कि एक जनरल लोन है, तो फिर आपको ये फॉर्मूले के हिसाब से उसको कैपिटलाइज करना पड़ेगा, जिसमें ए का मतलब क्या है, बी का मतलब क्या है, सी का मतलब क्या है, वो हमको पढ़ना पड़ेगा। सर ए का मतलब क्या है? ए का मतलब है बोरोइंग कॉस्ट, जो आपका जनरल बोरोइंग है उसका इंटरेस्ट यहां पर आ जाएगा, डायरेक्टली रिलेटेबल वाला छोड़ के, ये वाला छोड़ के जो जनरल बोरोइंग है उसका इंटरेस्ट आ जाएगा। सर बी क्या है? बी में तीन अलग अलग पॉइंट है, तो बी बाद में बोलता हूं, पहले सी बोल देता हूं। सी है average total of the balance sheet, तो बैलेंस शीट के टोटल असेट्स का जो एवरेज है वो ले लो, opening balance closing balance divided by 2, वो उसका एवरेज हो गया। सर बी क्या है? बी डिपेंड करता है अगर आपका, अ, क्वालिफाइंग असेट शुरुआत में भी था और एंड में भी था, फाइनेंशियल ईयर के फर्स्ट अप्रैल पे भी था, थर्टी फर्स्ट मार्च पे भी था, तो डिवाइड बाय टू कर दो, उसका एवरेज ले लो। अगर आपका क्वालिफाइंग असेट फर्स्ट डे पर नहीं था या फर्स्ट डे और लास्ट डे दोनों दिन पर नहीं था, तो फिर उसका वैल्यू का हाफ ले लो, ठीक है। फर्स्ट डे पर नहीं था मतलब जून से शुरू हुआ और दिसंबर में खत्म हो गया, तो उसका जो भी वैल्यू है उसका हाफ ले लो। या आपका qualifying asset does not appear in the balance sheet on the last day, last day पर नहीं था लेकिन फर्स्ट डे पर था, मतलब फर्स्ट अप्रैल को बैलेंस शीट में था और से थर्टी फर्स्ट दिसंबर को क्वालिफाइंग असेट क्वालिफाइंग असेट नहीं रहा, तो फर्स्ट अप्रैल और थर्टी फर्स्ट दिसंबर का एवरेज ले लो और कुछ नहीं, ठीक है। ये बोला गया यहां पर आपके इस पर्टिकुलर आईसीडीएस के अंदर। एक बार असेट पुट टू यूज हो गया, मतलब एक बार असेट क्वालिफाइंग असेट से बाहर निकल गया, अगर वो अपने आप को और क्वालिफाइंग असेट नहीं बुला सकता है तो फिर आप डायरेक्टली इंटरेस्ट को क्या करो, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर के तौर पे सेक्शन 36(1)(3 के अंदर आप उसको कैपिटल, उसको रेवेन्यू एक्सपेंस के तौर पे डिडक्शन ले लो, ठीक है। नेक्स्ट, अभी कुछ बहुत सारे स्पेशल केसेस है एक्चुअल कॉस्ट के, एक एक करके हम लोग सारे के साथ देखेंगे। उसमें से कुछ मैं शायद स्किप करता हूं फिलहाल के लिए, आगे जाकर रिस्पेक्टिव कॉन्सेप्ट के साथ उसको डील करूंगा। तो ये पहले दोनों मैं अभी फिलहाल के लिए स्किप कर रहा हूं, मैं थर्ड से शुरू कर रहा हूं। अगर आपको गिफ्ट में असेट मिल रहा है, विल में असेट मिल रहा है, इनहेरिटेंस में असेट मिल रहा है, तो आपके हाथ में एक्चुअल कॉस्ट क्या होगा? कुछ नहीं। प्रीवियस ओनर के हाथ में जो डब्ल्यूडीवी है वही आपके हाथ में एक्चुअल कॉस्ट हो जाएगा और कुछ नहीं। Actual cost to the previous owner minus depreciation actually allowed to that person. Next explanation 3 क्या बोलता है? अगर आप महंगे में असेट खरीदते हो, you are purchasing asset as a higher price, तो फिर अगर एओ को लगता है कि आपने जानबूझकर महंगे में असेट खरीदा है, तो फिर एओ आपका एक्चुअल कॉस्ट डिटरमाइन करेगा ज्वाइंट कमिश्नर से अप्रूवल लेके, ठीक है। एक्सप्लेनेशन 4 क्या बोलता है? ए ने असेट बी को बेचा, बी ने असेट सी को बेचा, सी ने असेट डी को बेचा, फिर डी से वापस ए ने खरीद लिया, तो ए ने बी को, बी ने सी को, सी ने डी को और डी से वापस खरीद लिया। तो अगर आप असेट बेचते हो, असेट बेचते हो और फिर बाद में रीअक्वायर कर लेते हो, तो आपके हाथ में एक्चुअल कॉस्ट क्या होगा? WDV at the time of original transfer. जब ए ने बी को बेचा था तब क्या डब्ल्यूडीवी थी, कंपेयर विद जब डी से आपने वापस खरीदा repurchasing price, whichever is less, वो आपका बन जाएगा एक्चुअल कॉस्ट, ठीक है। तो जब ओरिजिनल ट्रांसफर कर रहे थे तब क्या डब्ल्यूडीवी थी, कंपेयर विद जब आपने रीपर्चेस किया था तब क्या प्राइस था, which ever is lower, वो आपका बन जाएगा एक्चुअल कॉस्ट। एक्सप्लेनेशन 4 है, ये जरा ध्यान से सुनना। मान लो मैं ए हूं, आप बी हो, आप एक असेट यूज कर रहे हो, उस असेट की डब्ल्यूडीवी है लाख रुपए, अब वो असेट आपने मुझे बेच दिया, मैं ए हूं, आप बी हो, आपने एक असेट खरीदा, उसकी डब्ल्यूडीवी लाख रुपए है, उसने वो आपने मुझे बेच दिया सिर्फ 5 लाख रुपए पे, और आपने मुझसे वापस लीज पर ले लिया, तो I am purchasing and leasing back. तो ऐसे असेट का एक्चुअल कॉस्ट मेरे हाथ में क्या होगा? क्या 5 लाख होगा? बिल्कुल नहीं होगा। आपके हाथ में जो डब्ल्यूडीवी है वो मेरे हाथ में एक्चुअल कॉस्ट बन जाएगा। यहां पर चेक करो, अगर मैं किसी से असेट खरीद के उसको लीज बैक करता हूं तो actual cost in my hands will be the WDV in the hands of the transferrer. Check करो। नेक्स्ट, अगर मैं personal plant, personal machinery, personal furniture business में लाता हूं, मतलब पहले पर्सनल था अब बिजनेस में लाता हूं, तो actual cost will remain actual cost. लेकिन अगर मैं पर्सनल बिल्डिंग बिजनेस में लाता हूं then actual cost is not actual cost. तो उस केस में गवर्नमेंट ने बोला है cost will be the cost of construction, cost of purchase माइनस नोशनल DEPRECIATION निकालना पड़ेगा इतने सालों का। मान लो 2015 में बिल्डिंग खरीदा था, उसमें मैं रहता था, और 2022, 2023 या 2023, 2024 में मैं उस बिल्डिंग के अंदर क्या कर रहा हूं, अब ऑफिस बना रहा हूं। तो 2015 से लेकर 2022-23 तक का आपको DEPRECIATION क्या करना पड़ेगा, नोशनली माइनस करना पड़ेगा। और रेट कौन सा लोगे, रेट आज का लोगे, जब कन्वर्जन हुआ उस साल का रेट लोगे, यहां पर चेक कर लो, ठीक है। नेक्स्ट वाला पॉइंट हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया, एक्सप्लेनेशन 8 वाला, उसके बीच में जो एक्सप्लेनेशन 6 7 है वो आगे जाकर कवर हो जाएंगे, डोंट वरी, ठीक है। एक्सप्लेनेशन 8 क्या बोलता है, अगर आपने असेट एक्वायर किया और उससे उसके लिए लोन लिया, एक बार जब, जब एक बार असेट पुट टू यूज हो गया उसके बाद उसका इंटरेस्ट एक्चुअल कॉस्ट में नहीं आ सकता है, ठीक है। एक्सप्लेनेशन 9 क्या बोलता है कि अगर आपने कोई असेट खरीदा उसके ऊपर आपको जीएसटी वीएसटी लगा हुआ है, तो या तो आप जीएसटी क्रेडिट ले लो या तो आप DEPRECIATION ले लो, दोनों आप नहीं ले सकते हो। अगर आपने जीएसटी क्रेडिट ले लिया है जीएसटी लॉ के हिसाब से तो आपको इनकम टैक्स में उस पोर्शन पे, जीएसटी पोर्शन पे DEPRECIATION नहीं मिलेगा, नहीं मिलेगा, नहीं मिलेगा। एक्सप्लेनेशन 10 क्या बोलता है, अगर आप, आप कोई असेट खरीदते हो और उस असेट खरीदने के लिए किसी ने आपको मदद की है in the form of subsidy, grant या रीइंबर्समेंट, सब्सिडी, ग्रांट या रीइंबर्समेंट के तौर पे अगर किसी ने मदद की है तो वो आपको डायरेक्टली एक्चुअल कॉस्ट से माइनस करना पड़ेगा। अगर बहुत सारे असेट्स खरीदने के लिए किसी ने मदद की है, मान लो 100 करोड़ के 5 असेट्स मुझे खरीदना है, किसी ने बोला 20% मैं फाइनेंस करता हूं, तो प्रोपोर्शनेटली पांचों असेट्स में से आपको थोड़ा-थोड़ा क्या करना पड़ेगा, माइनस करना पड़ेगा। पांचों असेट में से थोड़ा-थोड़ा प्रोपोर्शनेटली आप क्या करोगे, एक्चुअल कॉस्ट माइनस करोगे। लास्ट बट नॉट लीस्ट, अगर असेट इंडिया में लाता है नॉन रेसिडेंट, एक नॉन रेसिडेंट बाहर बिजनेस, बिजनेस कर रहा था, अब इंडिया में असेट ला रहा है और उसको इंडिया में बिजनेस करना है इसलिए असेट ला रहा है, तो उसका एक्चुअल कॉस्ट क्या होगा, कुछ नहीं, उसकी डब्ल्यूडीवी निकालने का, ऐसा सोचने का अगर असेट इंडिया में यूज होता तो क्या होता, तो जब से खरीदा लेगा तब से लेकर अब तक का उसका DEPRECIATION माइनस करते जाओ, करते जाओ, करते जाओ, जो भी डब्ल्यूडीवी होगी वो इंडिया के अंदर उसका एक्चुअल कॉस्ट बन जाएगा। चेक कर लो सब लोग फटाक से, ठीक है। Next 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 next, अब यहां पर बहुत इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है, सब्सिडी, ग्रांट, रीइंबर्समेंट, ये सबको गवर्नमेंट ने इनकम के डेफिनेशन में डाल दिया है। सब्सिडी इनकम है, ग्रांट इनकम है, कंसेशन इनकम है, रीइंबर्समेंट इनकम है। अब सवाल उठेगा अगर ये सब इनकम है तो फिर ये, ये, ये इसका क्या मतलब बनता है? तो देखो अब यहां पर अपने को सारा कंफ्यूजन दूर करना है। अगर सब्सिडी, ग्रांट और रीइंबर्समेंट फिक्स्ड असेट के लिए, किसके लिए, फिक्स्ड असेट के लिए, तो आप एक्चुअल कॉस्ट से उसको माइनस करोगे, ठीक है। तो आप यही ट्रीटमेंट दोगे जो इधर है, यहां पर भी साफ साफ इसको बाहर निकाल दिया, चेक करो, एक्सक्लूजन कर दिया इस डेफिनेशन ऑफ इनकम से। तो सब्सिडी, ग्रांट और रीइंबर्समेंट अगर असेट से रिलेटेड है तो माइनस करने का। उसके अलावा अगर सब्सिडी, ग्रांट और रीइंबर्समेंट असेट से रिलेटेड नहीं है बल्कि कोई रॉ मटेरियल के लिए, इलेक्ट्रिसिटी बिल पे करने के लिए, कोई और चीजों के लिए, तो फिर आपको उसको क्या करना है, इनकम में ऐड करना है, ऐड करना है, ऐड करना है। और cash incentive, duty drawback, waiver, concession, ये तो हमेशा इनकम में ही ऐड होंगे, ये फिक्स्ड असेट से रिलेटेड हो या फिक्स्ड असेट से नहीं रिलेटेड हो, ये हमेशा इनकम में ऐड होंगे, हमेशा हमेशा हमेशा। बी वेरी केयरफुल, ठीक है। It is as simple as that. तो सब्सिडी, ग्रांट और रीइंबर्समेंट फिक्स्ड असेट के लिए तो माइनस करने का। बाकी अगर सब्सिडी, ग्रांट और reimbursement other than fixed asset है तो इनकम है। और ये जो चार आइटम है ये हमेशा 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 इनकम माना रहेगा। फिक्स्ड असेट के लिए है तो भी इनकम है, अदर देन फिक्स्ड असेट है तो भी इनकम है, ठीक है। अब ये सब कौन देगा तो इनकम है। अगर सेंट्रल गवर्नमेंट देगा तो इनकम है, स्टेट गवर्नमेंट देगा तो इनकम है, एनी अथॉरिटी देगा तो इनकम है, बॉडी देगा तो इनकम है, और एजेंसी देगा तो इनकम है। तो अगर इन सबको अगर आप गौर से देखो तो ये सब मेनली गवर्नमेंट पीपल है, गवर्नमेंट अथॉरिटी है। अगर गवर्नमेंट या उससे रिलेटेड कोई अथॉरिटी आपको ये सब कुछ दे रहा है तो इनकम है, अदरवाइज इनकम नहीं है, ठीक है, बी वेरी केयरफुल। दूसरा एक्सक्लूजन जिसपे आपको इनकम टैक्स नहीं लगेगा, अगर सेंट्रल गवर्नमेंट अपने सेंट्रल गवर्नमेंट के ट्रस्ट को कुछ देती है या स्टेट गवर्नमेंट के ट्रस्ट को कुछ देती है तो देने वाली सेंट्रल गवर्नमेंट, लेने वाली सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट की ट्रस्ट, तो उस पर भी इनकम टैक्स नहीं लगेगा। तीसरा एक्सक्लूजन क्या है यहां पर देखना, अगर एलपीजी सब्सिडी या कोई और दूसरी सब्सिडी सरकार की तरफ से इंडिविजुअल्स को मिलती है तो उसके ऊपर भी टैक्स नहीं लगेगा। बी वेरी केयरफुल। ये अल्टीमेट कंक्लूजन मैंने यहां पर डाल दिया है, आप देख लेना, जिसके बारे में मैंने अभी अभी आपके साथ डिस्कशन किया था। अब यहां पर एक छोटा सा आईसीडीएस है, not very important for exam but still एक बार उसको देख लेंगे। गवर्नमेंट रिकॉग्निशन, तो अब यहां पर आ, किसके ऊपर आईसीडीएस है? गवर्नमेंट ग्रांट के ऊपर आईसीडीएस है, ठीक है। तो be very careful, government grant should not be recognise. कब तक रिकॉग्नाइज नहीं करने का? जब तक आपको 100% अश्योरेंस नहीं है कि आप सारे कंडीशंस कंप्लाई कर दोगे, और जब तक आपको 100% अश्योरेंस नहीं है कि ग्रांट मिल जाएगा। अगर 100% अश्योरेंस है कि ग्रांट मिलेगा तभी रिकॉग्नाइज कर दो, और एक बार ग्रांट मिल गया उसके बाद उसको पोस्टपोन करने का कोई रीजन नहीं है। अब उसको ग्रांट को आप ट्रीट कैसे करोगे? अगर डेप्रिशिएबल असेट है तो कॉस्ट से निकालोगे, जैसे इनकम टैक्स में बोला गया है। अगर डायरेक्टली असेट से रिलेटेबल नहीं है बल्कि बहुत सारे असेट्स के लिए है तो ये भी मैंने आपको पहले ही बता दिया, आपको प्रोपोर्शनेटली सारे असेट्स से थोड़ा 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 करके निकालना पड़ेगा। अगर गवर्नमेंट ग्रांट कॉम्पेंसेशन की तरह मिल रहा है गवर्नमेंट से, कोई नुकसान हो गया इसके लिए सरकार आपको कॉम्पेंसेशन दे रही है, तो whenever it is receivable it will be taxable in that year. Any other case के अंदर जो पहले चार केस में नहीं आते हैं उसको आपको अकाउंट्स के मैचिंग कॉन्सेप्ट के हिसाब से रिकॉग्नाइज करके टैक्स भरना पड़ेगा। और अगर government grant non depreciable asset के लिए है तो जैसे जैसे आप ग्रांट को इनकम रिकॉग्नाइज करोगे, जैसे जैसे उस ग्रांट का आप खर्चा रिकॉग्नाइज करोगे, सॉरी, वैसे वैसे उस ग्रांट का इनकम भी रिकॉग्नाइज करोगे। गवर्नमेंट जब आपको ग्रांट देती है तो किसी ऑब्लिगेशन के साथ देती है ना, 100 करोड़ दे रही हूं, 20-20 करोड़ हर साल खर्चा करना है, तो जैसे जैसे 20-20 करोड़ हर साल ऑब्लिगेशन पूरा करोगे वैसे वैसे उसका इनकम भी आप क्या करोगे, रिकॉग्नाइज करते बैठोगे। अच्छा, आगे जाकर कोई कंडीशन वायलेट किया और गवर्नमेंट को रिफंड देना पड़ा तो क्या होगा? तो देखो, अगर डेप्रिशिएबल असेट के केस में रिफंड देना पड़ेगा तो मुझे बताओ जब मिला था तो क्या किया था, ब्लॉक से माइनस किया था ना, तो जब वापस करना है तो क्या करना पड़ेगा, ब्लॉक को इंक्रीज करना पड़ेगा, ब्लॉक में ऐड कर देना पड़ेगा, ठीक है। और ये बाकी दूसरे केसेस में क्या करना पड़ेगा कि 100 करोड़ का आपको ग्रांट मिला, ठीक है, अब अगर आपने उसमें से 60 करोड़ खर्चा कर दिया तो 40 करोड़ ग्रांट बैलेंस शीट में पड़ा हुआ है बैलेंस, ठीक है, बैलेंस पड़ा हुआ है। अब गवर्नमेंट बोलती है 70 करोड़ रुपया वापस करो हमको, गवर्नमेंट 70 करोड़ रुपया मांग रही है जबकि बैलेंस शीट में बैलेंस 40 करोड़ रुपया है। गवर्नमेंट बोल रही है 70% ग्रांट वापस करना पड़ेगा। तो अब अगर 70% ग्रांट वापस करना पड़ेगा तो आपका ट्रीटमेंट क्या होगा, पहले 40 करोड़ रुपया नॉक ऑफ मारोगे और जो 30 करोड़ एक्स्ट्रा दे रहे हो ना वो आपका खर्चा हो गया, वो आपका नुकसान हो गया, तो जो एक्सेस पे कर रहे हो वो आप पीएनएल में चार्ज कर सकते हो, चेक कर लो यहां पर, बहुत सिंपल है, ठीक है। But not a very important provision for exam, don't worry about it. अब अगले प्रोविजन की तरफ बढ़ते हैं जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है।
Set off and carry forward of unabsorbed depreciation. Unabsorbed depreciation का ट्रीटमेंट क्या है? बहुत सिंपल है, आप इसको किसी भी इनकम से सेट ऑफ करो, कैसे भी सेट ऑफ करो, कितने भी साल के लिए सेट ऑफ करो, सैलरी छोड़ के, सैलरी छोड़ के आप किस-, किसके भी अगेंस्ट सेट ऑफ कर सकते हो, कितने साल के लिए भी सेट ऑफ कर सकते हो, और अगले साल भी कैरी फॉरवर्ड करके आप किसी भी इनकम से सेट ऑफ कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। एग्जाम में प्रायोरिटी ऑफ सेट ऑफ क्या होगा? सबसे पहले अगर आपके पास बहुत सारी चीजें दी गई है तो सबसे पहले करंट ईयर का DEPRECIATION राइट ऑफ किया करो क्योंकि वो मैंडेटरी है। उसके बाद brought forward business loss set off किया करो क्योंकि वो 8 साल के बाद एक्सपायर हो जाएगा, और उसके बाद यूएडी सेट ऑफ किया करो क्योंकि वो अनलिमिटेड पीरियड के लिए आपको अलाउ होता है, इसलिए इसको सबसे एंड में यूज करने का। दो और चीज यूएडी जैसा ट्रीट की जाती है, एक तो capital expenditure of family planning, उसको भी यूएडी जैसा ही ट्रीट करती है सरकार, और capital expenditure of scientific research, उसको भी यूएडी जैसा ही ट्रीट करती है। ये मैंने इंटरलिंक ही कर दिया है, आगे के प्रोविजन में उसको वापस से बोलूँगा तो अच्छे से आपके दिमाग में वो बैठ जाएगा, ठीक है। अब बात करते हैं कि DEPRECIATION in case of amalgamation. Amalgamation के केस में DEPRECIATION हम कैसे क्लेम करेंगे? तो गवर्नमेंट बहुत सिंपल बात करती है, in case of amalgamation compute DEPRECIATION as if no amalgamation has taken place. ऐसा सोचो कि अमेलगमेशन हुआ ही नहीं है और DEPRECIATION निकालो, और एक बार अमेलगमेशन हुआ ही नहीं ऐसा सोच के DEPRECIATION निकाल लिया, उसके बाद में आप दोनों के बीच में बांट दो, अमेलगमेटिंग कंपनी अमेलगमेटेड कंपनी दोनों के बीच में बांट दो। क्या रेशियो में बांटू sir? On the basis of number of days the assets are used by both of them, दोनों के रेशियो में बांट दो नंबर ऑफ डेज जिसने जितना यूज किया। ये प्रोविजन सिर्फ अमेलगमेशन नहीं, डीमर्जर के लिए भी एप्लीकेबल है, ये प्रोविजन सक्सेशन के लिए भी एप्लीकेबल है। तो ये प्रोविजन अमेलगमेशन, डीमर्जर, सक्सेशन, ये तीनों के लिए एप्लीकेबल है। Be very careful about it, ठीक है। लास्ट बट नॉट लीस्ट, आगे जाकर जब अमेलगमेटेड कंपनी आपके असेट्स लेगी तो उसके हाथ में एक्चुअल कॉस्ट क्या होगा? कुछ नहीं, जो अमेलगमेटिंग कंपनी के हाथ में डब्ल्यूडीवी या कॉस्ट था वही अमेलगमेटेड कंपनी के हाथ में एक्चुअल कॉस्ट और डब्ल्यूडीवी हो जाएगा। तो जो अमेलगमेटिंग कंपनी के हाथ में डब्ल्यूडीवी थी वही हमारे हाथ में एक्चुअल कॉस्ट रहेगा। It is as simple as this, ठीक है। Next one is SLM DEPRECIATION. SLM DEPRECIATION मैंने आपको शुरुआत में ही बोला था, there are 4 kinds of DEPRECIATION under the income tax law. अब एसएलएम DEPRECIATION के बारे में हम लोग बात करेंगे आज। एसएलएम DEPRECIATION किसको मिलेगा? सिर्फ power generating assessees, power generating and distribution assessees, बाकी सब लोगों के लिए एप्लीकेबल नहीं है। लेकिन सबसे पहले एक दुखद खबर सुन लो, अगर आप एसएलएम DEPRECIATION क्लेम करते हो तो फिर आपको एडिशनल DEPRECIATION के रास्ते बंद हो जाएँगे, एडिशनल DEPRECIATION नहीं मिलेगा। अगर आपको एडिशनल DEPRECIATION चाहिए तो फिर आपको डब्ल्यूडीवी ऑफ ब्लॉक वाला असेट वाला मेथड फॉलो करना पड़ेगा। एसएलएम वालों को डब्ल्यू एसएलएम वालों को एडिशनल DEPRECIATION का कॉन्सेप्ट एप्लीकेबल नहीं होगा, वो 20% एडिशनल आपको नहीं मिलेगा। बी वेरी केयरफुल, ठीक है। ये पहली चीज। अब एसएलएम DEPRECIATION वाले कैसा क्लेम करेंगे? देखो बहुत सिंपल है, 1 लाख रुपए का असेट है, 10% DEPRECIATION है फॉर एग्जांपल, तो हर साल का कितना DEPRECIATION आ जाएगा? दस दस हजार आ जाएगा। तो 3 साल का 30,000, डब्ल्यूडीवी 70,000। अब मान लो अब हर साल आप दस दस हजार क्लेम करोगे, बस इतना सिंपल है और कुछ नहीं। अब मान लो अगर आपने इसको बेच दिया डब्ल्यूडीवी से भी कम में, तो जितना भी कम में बेचा डब्ल्यूडीवी से कम में बेचोगे तो गवर्नमेंट Deduction देती है by the name called as terminal DEPRECIATION under section 32(1)(2। ये आपके लिए क्या है? ये आपके लिए एक किस्म का बेनिफिट है और कुछ नहीं, ठीक है। अब अगर इसको आपने डब्ल्यूडीवी से ज्यादा में बेचा, मतलब 70,000 की चीज 80,000 में बेच दी, तो 10,000 गवर्नमेंट बोलती है balancing charge Deemed Income 41 subsection 2। तो अगर सस्ते में बेचोगे तो लॉस होएगा, लॉस होएगा तो टर्मिनल DEPRECIATION, महंगों में बेचोगे तो इनकम होगा, इनकम होगा तो उसको चार्ज करना पड़ेगा टैक्स के लिए, ठीक है।
अब अगर आपने सेलिंग प्राइस बहुत ज्यादा बेच दिया, मतलब कॉस्ट से भी ज्यादा बेच दिया और डब्ल्यूडीवी से भी ज्यादा बेच दिया, तो बैलेंसिंग चार्ज सिर्फ उतना ही होगा जितना DEPRECIATION का बेनिफिट पहले लिया था। मुझे बताओ DEPRECIATION का बेनिफिट कितना लिया था पहले, 30,000, उतना बैलेंसिंग चार्ज होगा। और जो बैलेंसिंग चार्ज जो कॉस्ट के ऊपर है, मतलब 1,20,000 और 1 लाख का जो डिफरेंस है 20,000 रुपया, वो आपका क्या हो जाएगा, वो आपका कैपिटल गेन्स हो जाएगा। तो बहुत सिंपल है, 70,000 डब्ल्यूडीवी है, 50,000 में बेचा तो बेनिफिट है, डब्ल्यूडीवी के नीचे बेचोगे तो टर्मिनल DEPRECIATION, डब्ल्यूडीवी के ऊपर बेच रहे हो 80,000 में तो बैलेंसिंग चार्ज, और कॉस्ट के भी ऊपर बेच रहे हो 1,20,000 पे, तो जितना DEPRECIATION पहले क्लेम किया था उतना रिवर्स करो पीजीबीपी में, और कॉस्ट के ऊपर जो कमा रहे हो वो आपका क्या माना जाएगा, वो आपका माना जाएगा कैपिटल गेन्स, ठीक है, वो कैपिटल गेन्स माना जाएगा। अब कैपिटल गेन्स निकालने का तरीका भी यहां पर थोड़ा सा अलग है। गवर्नमेंट बोलती है यहां पर कॉस्ट आप 100 नहीं ले सकते हो डायरेक्टली, जबकि देखा जाए तो कॉस्ट तो मेरा कितना है 100 ही है ना, 100 मतलब 1 लाख है। गवर्नमेंट बोलती है डायरेक्टली 1 लाख नहीं ले सकते हो। तो मैंने बोला क्या, तो बोलती है कॉस्ट को ना आपको एडजस्ट करना पड़ेगा। मैंने बोला कैसे एडजस्ट करना पड़ेगा, बोले WDV add balancing charge less terminal DEPRECIATION, ऐसे एडजस्ट करो। अब ऐसे एडजस्ट करने से क्या होगा पता है, जहां पर भी लॉस आ रहा है ना वहां पर गेन आपका जीरो हो जाएगा। बहुत चालाकी से बनाया है, जहां लॉस आ रहा है वहां गेन जीरो हो जाएगा, और जहां प्रॉफिट आ रहा है ना वहां प्रॉफिट ही रहेगा। जैसे फर्स्ट केस में देखो आपको लॉस आ रहा है, 50,000 सेलिंग प्राइस है, 1 लाख आपका क्या है, 1 लाख आपका कॉस्ट है, तो यहां लॉस आ जाएगा। सेकंड केस में भी 80,000 सेलिंग प्राइस है, 1 लाख कॉस्ट है, तो यहां पर भी लॉस आ जाएगा। तो ये दोनों केस में ना अगर इस फॉर्मूले से आप कॉस्ट निकालोगे ना, जो नीचे गवर्नमेंट ने दिया है, जो ऐसे ही निकालना है आपको सेक्शन 50 के हिसाब से, तो ऐसी चतुराई से बनाया ना गवर्नमेंट ने कि यहां पर लॉस वाले केस में जीरो हो जाएगा और गेन वाले केस में गेन आ जाएगा। ऊपर जाकर आप न्यूमेरिकल चेक कर सकते हो, ठीक है। One last thing just for your general knowledge, general knowledge के लिए एक आखिरी चीज बता रहा हूं कि ईयर ऑफ सेल में इनकम टैक्स में DEPRECIATION नहीं मिलता है, नहीं मिलता है, नहीं मिलता, नहीं मिलता है। अगर आपने फर्स्ट अप्रैल को खरीद के 25 मार्च को भी बेचा ना, अगर 360 दिन भी यूज किया ना, तो भी आपको ईयर ऑफ सेल में DEPRECIATION नहीं मिलेगा। क्यों नहीं मिलेगा? क्योंकि 31 मार्च को ब्लॉक में असेट होना चाहिए। लेकिन दो एक्सेप्शन इनकम टैक्स में जहां पर ईयर ऑफ सेल में भी DEPRECIATION मिलता है, ये आपको कोई किताब नहीं बताएगी एक्सेप्ट our किताब। That is, एक तो टर्मिनल DEPRECIATION है जहां पर आपको ईयर ऑफ सेल में DEPRECIATION मिल रहा है, और दूसरा अमेलगमेशन और डीमर्जर वाले केसेस है जिसमें अमेलगमेटिंग कंपनी को ईयर ऑफ सेल में भी क्या मिल रहा है, DEPRECIATION का बेनिफिट मिल रहा है। आप चेक कर लो सब लोग बराबर से, ठीक है। लास्ट बट not least, यहां पर दो सेक्शन है, उसमें से पहला वाला बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, दूसरा वाला शायद इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन दोनों देखना पड़ेगा। सबसे पहले पहला वाला देखेंगे 43A। 43A कब एप्लीकेबल है, कंडीशन सुन लो मेरी उंगलियों पे। अगर आप कोई फिक्स्ड असेट इंपोर्ट करते हो और उसके ऊपर फॉरेन करेंसी का लोन वोन लगा हुआ है, फिक्स्ड असेट इंपोर्ट कर रहे हो, फिक्स्ड असेट इंपोर्ट कर रहे हो, इंडिया से नहीं खरीद रहे हो, और उसके ऊपर फॉरेन करेंसी का लोन लगा हुआ है, तो उसका जैसे भी लोन रीपे करोगे, जब रीपे करोगे, जब एक्चुअल पेमेंट करोगे, जब पेमेंट करोगे बैलेंस शीट डेट पर नहीं, 31 मार्च पर नहीं, 31 मार्च पर नहीं, जब पे करोगे, पे करोगे, पे करोगे, तब गेन और लॉस जो भी आएगा वो WDV of the block of asset में आपको एडजस्ट करना पड़ेगा। अगर लॉस आता है तो WDV of the block of asset पे एड बैक कर दो, और अगर गेन आता है तो WDV of the block of asset से माइनस कर दो। मैंने आपको 3 साल का पूरा एग्जाम्पल क्लास में लिखवाया था, जाकर चेक कर लेना। तो ये जो केस है 43 है, बहुत स्पेसिफिक केस है। सिर्फ और सिर्फ अगर फिक्स्ड असेट इंपोर्ट कर रहे हो और उसके ऊपर फॉरेन करेंसी लोन लगा हुआ है तो ये एप्लीकेबल है। उसके अलावा अगर कोई दूसरा गेन और लॉस है तो सर अगर कोई सर, आ, डेटर पे लॉ गेन आता है, क्रेडिटर पे गेन आता है, एक्सपेंसेस गेन आता है, अगर कोई फॉरेन ट्रांजैक्शन पे गेन आता है या कोई दूसरे आइटम्स पे गेन और लॉस आता है तो क्या करने का, तो एनी गेन और loss other than 43 will be covered in 43 double A, और उसको आपको आईसीडीएस के हिसाब से ट्रीट करना है। और आईसीडीएस इनफैक्ट वैसी बात करता है जैसे इनकम टैक्स बात करता है कि सबसे पहले थर्टी फर्स्ट मार्च को उसको रीइंस्टेट करो, फिर एक्चुअल ट्रांजैक्शन डेट पर उसको सेट ऑफ करो, नॉक ऑफ करो। तो आपको तीन स्टेप में यहां पर ट्रांजैक्शन करना है। पहले जिस दिन ट्रांजैक्शन किया उस दिन रिकॉर्ड करो, फिर थर्टी फर्स्ट मार्च को उसका प्रॉफिट रिकॉग्नाइज करो, लॉस रिकॉग्नाइज करो, और जब एक्चुअल सेटलमेंट हो जाएगा अगले साल तब जाकर उसको वापस से थर्टी फर्स्ट मार्च के रेट से कंपेयर करके गेन और लॉस को रिकॉग्नाइज करो। तो यहां पर आपके सारे गेन और लॉस आ जाएंगे, 43A को छोड़कर सारे आ जाएंगे। कुछ एग्जांपल्स है, monetary items, non monetary item, transaction of foreign financial statement of foreign operations, forward contract, foreign currency transaction reserve, बहुत सारे कुछ इलस्ट्रेटिव एग्जांपल्स है बस। Everything apart from 43A will be covered in 43 double A only, ठीक है। अब यहां पर एक आपको आईसीडीएस भी दिया गया है, जैसे कि आपको बोला है आपको आईसीडीएस के हिसाब से ट्रीटमेंट दे रहा है, तो आईसीडीएस वैसी बात करता है जैसे अकाउंट्स बात करता है। आईसीडीएस बोलता है सबसे पहले इनिशियल रिकॉग्निशन, मतलब जिस दिन ट्रांजैक्शन हो रहा है उस दिन डेट ऑफ ट्रांजैक्शन के हिसाब से आपके ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड करो। आज, आज ट्रांजैक्शन हो रहा है तो आज के रेट के हिसाब से रिकॉर्ड करो। लेकिन एक ऑप्शन भी देता है, आप एवरेज रेट ले सकते हो पूरे हफ्ते का, पूरे महीने का, वो भी कर सकते हो। अगर आप चाहते हो तो पूरे हफ्ते का, पूरे महीने का एक एवरेज रेट ले लो, वो रेट के हिसाब से भी आप रिकॉग्नाइज कर सकते हो। लेकिन अगर रेट बहुत फ्लक्चुएट होता है सिग्निफिकेंटली तो आप ऐसा मत करो, तो फिर आप डेट ऑफ ट्रांजैक्शन का ही ले लो, ठीक है। बहुत सिग्निफिकेंट फ्लक्चुएशन आता है रेट में तो ऐसा मत करो, डेट ऑफ ट्रांजैक्शन का रेट ले लो। अब लास्ट डे पर क्या करोगे, थर्टी फर्स्ट मार्च पे मॉनेटरी आइटम को आप क्लोजिंग रेट के हिसाब से रिवैल्यू करो। क्लोजिंग रेट अगर बहुत ज्यादा अनरियलिस्टिक है, मतलब बहुत ज्यादा बढ़ गया, बहुत ज्यादा घट गया, तो फिर आप क्लोजिंग रेट के हिसाब से मत करो, फिर आप एक्चुअल में जितना पे करोगे, जितना रिसीव करोगे, जितना लाइकली टू पे है, लाइकली टू रिसीव है, उस हिसाब से आप रिकॉग्नाइज करो। हो सकता है कभी-कभी क्लोजिंग रेट पर कोई ऐसी घटना घट गई है जिसकी वजह से डॉलर और पाउंड का रेट ऊपर नीचे बहुत ज्यादा हो गया, तो फिर उस हिसाब से मत रिकॉग्नाइज करो। Non monetary item should be recorded as on the date of transaction and then revalue on the closing date. Non monetary को आपको क्या करना है, डेट ऑफ ट्रांजैक्शन के हिसाब से रिकॉर्ड करना है पहले, और फिर थर्टी फर्स्ट मार्च के हिसाब से उसको क्या करना है, रिवैल्यू करना है, ठीक है। यहां जाकर आपका DEPRECIATION का पूरा का पूरा डिस्कशन खत्म हो जाता है। एक बार चेक कर लो, फिर आगे बढ़ते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं टुवर्ड्स द नेक्स्ट पार्ट, और अब हम बात करेंगे छोटे-छोटे कुछ स्पेसिफिक डिडक्शंस के बारे में। सबसे पहले सेक्शन 30 यहां पर बात करता है बिल्डिंग से रिलेटेड चार खर्चे, rent, rates and taxes, repairs and insurance. उसमें जो आप अगर आप ओनर हो तो आपको रेंट का डिडक्शन नहीं मिलेगा ऑब्वियसली, और अगर आप टेनेंट हो तो आपको रेंट का डिडक्शन भी मिल जाएगा, ठीक है। रेट्स एंड टैक्सेस का डिडक्शन आपको 43 बी के हिसाब से मिलेगा, पेमेंट बेसिस पर, अक्रूअल बेसिस पर नहीं मिलने वाला, ठीक है। और रिपेयर्स का डिडक्शन आपको तब मिलेगा जब आपका रिपेयर कैसा होगा, रेवेन्यू रिपेयर होगा। रेवेन्यू रिपेयर होगा तो मिलेगा, कैपिटल रिपेयर होगा तो नहीं मिलेगा, ठीक है। बी वेरी केयरफुल। अगर कैपिटल रिपेयर हुआ तो सर, अगर ओनर हो और कैपिटल रिपेयर करते हो तो बिल्डिंग के कॉस्ट में ऐड करो, उस पर DEPRECIATION क्लेम करो। और अगर टेनेंट भी हो तो कैपिटल रिपेयर के लिए एक सेपरेट डीम्ड ओनर करके एक डीम्ड बिल्डिंग का कॉन्सेप्ट गवर्नमेंट ने लाया है एक्सप्लेनेशन टू सेक्शन 32(1 के अंदर, जहां पर बोला है कि अगर आप टेनेंट हो और अगर आप कैपिटल रिपेयर करते हो तो तब भी हम आपको क्या देंगे, DEPRECIATION का डिडक्शन दे देंगे, डोंट वरी अबाउट इट, ठीक है।
अब रिपेयर से रिलेटेड एक बहुत छोटा सा इशू है जो आपके एग्जाम में एक बार आया था, जिसमें यह है कि सपोज मैं टेनेंट हूं, आप मेरे लैंडलॉर्ड हो और हमारे बीच में अग्रीमेंट है कि मैं रिपेयर करूंगा तो ही मुझे रिपेयर का डिडक्शन मिलेगा, अदरवाइज नहीं मिलेगा। अग्रीमेंट में लिखा होना चाहिए कि रिपेयर मैं करूंगा, टेनेंट करेगा तो ही डिडक्शन मिलेगा, नहीं तो नहीं मिलता है। अच्छा, अगर अग्रीमेंट में लिखा है कि टेनेंट रिपेयर नहीं करेगा बल्कि लैंडलॉर्ड करेगा, और अगर टेनेंट ने किया तो, तो ऐसे केस में आपको सेक्शन 30 में डिडक्शन नहीं मिलेगा, आपको सेक्शन 37(1 में जाकर उसकी डिडक्शन लेनी पड़ेगी, ठीक है। Next, repairs and insurance of plant machinery furniture का डिडक्शन कहां मिलेगा? यहां मिलेगा। प्लांट एंड मशीनरी का रिपेयर करते हो, अगेन कैपिटल नहीं होना चाहिए, रेवेन्यू होना चाहिए। इंश्योरेंस करते हो तो यहां पर मिलेगा। प्लांट मशीनरी फर्नीचर अगर रेंट पर लेते हो तो उसके रेंट का डिडक्शन यहां नहीं मिलेगा, वो आपको 37(1 में मिल जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट, अगर आप स्टॉक के अगेंस्ट इंश्योरेंस करते हो तो उसका डिडक्शन यहां पर मिलेगा। एम्प्लॉइज के हेल्थ के लिए अगर इंश्योरेंस करते हो तो उसका डिडक्शन यहां मिलेगा, लेकिन कैश में मत देना, कैश में मत देना, कैश में मत देना। और अगर बोनस और कमीशन एम्प्लॉय को देते हो तो उसका डिडक्शन यहां मिलेगा, लेकिन 43B के हिसाब से, मतलब पे करोगे तो डिडक्शन मिलेगा, अक्रूअल बेसिस पे डिडक्शन नहीं मिलने वाला है, ठीक है। और इसके नीचे एक इंपॉर्टेंट लाइन है, bonus should not represent profit portion. मतलब अगर सपोज चार शेयर होल्डर है आपकी कंपनी में, चारों का 25% शेयर होल्डर है, और आप दो शेयर होल्डर को क्या कर रहे हो, दो शेयर होल्डर को आप, अ, कम बोनस दे रहे हो, दो को ज्यादा दे रहे हो, ठीक है। और जिसको ज्यादा बोनस दे रहे हो ना उसको डिविडेंड कम दे रहे हो, मतलब उसका डिविडेंड कम करके आप उसको बोनस दे रहे हो। तो ऐसा अगर आप करोगे ना तो डिविडेंड के बदले अगर बोनस दोगे तो उसका डिडक्शन आपको नहीं मिलने वाला है, ठीक है। तो जो पोर्शन डिविडेंड का है उसको छोड़कर, डिविडेंड को हटाकर आप बोनस के तौर पे उसको देने की कोशिश करोगे तो वो आपका खर्चा क्या हो जाएगा, डिसअलाउ हो जाएगा यहां पर इस पर्टिकुलर सेक्शन के अंदर। उसके बाद बढ़ते हैं हम लोग बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन की तरफ, 36(1)(3 इंटरेस्ट ऑन बोरोड कैपिटल। इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको लोन लेना पड़ेगा, लोन को बिजनेस एंड पर्पस के लिए यूज करना पड़ेगा और उसके ऊपर इंटरेस्ट पे वे करना पड़ेगा, तो आपको डिडक्शन मिलेगा, ठीक है। लोन किसके लिए लेना है, बिजनेस और पर्पस प्रोफेशन के लिए लेना होगा। सर बिजनेस और प्रोफेशन का मतलब क्या होता है? इसका मतलब बहुत वाइडर है। आप बिजनेस में, आ, अपने एक्सपेंसेस डिस्चार्ज करने के लिए ले सकते हो, डे टू डे एक्सपेंस के लिए ले सकते हो, असेट एक्वायर करने के लिए ले सकते हो, बहुत सारी चीजों के लिए ले सकते हो, ठीक है। सर एओ बताएगा क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट पे लोन लेना है? बिल्कुल एओ का हक नहीं है ये बोलना कि क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट पे लेना है। जो रेट ऑफ इंटरेस्ट पे मुझे मार्केट से लेना है मैं ले सकता हूं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। सर एओ बताएगा कितना लोन लेना है कितना लोन नहीं लेना है, ये भी एओ नहीं बताएगा। जितना लोन लेना है, जितना बैंक देती है लो बिंदास, तुम्हारी मर्जी, ठीक है। जितना झेल सकते हो उतना लेते रहो, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ, कुछ interest are allowed on payment basis as per 43B। जब हम लोग 43B देखेंगे तब बात कर लेंगे। अभी भी बता देता हूं कि सिर्फ इंडियन बैंक से अगर लोन लोगे तो 43B में कवर्ड है, अगर फॉरेन बैंक से लोन लोगे तो 43B में नहीं कवर्ड है। कुछ एनबीएफसीज भी कवर्ड है 43B में, कुछ सारी एनबीएफसीज नहीं कवर्ड है, वो हम लोग देख लेंगे। Certain notified NBFCs are covered, be very careful. Now एक केस लॉ यहां पर एसए बिल्डर्स का, जिसमें क्या हुआ था, असेसी ने लोन लिया था और फिर बाद में वो लोन डाइवर्ट कर दिया अपनी सिस्टर कंसर्न को। सिस्टर कंसर्न मतलब अपनी सब्सिडरी को। तो क्या ये डाइवर्जन ऑफ फंड माना जाएगा? बिल्कुल डाइवर्जन ऑफ फंड नहीं माना जाएगा। कोर्ट ने बोला you have to look into the commercial expediency, you have to look into the facts and circumstance of every case और फिर डिसाइड करो। ऐसे ही आंख बंद करके डिसाइड मत कर लो। Every loan given to subsidiary और sister concern is not diversion of fund. अगर लोन लेकर सब्सिडरी को दे रहे हो और सब्सिडरी उसे बिजनेस के लिए यूज कर रही है तो फिर असेसी को उसका डिडक्शन मिलना चाहिए, और सब्सिडरी अगर उसको पर्सनल पर्पस के लिए यूज कर रही है डायरेक्टर वायरेक्टर एक्सेट्रा के, तो फिर असेसी को उसका डिडक्शन नहीं मिलना चाहिए, ये बोला गया यहां पर। ठीक है सर, इनकम टैक्स पे करने के लिए लोन लिया तो डिडक्शन मिलेगा? नहीं मिलेगा। Income tax is a personal liability. Sir GST pay करने के लिए लोन लिया तो इंटरेस्ट का डिडक्शन मिलेगा? यस मिलेगा। GST is a business liability, business liability है जीएसटी, तो उसका डिडक्शन आपको मिल जाएगा। अब यहां पर एक और बहुत इंपॉर्टेंट केस लॉ है गुजरात गार्डियन लिमिटेड का। इसमें क्या बोला गया था, गौर से सुनना जरा प्लीज। एक असेसी है, उसने 10 साल का लोन लिया आईडीबीआई से, एक पब्लिक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से। उसके बाद वो बैंक के पास गया रीस्ट्रक्चरिंग के लिए, बोलने लगा कि मेरा रेट ऑफ इंटरेस्ट घटाओ घटाओ घटाओ। तो बैंक ने बोला कि आपको एक लाख दस लाख रुपए का एक लमसम प्री पेमेंट प्रीमियम पे, पे करना पड़ेगा, मतलब एक चार्ज पे करना पड़ेगा अगर आपको अपना रेट ऑफ इंटरेस्ट घटाना है। तो कस्टमर ने क्या किया, बैंक को 10 लाख रुपया पे कर दिया और कस्टमर ने 10 लाख रुपए का डिडक्शन ले लिया। अभी एओ बोलता है कि नहीं, 10 लाख रुपए का डिडक्शन मैं आपको एक झटके में नहीं दूंगा, मैं आपको 10 सालों में डिडक्शन दूंगा क्योंकि लोन आपका 10 साल का है। असेसी बोलता है क्यों 10 साल में दोगे, मुझे एक झटके में चाहिए क्योंकि ये 10 लाख रुपए जो मैं आपको लमसम प्रीपेमेंट प्रीमियम दे रहा हूं ये एक किस्म का इंटरेस्ट है और interest is allowed on actual payment basis. आप उसको अपोर्शन नहीं कर सकते हो 10 साल में, आपको इसको एक्चुअल पेमेंट बेसिस पर क्या करना पड़ेगा, अलाउ करना पड़ेगा, अलाउ करना पड़ेगा, अलाउ करना पड़ेगा। देयरफॉर यहां पर सवाल उठेगा क्या ये इंटरेस्ट है, उसके लिए अपने को इंटरेस्ट का डेफिनेशन देखना पड़ेगा। देखो यहां पर सेक्शन 228 ए के अंदर इंटरेस्ट का डेफिनेशन है, जिसके अंदर बोला गया इंटरेस्ट में सिर्फ इंटरेस्ट नहीं आता है बल्कि एनी अदर सर्विस चार्ज और other charge in relation to money borrowed. तो कोर्ट ने बोला कि ये भी एक इंटरेस्ट है, lump sum prepayment premium is any other service charge और other charge in respect of money borrowed, therefore ये इंटरेस्ट है। और ये लोन आपने पब्लिक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से लिया है तो ये 43 बी के हिसाब से पेमेंट बेसिस पर ही अलाउ होना चाहिए। चेक कर लो प्लीज। तो चलिए आगे बढ़ते हैं towards the next section, that is 36(1)(3) है, that is discount on zero coupon bond. अगर आप कोई जीरो कूपन बॉन्ड खरीदते हो, ठीक है, तो आप तो इन्वेस्टर हो, इन्वेस्टर के पॉइंट ऑफ व्यू से यहां बात नहीं करना है, कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करना है। कंपनी के लिए क्या है, कंपनी 100 रुपए का बॉन्ड 50 रुपए में इश्यू करती है, तो कंपनी के लिए 50 रुपया क्या हो गया, कॉस्ट हो गया। तो उस कॉस्ट का डिडक्शन आपको कंपनी को कैसे मिलेगा, उसका कंपनी को डिडक्शन मिलेगा over the life of the bond. लेकिन लाइफ ऑफ द बॉन्ड कैसे निकालोगे, उसको लाइफ को हमेशा यहां पर मेजर करना है मंथ्स में, ईयर्स में नहीं, मंथ्स में मेजर करना है। तो आपका जो भी टोटल डिस्काउंट है वो न्यूमरेटर में ले लो और डिनोमिनेटर में आपको नंबर ऑफ मंथ्स लिखना है। मंथ्स कैसे लिखोगे, मंथ्स कंप्लीटेड मंथ्स लिखना है, ठीक है। अगर पार्ट ऑफ द मंथ है तो कैसे करोगे, तो 15 डेज या उससे ज्यादा है तो उसको कंप्लीट मानो, 15 डेज से कम है, 14 दिन तक है अगर किसी मंथ में तो उसको इग्नोर कर दो, ठीक है। सपोज अगर आपने 13 सितंबर को बॉन्ड इशू किया तो सितंबर पूरा काउंट करना पड़ेगा, और 12 सितंबर को बॉन्ड को रिडीम कर दिया तो फिर वो वाला सितंबर आपको इग्नोर करना पड़ेगा क्योंकि उस महीने में सिर्फ 12 दिन है, ठीक है। उस तरीके से आपको यहां पर डिवाइड बाय मंथ्स करके उसको अपोर्शन करना है over the life of the bond, ठीक है। अब बढ़ते हैं कुछ very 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 important provisions की तरफ। Employer contribution to recognise provident fund allowed on what basis? Payment basis. कब तक पे करना है? Due date of filing of return 43 B के हिसाब से। Similarly employer contribution to approved pension fund, ये इंस्टीट्यूट का बहुत फेवरेट प्रोविजन है। पेंशन फंड वाला प्रोविजन बहुत बार पूछते हैं क्योंकि यहां पर कुछ लिमिट डाल के रखी है। यहां पर मैक्सिमम Deduction आपको 10% ऑफ सैलरी मिलेगा। सैलरी का मतलब basic plus DA in terms है, उससे ज्यादा Deduction आपको यहां नहीं मिलने वाला है। Maximum deduction basic plus 10%, basic plus DA in terms वाला का 10%, उससे ज्यादा नहीं मिलेगा। ये मैक्सिमम Deduction है। ये भी आपको सब्जेक्ट टू 43 बी है। Employer contribution to approved gratuity fund, ये भी सब्जेक्ट टू 43 बी है। तो ये तीनों के तीनों खर्चे सब्जेक्ट टू 43 बी, मतलब due date of filing of return तक आपको पे करना है। लेकिन एम्प्लॉई कंट्रीब्यूशन का क्या होता है? एम्प्लॉई कंट्रीब्यूशन जब एम्प्लॉयर काटता है ना एम्प्लॉई की सैलरी से, तब वो पहले उसकी इनकम मानी जाती है सेक्शन 224(10 के अंदर, और फिर अगले महीने की 15 तारीख तक आपको पे करना है। यहां पर आपके पास बहुत ज्यादा समय नहीं है due date of filing of return तक, अगले महीने की 15 तारीख तक पे करोगे तो Deduction मिलेगा, नहीं तो नहीं मिलेगा, ठीक है। नेक्स्ट सेक्शन 36(1)6 के अंदर अलाउंसेस फॉर एनिमल्स। अगर आप कोई एनिमल वैनिमल खरीदते हो other than stock in trade, stock in trade की तरह नहीं खरीद रहे हो आप, उसको बिजनेस में यूज करने के लिए खरीद रहे हो, बेचने के लिए नहीं खरीद रहे हो, तो उसका Deduction आपको कैसे मिलेगा? उसका Deduction आपको तब मिलेगा जब एनिमल यूजलेस हो जाएगा या वो मर जाएगा, तब तक आपको उसका Deduction नहीं मिलेगा। अब कितना मिलेगा? जितने में भी खरीदा था माइनस जितने में भी उसकी सेल वैल्यू है, जो भी उससे पैसा मिला बेचते समय, जो भी डिफरेंशियल अमाउंट है, उतना Deduction आपको मिल जाएगा ईयर ऑफ सेल के अंदर, तब तक नहीं मिलेगा, ठीक है। तो ये केयरफुल रहना। Next, deduction of bad debts, actual bad debts का Deduction मिलता है यहां पर, प्रोविजन फॉर बैड डेट्स का Deduction नहीं मिलता है। अब बैड डेट्स Deduction क्लेम करने के लिए आपको दो कंडीशन फुलफिल करनी पड़ेगी। पहला, आपको बैड डेट्स को राइट ऑफ करना पड़ेगा बुक्स ऑफ अकाउंट्स के अंदर, ठीक है, पहला राइट ऑफ कर दिया। दूसरा, जो राइट ऑफ कर रहे हो वो पहले आपकी इनकम में होना चाहिए, पहले पिछले सालों की इनकम में पीएनएल अकाउंट के क्रेडिट साइड पे होना चाहिए, तभी जाकर उसको बैड डेट्स का Deduction मिलेगा, अदरवाइज नहीं मिलेगा। लेकिन बैंकिंग और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के लिए रिस्ट्रिक्शन डाला है कि उनका जो लोन अमाउंट है वो पहले इनकम में नहीं होगा और फिर भी राइट ऑफ कर रहे हो, जैसे बैंक ने किसी को लोन दिया वो बैड डेट हो गया तो वो तो पहले इनकम में नहीं था, उसको राइट ऑफ करोगे तो भी आपको उसका Deduction मिल जाएगा। Moral of the story, bank वालों के लिए सेकंड कंडीशन एप्लीकेबल नहीं है, उनके लिए सिर्फ पहला कंडीशन एप्लीकेबल है। सर क्या ये प्रूव करना जरूरी है मेरा डेट बैड हो चुका है? बिल्कुल भी नहीं, सुप्रीम कोर्ट ने बोल दिया in the case of TRF limited it is not necessary to prove it, ठीक है। उसके बाद क्या प्रोविजन फॉर बैड डेट्स का Deduction मिलेगा? नहीं मिलेगा, आपको नहीं मिलेगा, आगे जाकर बैंकिंग इंडस्ट्रीज को मिल जाएगा 36(1)7 के अंदर। सर अमेलगमेटिंग कंपनी ने सामान बेचा और बैड डेट्स अमेलगमेटेड कंपनी के हाथ में हुआ तो क्या Deduction मिलेगा अमेलगमेटेड कंपनी को? जरूर मिलेगा, टी वीरभद्र राव के कोटेश्वर राव के केस लॉ के हिसाब से मिल जाएगा, ठीक है। अब आखिरी पॉइंट है यहां पर, यह बहुत ही जबरदस्त पॉइंट है। सर एक खर्चा है, एक, एक, एक इनकम है सर जो अकाउंट्स में रिकॉर्ड नहीं हुई है, क्यों? क्योंकि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड मना करता है, लेकिन टैक्स में रिकॉर्ड हो गया, क्यों? क्योंकि आईसीडीएस बोलता है रिकॉर्ड करो। सर अगर ऐसी इनकम बैड हो गई तो सर हम बुक्स में उसको कैसे राइट ऑफ करेंगे? आप बोलते हो राइट ऑफ करना मैंडेटरी है, उसके बगैर Deduction नहीं मिलेगा।
तो अगर कोई इनकम अकाउंट्स में राइट अकाउंट्स में बुक नहीं हुई है लेकिन टैक्स में बुक हो गई है आईसीडीएस की वजह से और फिर आगे जाकर वो बैड हो जाती है, तो ये माना जाएगा, ये deemed to be written off in accounts माना जाएगा और उसका आपको डिडक्शन क्या हो जाएगा, मिल जाएगा। ये है डिस्कशन, ये है disparity between differences between accounting standard and the what and your ICDS, उसकी वजह से ये दिक्कत आ रही है। नेक्स्ट वाला 3619 सिर्फ और सिर्फ कंपनीज के लिए अवेलेबल है, बाकी सबके लिए अवेलेबल नहीं है। फैमिली प्लानिंग अमाउंग्स्ट एम्प्लॉइज, तो इसमें अगर रेवेन्यू खर्चा करोगे तो फुल डिडक्शन मिलेगा, कैपिटल करोगे तो 1/5 मिलेगा 5 सालों तक, ठीक है। इसमें कैपिटल खर्चे की वजह से अगर लॉस आता है तो इसको आप यूएडी की ट्रीट, रेवेन्यू की वजह से लॉस आता है तो यूएडी जैसा ट्रीट नहीं करोगे, कैपिटल की वजह से लॉस आ रहा है तो यूएडी की तरह ट्रीट करोगे, चेक कर लो, ठीक है। नेक्स्ट 36 115 सर एसटीटी का डिडक्शन मिलेगा? हाँ, अगर आप ट्रेडर इन सिक्योरिटी हो तो एसटीटी का डिडक्शन मिलेगा, अगर आप इन्वेस्टर हो तो कैपिटल गेन्स में इसका डिडक्शन नहीं मिलता है, नहीं मिलता है, नहीं मिलता है, ठीक है। सर सीटीडी का कमोडिटी ट्रांजैक्शन का अगेन ट्रेडर इन कमोडिटी है तो आपको यहां पर पीजीबीपी में डिडक्शन मिलेगा, अदरवाइज आपको पीजीबीपी में डिडक्शन नहीं मिलने वाला, बी वेरी केयरफुल, ठीक है। कोऑपरेटिव सोसाइटी के लिए एक स्पेशल प्रोविजन है, अगर कोई कोऑपरेटिव सोसाइटी शुगर मैन्युफैक्चर करती है और अगर वो शुगर केन खरीदती है price equal to less than the price approved by the government तो ही डिडक्शन मिलेगा। तो अगर मैं कोऑपरेटिव सोसाइटी हूं, मैं शुगर मैन्युफैक्चर करता हूं, उसके लिए शुगर केन खरीदता हूं, तो गवर्नमेंट ने जो प्राइस बताई है उतना या उससे कम खरीदना पड़ेगा, उससे ज्यादा मैं खरीदोगे तो आपको डिडक्शन नहीं मिलने वाला है। Last but not least, mark to market loss का डिडक्शन मिलेगा? हाँ मिलेगा, only if you do as per ICDS. ICDS के हिसाब से मार्क टू मार्केट लॉस करोगे तो आपको मिलेगा, अदरवाइज नहीं मिलने वाला है। अदरवाइज सेक्शन 48 13 के अंदर वो डिसअलाउ हो जाएगा, चेक कर लो प्लीज। तो चलिए आगे बढ़ते towards the next part and that is sector wise deduction. सबसे पहला सेक्टर जो हमारे सामने वो है टी कॉफी रबर वाला। If you are engage in growing and manufacturing both tea coffee और रबर इन इंडिया, तो इस सेक्शन में आ जाओ। इस सेक्शन में आके आपको क्या करना है, आपको नाबार्ड जाना है, डिपॉजिट करना है एक अमाउंट, जितना भी डिडक्शन चाहिए उतना डिपॉजिट कर दो, या अगर नाबार्ड नहीं है तो कोई और डिपॉजिट अकाउंट जो सेंट्रल गवर्नमेंट अप्रूव करती है वहां जाकर डिपॉजिट कर दो। कब तक करना है sir? Within 6 months from the end of the financial year आपको डिपॉजिट करना है, ठीक है, साल खत्म होने के 6 महीने के अंदर, या तो before the due date of filing of return whichever is earlier, ठीक है। अब डिडक्शन कितना मिलेगा? जितना भी डिपॉजिट करोगे उतना compare with 40% of your PGBP income. PGBP income कौन सी वाली लेना है? बिफोर दिस डिडक्शन, ये डिडक्शन के पहले वाली पीजीबीपी इनकम और before setting of the loss. अगर कोई लॉस है कोई और बिजनेस में या पिछले साल का लॉस है, उसको सेट ऑफ के करने के पहले वाला पीजीबीपी इनकम का 40% आपको लेना है, दोनों कंपेयर करना है, which ever is lower वो आपको डिडक्शन मिल जाएगा, ठीक है। ये आपको करंट ईयर में करना है तो आपको डिडक्शन मिल जाएगा। अब मुझे फ्यूचर में क्या करना है? फ्यूचर में मुझे पैसा विड्रॉ विड्रॉ करना है, तो क्या मैं ऐसी कभी भी विड्रॉ कर सकता हूं? नहीं नहीं नहीं, कुछ सर्कमस्टेंसेस में विड्रॉ करोगे तो कोई दिक्कत नहीं है, आपको टैक्स नहीं लगेगा। कुछ सर्कमस्टेंसेस में विड्रॉ करोगे तो टैक्स लग जाएगा, ठीक है। सबसे पहले अगर आप बिजनेस बंद होता है या डिसोल्यूशन ऑफ फर्म होता है, उस केस में विड्रॉ करते हो तो आपको टैक्स लग जाएगा, आपको टैक्स भरना पड़ेगा। ये दो सर्कमस्टेंस में अगर विड्रॉ करते हो तो आपको टैक्स भरना पड़ेगा। तीन सर्कमस्टेंस में अगर असेसी मर जाता है या पार्टीशन ऑफ एचयूएफ हो जाता है या फर्म का कंपनी का लिक्विडेशन हो जाता है, ये तीन केस में विड्रॉ करोगे तो आपको क्या हो जाएगा, एग्जेम्प्ट हो जाएगा, ठीक है। तो पांच केसेस में आप आराम से विड्रॉ कर सकते हो, लेकिन दो केस में टैक्सेबल है, तीन केस में एग्जेम्प्ट है। नेक्स्ट, एक बार आप पैसा विड्रॉ करोगे तो आपको क्या करना पड़ेगा, आप जब भी, ये तो एक्सट्रीम केसेस है जब बिजनेस बंद बंद हो रहा है, असेसी मर रहा है, कंपनी लिक्विडेट हो रही है, मान लो ऐसा कुछ नहीं हो रहा है, नॉर्मली चल रहा है बिजनेस, बिजनेस सब अच्छे से चल रहा है, और मैं अगर पैसा विड्रॉ करता हूं तो मुझे उसको यूज करना है फॉर स्पेसिफाइड पर्पस, जो गवर्नमेंट बोलेगी वो पर्पस के लिए मुझे उसको यूज करना पड़ेगा, ठीक है। कब तक यूज करना पड़ेगा? In the same previous year. अगर मैंने सेम प्रीवियस ईयर में नहीं यूज किया तो फिर मेरी Deemed Income मानी जाएगी उस साल की जिस साल में विड्रॉ किया था, लेकिन Deemed Income कितनी मानी जाएगी? ओनली 40%, 35%, 25%। सर ये कहां से आ गया सर? ये इसके हिसाब से रूल 8, रूल 7A, rule 7B के हिसाब से, ठीक है। उस हिसाब से 40%, 25% एंड 35% की इनकम आपकी मानी जाएगी, क्योंकि डिडक्शन भी उतना ही मिलता है तो फिर Deemed Income भी उतनी मानी जाएगी ना। देखो यहां पर जब डिडक्शन लेने की बारी आती ना तो एक फॉर्मेट है, मैंने आपको क्लास में बताया था। सबसे पहले आप पीजीबीपी लिखोगे, उसमें से आप पहले 33 एबी का डिडक्शन लोगे, जो भी प्रॉफिट आएगा पहले उसको 40, 60, 35, 70, 65, 25, 75 करोगे और फिर जो टैक्सेबल पोर्शन है उसमें से लॉस निकालोगे। ये फॉर्मेट है आपका। तो जब Deemed Income बनाने की बारी आएगी तो बस इतना दिमाग में रखना, Deemed Income भी सिर्फ जितना टैक्सेबल पोर्शन है उतनी Deemed Income बनेगी, पूरा का पूरा Deemed Income नहीं बनने वाला है। नेक्स्ट, अगर आपने पैसा विड्रॉ करके सेम साल में यूज किया किसी खर्चे के लिए, तो क्या उस खर्चे का डिडक्शन वापस से मिलेगा क्या नहीं मिलेगा? क्योंकि ऑलरेडी आपने नाबार्ड में डिपॉजिट करते समय डिडक्शन ले लिया था, अब विड्रॉ करके वापस खर्चा करोगे तो किसी पे एहसान तो नहीं कर रहे हम लोग, तो वो तो हम बस अपना फॉर्मेलिटी पूरी कर रहे हैं, हमारा जो कमिटमेंट है, प्रॉमिस है वो पूरा कर रहे हैं, तो उस खर्चे का आपको वापस से डिडक्शन नहीं मिलने वाला। Be very careful. पैसा विड्रॉ करके असेट्स खरीद सकता हूं? खरीद सकते हो, कुछ प्रोहिबिटेड असेट्स गवर्नमेंट ने मना की है, जैसे प्लांट एंड मशीनरी ऑफिस में रखने वाली नहीं खरीद सकते हो, रेसिडेंशियल अकोमोडेशन में रखने वाली प्लांट एंड मशीनरी नहीं खरीद सकते हो, ऑफिस अप्लायंसेस नहीं खरीद सकते हो, कंप्यूटर खरीदना है खरीदो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, ठीक है। साथ साथ में जो असेट आप खरीद रहे हो वो आप 8 साल तक ट्रांसफर नहीं कर सकते हो। अगर 8 साल के अंदर ट्रांसफर किया तो Deemed Income लग जाएगी, साथ साथ में असेट बेचने पर कैपिटल गेन्स भी लगेगा। 8 साल में बेच दिया तो Deemed Income तो लगेगी, साथ साथ में असेट बेचने पर कैपिटल गेन्स लग जाएगा, वो एक अलग दुख हो जाएगा जीवन में, ठीक है। हाँ, दो सर्कमस्टेंसेस में अगर आप 8 साल के अंदर बेच भी देते हो तो चल जाएगा। एक तो अगर आप गवर्नमेंट को बेचते हो तो चलेगा, या लोकल अथॉरिटी को बेचते हो तो चलेगा, या अगर किसी फर्म का कंपनी में सक्सेशन हो जाता है, मतलब फर्म कंपनी में कन्वर्ट हो जाती है, पहले फर्म थी कंपनी का कन्वर्ट हो गई और वो असेट ट्रांसफर कर रही है 8 साल के अंदर, तो चल जाएगा, ठीक है। लास्ट बट not least, आपको ये 60-40 का रूल समझना पड़ेगा। अगर आप चाय ग्रो भी करते हो, मैन्युफैक्चर भी करते हो, तो 40% टैक्सेबल है, 60% एग्जेम्प्ट है। ऐसा ही रबर के साथ 35% टैक्सेबल, 65% एग्जेम्प्ट। और कॉफी के साथ दो किस्म की कॉफी है, नॉर्मल कॉफी है तो 25%, 75%, और अगर कोई स्पेशल कॉफी है, coffee grown, cured, roasted, mixed etcetera, तो 40-60 का रेशियो माना जाएगा, चेक कर लो। अब अगला सेक्शन इसी का छोटा भाई है, चेक कर लो जरा। 33 ABA, site restoration fund. यहां पर क्या करना है सर आपको? यहां पर हमें सिर्फ, अ, एसएससी का बिजनेस क्या है, यहां पर एक्सट्रैक्शन, प्रोस्पेक्शन और production of mineral oil, petrol, natural gas, ये सब चीज करता है एसएससी। यहां पर क्या करना होगा, यहां पर भी आपको डिपॉजिट करना पड़ेगा एसबीआई में जाकर। टाइम लिमिट क्या है, before the year ends, year खत्म होने के पहले। और यहां पर जो डिडक्शन है वो है 20% of PGBP before this deduction and before setting off of loss, वहां पर 40% था। बाकी सारे प्रोविजन इसके पिछले सेक्शन की तरह ही है, जाकर कॉपी पेस्ट है पूरे के पूरे। ये सारे प्रोविजन जितने भी ना 1 2 3 4 5, ये सब वहां पर भी एप्लीकेबल हो जाएंगे, ठीक है। Be very careful about it. Next but not very important section 33 AB बहुत इंपॉर्टेंट है, 33 एबी इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है आपके एग्जाम के लिए। आगे बढ़ता हूं मैं towards the next section, that is scientific research deduction. अब सारे साइंटिफिक रिसर्च के खर्चों को हमने सात खर्चों में डिवाइड कर दिया, ठीक है। पहले दो खर्चे पढ़ेंगे हम लोग, फिर एक खर्चा पढ़ेंगे, फिर चार खर्चे पढ़ेंगे। पहले दो खर्चों के बारे में पढ़ेंगे। 3511 रेवेन्यू खर्चे के बारे में बात करता है, 3514 कैपिटल खर्चे के बारे में बात करता है। ये दोनों के दोनों खर्चे आप अपने बिजनेस से रिलेटेड कोई साइंटिफिक रिसर्च कर रहे हो उसके लिए कर रहे हो, आपने बिजनेस में साइंटिफिक रिसर्च करना है उसके लिए कर रहे हो, जैसे टाटा मोटर्स कर रहा है, इंफोसिस कर रहा है, रिलायंस इंडस्ट्री कर रहा है, उन सब के लिए, ठीक है। अब क्या यहां पर आपको प्री कमेंसमेंट का डिडक्शन मिलेगा? बिजनेस शुरू करने के पहले जो खर्चा किया है, यस, पिछले तीन साल का डिडक्शन मिलेगा, उसके पीछे का नहीं मिलेगा। प्री कमेंसमेंट में सैलरी मिलेगा, परचेज ऑफ रॉ मटेरियल मिलेगा, हंड्रेड परसेंट मिलेगा और approved by director general of income tax होना चाहिए बस। अब क्या कैपिटल में प्री कमेंसमेंट का मिलेगा? हाँ, कैपिटल में भी प्री कमेंसमेंट का मिलेगा, पिछले तीन साल का हंड्रेड परसेंट डिडक्शन। लैंड को छोड़कर बाकी प्लांट, मशीनरी, फर्नीचर, बिल्डिंग सबका हंड्रेड परसेंट डिडक्शन आपको मिल जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब पोस्ट कमेंसमेंट में दोनों में मिलेगा हंड्रेड परसेंट, फिर से पोस्ट कमेंसमेंट में लैंड का डिडक्शन छोड़कर बाकी सब कुछ आपको हंड्रेड परसेंट डिडक्शन मिलेगा। तो प्री में पिछले तीन साल का मिलेगा और पोस्ट में तो जब भी आप खर्चा करोगे कोई दिक्कत नहीं है, जैसे जैसे खर्चा करोगे लेते रहो, लैंड का डिडक्शन आपको नहीं मिलने वाला है, प्री में भी नहीं मिलेगा, पोस्ट में भी नहीं मिलेगा, ये चीज दिमाग में रखना। ये सब क्लेम करने के बाद अगर आपको कोई DEPRECIATION चाहिए तो प्लीज मेहरबानी करना, हाथ जोड़ते तुम्हारे सामने, ऑलरेडी हंड्रेड हंड्रेड परसेंट deduction claim कर रहे हो आप, अब आप DEPRECIATION का रोना मत रोना प्लीज, DEPRECIATION का डिडक्शन आपको नहीं मिलने वाला है, प्लीज माफ कर दीजिए, ठीक है। अब तीसरे सेक्शन की तरफ आता हूं। तीसरा सेक्शन बहुत स्पेसिफिक सेक्शन है जो सिर्फ कंपनी के लिए एप्लीकेबल है, वो भी कैसी कंपनी जो मैन्युफैक्चर करती है कोई ऐसा आर्टिकल और थिंग जो इलेवन शेड्यूल के अंदर वो आइटम्स नहीं होना चाहिए। इलेवन शेड्यूल वाले आइटम्स मैन्युफैक्चर करोगे तो ये बेनिफिट नहीं मिलेगा। या बायोटेक्नोलॉजी बिजनेस करो आप, उसके लिए आपको डिडक्शन मिलेगा। इन हाउस रिसर्च करना पड़ेगा, सेंट्रल गवर्नमेंट अप्रूव्ड होना चाहिए, सेंट्रल गवर्नमेंट के साथ अग्रीमेंट होना चाहिए। इस सेक्शन के अंदर लैंड और बिल्डिंग का डिडक्शन नहीं मिलेगा। बिल्डिंग के लिए आप ऊपर जा सकते हो थर्टी फाइव वन फोर में, वहां जाकर क्लेम कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। प्लस यहां पर सिर्फ और सिर्फ पोस्ट कमेंसमेंट का डिडक्शन मिलेगा, प्री का नहीं मिलेगा। इसके अलावा ये सारे कंडीशन फुलफिल करो तो सारे रेवेन्यू एंड कैपिटल खर्चे आपको सौ प्रतिशत डिडक्शन मिल जाएंगे। देखो अभी ये सौ परसेंट हो गया, पहले डेढ़ सौ था, उससे पहले दो सौ था। जब ये डेढ़ सौ और दो सौ था ना तब इसका रेलेवेंस था। अब ये सौ होने की वजह से इसका रेलेवेंस थोड़ा सा कम हो गया, क्योंकि इधर भी सौ है, ऊपर भी सौ है, नीचे भी सौ है, तो ऊपर ही क्लेम कर लेगा इंसान, नीचे इतने सारे कंडीशंस क्यों करते फुलफिल करने के चक्कर में पड़ेगा। तो अभी देखो इसका सेक्शन का इतना ज्यादा इंपॉर्टेंस नहीं है, लेकिन फिर भी एग्जाम में अगर ऐसा वर्ड आता है, कंपनी है, मैन्युफैक्चरर है, बायोटेक्नोलॉजी है, इन हाउस रिसर्च है, तो आप यही सेक्शन लिख कर आना प्लीज। ये सेकंड वाला, आप पहला वाला सेक्शन मत लिखना, बी वेरी केयरफुल, ठीक है। नेक्स्ट अगला चार सेक्शन क्या है, इसमें आप साइंटिफिक रिसर्च नहीं कर रहे हो, इसमें आप किसी को डोनेशन दे रहे हो, कंट्रीब्यूशन कर रहे हो। किसको दे रहे हो? सबसे पहले थर्टी फाइव वन टू में आप साइंटिफिक रिसर्च एसोसिएशन को डोनेशन दे रहे हो, सौ परसेंट डिडक्शन मिलेगा। सेकंड वाले में थर्टी फाइव वन थ्री में आप स्टैटिस्टिकल और सोशल साइंस वाले को डोनेशन दे रहे हो, सौ परसेंट मिलेगा। थर्ड वाले में आप आईआईटी और नेशनल लेबोरेटरी को डोनेशन दे रहे हो, हंड्रेड परसेंट डिडक्शन मिलेगा। चौथे वाले में थर्टी फाइव वन टू ए के अंदर आप इंडियन कंपनी को डोनेशन दे रहे हो जो साइंटिफिक रिसर्च करती है, हंड्रेड परसेंट डिडक्शन मिलेगा। ये सब लोग अप्रूव्ड होने चाहिए सेंट्रल गवर्नमेंट के थ्रू, सारे अप्रूव्ड होने चाहिए तो ही डिडक्शन मिलेगा, नहीं तो आपको डिडक्शन नहीं मिलने वाला है। साथ साथ में आपने जब पेमेंट किया तब अप्रूव्ड होना चाहिए, बाद में उनका अप्रूवल अगर गवर्नमेंट ने छीन लिया तो उसमें आपकी गलती नहीं है, आपका डिडक्शन आपको मिलता रहेगा, डोंट वरी अबाउट it, ठीक है। अब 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 बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट गवर्नमेंट ने यहां पर डाले कुछ, सुनो। जो सामने वाला डोनी है ना, ये तीनों के लिए पॉइंट डाले, वन टू थ्री, चौथे के लिए नहीं है ये पॉइंट, ये पॉइंट पहले तीन के लिए, thirty five one two, thirty five one three and thirty five two double A. अब जरा गौर से सुनना मेरी बात, नहीं सॉरी सॉरी सॉरी, ये, अ, तीसरे के लिए नहीं है, 1, 2 और 4 के लिए। किसके लिए मैं एक बार आपको बता देता हूं, ठीक है। ये जो पॉइंट्स अभी मैं सारे बोलने जा रहा हूं ये इसके लिए है, पहले वाले के लिए है, दूसरे वाले के लिए और चौथे वाले के लिए। ये तीसरे वाले के लिए नहीं है। ये क्या पॉइंट्स है सर? बहुत सारे पॉइंट्स गवर्नमेंट ने डाल के रखे, एक एक करके बता रहा हूं, ठीक है। सबसे पहले ये जो सामने, ये सब सामने वाले को करना है। सामने वाला जो डोनी है ना, डोनी, उसको एक स्टेटमेंट फाइल करना पड़ेगा सेंट्रल गवर्नमेंट को, ठीक है, कि इस आदमी ने मुझे इतना डोनेशन दिया। और सामने वाले को एक डोनर को सर्टिफिकेट भी देना पड़ेगा, उसको डोनर को सर्टिफिकेट। तो सामने वाले की दो जिम्मेदारी है, डोनी की दो जिम्मेदारी, एक तो स्टेटमेंट फाइल करे सेंट्रल गवर्नमेंट को, और फिर वो स्टेटमेंट फाइल करने के बाद एक सर्टिफिकेट दे डोनर को कि भाई तूने इतना इतना डोनेशन हमको दिया है, ठीक है। ये दो काम किसको करना है? डोनी को करना है। अगर ये डोनी दो काम नहीं करेगा, ठीक है, साथ साथ में एटीजी के अंदर भी ऐसी करना होता है डोनी को, एटीजी के अंदर भी, सिर्फ यहां पर नहीं, एटीजी में भी आप डोनेशन देते हो ना, वहां भी डोनी को ऐसा करना पड़ता है। अगर ये दो काम डोनी नहीं करेगा तो उसको 200 रुपया पर डे की पेनाल्टी लग जाएगी, फी लग जाएगी, सॉरी 200 रुपया पर डे की फी। उसके अलावा 271 के के अंदर एओ उसको 10,000 से लेकर 1 लाख रुपए तक की पेनाल्टी भी लगा सकता है। तो ये फी अलग है, ये पेनाल्टी अलग है, दोनों लगेगा अगर ये दोनों काम वो नहीं करेगा तो, ठीक है, be very careful about it. साथ साथ में एक और पंगा हो गया कि अगर ये दो काम सामने वाला नहीं करता है तो डोनर को भी डिडक्शन नहीं मिलेगा, आपसे नहीं मिलेगा डिडक्शन। डोनर को भी डिडक्शन चाहिए तो डोनी को ये दो काम करना पड़ेगा। पहले तो सेंट्रल गवर्नमेंट को स्टेटमेंट फाइल करे और डोनर को क्या दे, सर्टिफिकेट दे कि भाई इतना इतना डोनेशन दिया है, नहीं तो डोनर के हाथ में भी डिडक्शन क्या हो जाएगा, चला जाएगा उसके हाथ से। चेक कर लो प्लीज, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। <clears throat> And last but not least, इस सेक्शन के अंदर मैंने असेट खरीद लिया, मैंने प्लांट एंड मशीनरी खरीद लिया, उसके बाद मैंने बेच दिया, तो क्या होगा? अब वो डिपेंड करता है आप कहां से बेच रहे हो। अगर आप उसको विदाउट यूजिंग फॉर बिजनेस बेच देते हो, मतलब आपने रिसर्च डिपार्टमेंट में 100 करोड़ की मशीनरी खरीदी और उसको 80 करोड़ में बेच दी या उसको 120 करोड़ में बेच दी, ठीक है, वहीं से डायरेक्टली बेच दी, तो सबसे पहले आपको Deemed Income लगेगा। Sale proceed 100 crore compare with deduction allowed, sale proceed 120 crore compare with deduction allowed 100 crore, whichever is lower, उतना आपको Deemed Income भरना पड़ेगा, ठीक है। और बाकी आपको कैपिटल गेन्स लग जाएगा 120 माइनस 100 करोड़ का, 20 करोड़ का आपको कैपिटल गेन्स भरना पड़ेगा कैपिटल गेन्स के अंदर। अगर डायरेक्टली रिसर्च डिपार्टमेंट से बेच दिया, अच्छा अगर रिसर्च डिपार्टमेंट से अगर नॉर्मल बिजनेस में ट्रांसफर किया फिर बेचा, तो अगर नॉर्मल बिजनेस में ट्रांसफर किया तो सबसे पहले उसको ब्लॉक में ऐड करना पड़ेगा, तो ब्लॉक में उसकी वैल्यू हो जाएगी nil as per explanation 1 to 43 1, जो मैंने पहले बोला था 43 1 का पहला एक्सप्लेनेशन मैं अभी छोड़ रहा हूं, सही समय पे मैं आपको बताऊंगा, अब आ चुका है उसका सही समय, ठीक है। तो जब अगर उसको आप रिसर्च डिपार्टमेंट से नॉर्मल डिवीजन में बेचते हो तो उसका एक्चुअल कॉस्ट निल हो जाएगा। अब वो ब्लॉक का पार्ट बन गया, जब भी बिकेगा सेक्शन 50 के हिसाब से उसका शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन्स लग जाएगा, आपको चेक कर लो प्लीज। इस तरीके से आपका कैलकुलेशन होने वाला है। I hope it is clear to all of you. अब आगे बढ़ते हैं हम लोग अगले सेक्शन की तरफ, 35 एबीबी और 35 एबीए दोनों सेम ही है, बस दो अलग किस्म के लाइसेंस है टेलीकॉम से रिलेटेड। एक है टेलीकॉम चलाने का लाइसेंस, टेलीकॉम बिजनेस शुरू करने का लाइसेंस, और एक है टेलीकॉम का स्पेक्ट्रम लाइसेंस, जिसमें आपको कितना कस्टमर चाहिए एक्सेट्रा एक्सेट्रा, स्पेक्ट्रम कितना चाहिए, यूजेज कितना चाहिए, कितना यूज करना है आपको, वो लाइसेंस है, दोनों का डिडक्शन सेम ही मिलता है, ठीक है। अगर बिजनेस ऑलरेडी कमेंस हो चुका है तो डिडक्शन अलग है और प्री कमेंसमेंट का डिडक्शन अलग है। तो बिजनेस शुरू होने के पहले प्री कमेंसमेंट का डिडक्शन आपको ईयर ऑफ कमेंसमेंट से मिलेगा, actually paid over the unexpired life of the licence. तो बिजनेस शुरू आज हुआ है, पिछले तीन साल में जो भी लाइसेंस का खर्चा हुआ है वो आपको आज से मिलेगा over the life of the licence. और बिजनेस अगर ऑलरेडी शुरू हो गया और लाइसेंस का पे कर रहे हो तो ईयर ऑफ एक्चुअल पेमेंट से ही आपको डिडक्शन मिलना शुरू हो जाएगा। अगर आज ही से आज पेमेंट किया, जैसे मुकेश अंबानी का बिजनेस सात साल से शुरू है, दो हज़ार सोलह से जियो का, आज अगर उन्होंने कोई लाइसेंस खरीदा फाइव जी का तो उनका डिडक्शन आज से ही मिलना शुरू हो जाएगा over the life of the licence. जैसे पेमेंट करेंगे वैसे डिडक्शन मिलना शुरू हो जाएगा। एक बार आपने डिडक्शन ले लिया, उसके बाद सेक्शन थर्टी टू के अंदर आप क्या नहीं ले सकते हो, आप DEPRECIATION का डिडक्शन नहीं मांग सकते हो, माफ करो प्लीज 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 प्लीज। आप इंटेंजिबल असेट है, DEPRECIATION दे दो, वो सब नहीं मिलेगा, माफ करो प्लीज, ठीक है। उसके बाद आगे जाकर लाइसेंस बेचा तो क्या होगा, जितना भी डिडक्शन पहले क्लेम किया था वो Deemed Income माना जाएगा, साथ साथ में आपको कैपिटल गेन्स भी लगना शुरू हो जाएगा, क्योंकि लाइसेंस एक क्या है, कैपिटल असेट है, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते towards the next part and next one is section 35D amortisation of preliminary expense. सबसे पहले ये खर्चा किसको मिलेगा वो देख लो। सबसे पहले ये खर्चा सिर्फ और सिर्फ इंडियन कंपनी को मिलेगा, या अगर आप कंपनी नहीं हो तो आपका रेजिडेंट होना बहुत जरूरी है, इंडियन कंपनी और रेजिडेंट बस, ठीक है। आपको खर्चा स्पेसिफाइड पर्पस पे करना है। स्पेसिफाइड पर्पस का मतलब क्या होता है सर? स्पेसिफाइड पर्पस का मतलब क्या होता है, यहां पर देखिए, या तो आपको फिजिबिलिटी रिपोर्ट बनाने के लिए, प्रोजेक्ट रिपोर्ट बनाने के लिए, मार्केट सर्वे करने के लिए, इंजीनियरिंग सर्विसेज करने के लिए, या drafting of memorandum of association या आर्टिकल्स ऑफ एसोसिएशन को ड्राफ्ट करने का खर्चा, लीगल एक्सपेंसेस का खर्चा, और शेयर इशू एक्सपेंस करने का खर्चा, फिर बाद में, आ, फिर उसके बाद में डिबेंचर्स इशू करने का खर्चा, ये सारे खर्चे यहां पर कवर्ड है। अब ये जो पहले तीन पॉइंट मैंने मार्क किए, point number A, point number B और पॉइंट नंबर सी, ये तीन खर्चे पहले क्या होता था, इसमें अमेंडमेंट आ गया। पहले क्या होता था, या तो असेसी करेगा या तो अप्रूव्ड कंसर्न करेगी, कोई अप्रूव्ड कंसर्न सीबीडीटी जिसको अप्रूव करेगी। अब गवर्नमेंट ने अप्रूवल का नाटक बंद कर दिया है। गवर्नमेंट ने बोला असेसी बोलता है, गवर्नमेंट ने बोला असेसी तुम खुद ही करो, किससे भी करवाओ, जिससे करवाना कराओ, तुम्हारी मर्जी, कोई अप्रूव्ड कंसर्न वंसर्न नहीं, हमको बस एक स्टेटमेंट बन के बना के दे देना कि भाई ये सारे खर्चे हमने किए, हम उसको देख लेंगे सही जेन्युइन है कि नहीं है। कोई अप्रूव्ड कंसर्न के पास जाके करवाने की अब से जरूरत नहीं है, ठीक है। सिर्फ सीबीडीटी को एक स्टेटमेंट दे देना बस, और कुछ नहीं। खर्चा कब करना होगा, या तो प्री कमेंसमेंट में खर्चा कर दो या तो पोस्ट कमेंसमेंट में करो। पोस्ट कमेंसमेंट में करोगे तो या तो एक्सपेंशन के लिए होना चाहिए या तो बिजनेस का नया यूनिट सेटअप करने के लिए होना चाहिए। इन शॉर्ट बिजनेस को बढ़ाने के लिए होना चाहिए, ठीक है। एग्जिस्टिंग बिजनेस के अंदर नहीं होना चाहिए, या तो बिजनेस को बढ़ाओ या तो नया यूनिट सेटअप करो, तो ही आपको पोस्ट कमेंसमेंट में डिडक्शन मिलेगा। अब सबसे इंपॉर्टेंट सवाल, डिडक्शन मिलेगा कितना? तो सबसे इंपॉर्टेंट सवाल यहां पर यह है कि आपको पहले कंपेयर करना है आपका एक्चुअल प्रिलिमिनरी एक्सपेंस। आपका एक्चुअल प्रिलिमिनरी एक्सपेंस को कंपेयर करो higher of higher of five percent of cost of project और फाइव परसेंट ऑफ कैपिटल एम्प्लॉयड। तो इन दोनों में से जो भी हायर होगा उसको एक्चुअल से कंपेयर करोगे और फिर दोनों में से जो भी लोअर होगा वो आपका डिडक्शन होगा, ठीक है। अब कैसे निकालना है सर, कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट का मतलब क्या है? कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट का मतलब है cost of fixed asset. Cost of fixed asset जितना भी आपका टोटल फिक्स्ड असेट है, land, building, plant, machinery, furniture जो है उसका पांच परसेंट ले लो। कैपिटल एम्प्लॉयड में क्या क्या आएगा सर?
उसमें शेयर कैपिटल आएगा, डिबेंचर आएगा, लॉन्ग टर्म बोरोइंग आएगी। सर उसके अंदर आपका वो शेयर प्रीमियम नहीं आएगा? नहीं नहीं, reserves and surplus, share premium, security premium, ये सब कुछ मत लेना। As per the Supreme Court judgment of Berger Paints Limited, उसमें बोला गया था, देखो नीचे उसका जजमेंट का रेफरेंस भी है, यहाँ पर आप चेक कर सकते हो। तो आपको इन दोनों का पांच परसेंट लेना है, दोनों में से जो भी हायर है उसको एक्चुअल से कंपेयर करना है और फिर which ever is lower उतना आपको डिडक्शन मिलेगा, ठीक है। सर किस दिन का चेक करने का है capital employed cost of project? वो आपको last day of the previous year का चेक करना है, जब आपका बिजनेस कमेंस होता है या आपका बिजनेस का एक्सटेंशन शुरू हो जाता है, ठीक है। जब भी बिजनेस शुरू हुआ, नए बिजनेस के केस में जब बिजनेस शुरू हुआ उसके लास्ट डे पर, और एक्सटेंशन के केस में जब बिजनेस का एक्सटेंशन हुआ उस दिन उसके लास्ट डे पर, ठीक है। उसको कंपेयर करो, which ever is lower जो भी आंसर आएगा फिर उसको अमोर्टाइज करना पड़ेगा पांच सालों में, पांच इक्वल ईयर्स में, ठीक है। पांच सालों में उसको अमोर्टाइज करना पड़ेगा आपको इस तरीके से। अब आते हैं हम लोग हमारे सबसे बड़े डिडक्शन की तरफ, and that is what, that is your investment link deduction thirty five AD. यहां पर गवर्नमेंट आपको hundred percent of capital expenditure का डिडक्शन देती है। सबसे पहले अपने को यहां पर बिजनेस के नेचर समझना पड़ेगा। कोल्ड चेन फैसिलिटी आप खोलो कुछ प्रोडक्ट्स के लिए, वेयरहाउसिंग फैसिलिटी खोलो एग्रीकल्चर प्रोडक्ट के लिए, या हॉस्पिटल खोलो कम से कम सौ बेड वाला, या होटल खोलो कम से कम टू स्टार या उससे अबव कैटेगरी वाली, या हाउसिंग प्रोजेक्ट खोलो फॉर अफोर्डेबल हाउसिंग, या तो स्लम रीडेवलपमेंट। ये दो अलग चीज है, एक तो गरीबों के लिए और एक तो झुग्गियां तोड़कर जो आप बिल्डिंग बनाते हो उसके लिए, ठीक है। प्रोडक्शन ऑफ फर्टिलाइजर कीजिए या पाइपलाइन बनाइए, cross country pipeline, natural gas के लिए, क्रूड के लिए, पेट्रोल के लिए क्रॉस कंट्री पाइपलाइन बनाइए। Inland container depot, container freight station बनाइए जो एयर, जो पोर्ट्स के ऊपर आप रखते हो। फिर बाद में आप क्या कीजिए, बी कीपिंग कीजिए, प्रोडक्शन ऑफ हनी कीजिए, बीस वैक्स बनाइए, वेयर हाउसिंग कीजिए फॉर शुगर एक्सेट्रा। अब ये ग्यारह बिजनेस के बाद तीन और स्पेशल बिजनेस है यहां पर नीचे। स्लरी पाइपलाइन बनाइए for transportation of iron ore, iron ore के ट्रांसपोर्टेशन के लिए पाइपलाइन बनाइए, या तो आप semiconductor wafer fabrication manufacturing unit बनाइए जिससे आप क्या करते हो, चिप चिपसेट बनाते हो फॉर इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट्स, या आप इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटी में घुस जाइए इंडिया, इंडिया के अंदर इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटी डेवलप करना पड़ेगा। रोड बनाइए, हाईवे बनाइए, वाटर सप्लाई प्रोजेक्ट बनाइए, port, airport, inland waterway, inland port, etcetera etcetera etcetera. अब होटल से रिलेटेड यहां पर एक Case Laws है, ठीक है। केस लॉ के अंदर यह बोला गया है कि अगर मैंने आज एप्लीकेशन दिया, अप्रैल दो हज़ार तेईस में एप्लीकेशन दिया कि मेरे को थ्री स्टार होटल का आप, आप क्या दे दो, थ्री स्टार दे दो, और इन्होंने मुझे अप्रूवल अगले साल दिया, तो मुझे एग्जाम, मुझे जो रिलैक्सेशन है थर्टी फाइव एडी का डिडक्शन आज से मिलेगा कि अगले साल से मिलेगा? तो यहां पर कोर्ट ने बोल दिया अगर एप्लीकेशन आज दे दिया और अप्रूवल अगले साल मिला तो आपको डिडक्शन इसी साल से मिलेगा, अगले साल से नहीं मिलेगा, इसी साल से डिडक्शन मिलना शुरू हो जाएगा। यहां पर चेक कर लेना। अब ये जितने भी चौदह के चौदह बिजनेस है ये सबके लिए अवेलेबल है, individual H U F, firm, A O P, B I, company company सबके लिए अवेलेबल है। लेकिन इसमें से दो बिजनेस जो है वो सिर्फ और सिर्फ इंडियन कंपनी या तो कंसोर्शियम ऑफ इंडियन कंपनी के लिए अवेलेबल है। Consortium mean joint venture of Indian companies. वो है छठा बिजनेस और चौदहवां बिजनेस। छठा बिजनेस कौन सा है सर? छठा बिजनेस आपका ये पाइपलाइन वाला बिजनेस अंबानी वाला, और चौदहवां बिजनेस ये इंफ्रास्ट्रक्चर वाला बिजनेस ये अदानी वाला। तो अंबानी अदानी को याद रखना, अंबानी और अदानी के लिए जो दो बिजनेस है वो सारे के सारे आपको सिर्फ इंडियन कंपनीज को मिलेंगे, वो individual H U F, firm, A O P, B O I, ये सब लोगों को नहीं मिलने वाले, ठीक है। अब डिडक्शन कब मिलेगा? क्या प्री कमेंसमेंट का डिडक्शन मिलेगा? हाँ मिलेगा, क्यों नहीं मिलेगा?
बस एक ही कंडीशन है, आपको बुक्स ऑफ अकाउंट्स के अंदर उसका खर्चा कैपिटलाइज कर देना है on the date of commencement. जब बिजनेस शुरू हो रहा है उस दिन आपको खर्चा कैपिटलाइज कर देना, आपको डिडक्शन मिल जाएगा। पोस्ट का भी मिलेगा, हाँ पोस्ट का भी मिलेगा। तीन खर्चे यहां पर नहीं मिलने वाले, प्री में भी नहीं मिलेंगे, पोस्ट में भी नहीं मिलेंगे, लैंड नहीं मिलेगा, गुडविल नहीं मिलेगा, फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट नहीं मिलेगा। और अगर कोई खर्चा किसी को दस हजार रुपए के ऊपर पेमेंट कर रहे हो, एक दिन में एक बंदे को, एक दिन में एक बंदे को दस हजार रुपए से ज्यादा पेमेंट कर रहे हो, तो आपको चार मोड से पेमेंट करना है, नहीं तो उसका डिडक्शन आपको नहीं मिलने वाला है। केयरफुल रहना। चार मोड कौन से है? Account payee cheque, account payee draft, ECS, such electronic mode, otherwise आपको उसका डिडक्शन नहीं मिलेगा। ठीक है, अब कुछ कंडीशंस आपको यहां पर एडिशनल फुलफिल करने पड़ेंगे थर्टी फाइव एडी में डिडक्शन लेने के लिए। सबसे पहले आपका बिजनेस एकदम नया होना चाहिए, पुराने बिजनेस को स्प्लिट अप करके तोड़ मरोड़ के etcetera. Your business should not be form by splitting up और reconstruction of an already existing business. पुराने बिजनेस को तोड़ मरोड़ के बनाओगे तो आपको डिडक्शन नहीं मिलेगा। Second, second hand plant and machinery आपके बिजनेस में नहीं चलेगी। हाँ, उसमें कुछ रिलैक्सेशन है। Second hand plant and machinery को लेकर गवर्नमेंट ने कुछ रिलैक्सेशन दिया है कि up to twenty percent of total plant and machinery second hand होगी तो चल जाएगी, सौ करोड़ में बीस करोड़ सेकंड हैंड चल जाएगी, या इंपोर्टेड सेकंड हैंड होगी तो चल जाएगी, लेकिन उसके ऊपर पहले DEPRECIATION क्लेम नहीं हुआ होना चाहिए। अगर उस पर DEPRECIATION पहले क्लेम कर लिया तो फिर उसके ऊपर आपको डिडक्शन नहीं मिलेगा। बी वेरी केयरफुल। एक बार यहां पर डिडक्शन क्लेम कर लोगे, कोई टेन डबल ए में डिडक्शन नहीं मिलेगा, चैप्टर सिक्स ए में डिडक्शन नहीं मिलेगा, और ना ही आपको नॉर्मल और एडिशनल DEPRECIATION किसी भी किस्म का DEPRECIATION का डिडक्शन मिलने वाला है। होटल वालों के लिए स्पेशल बेनिफिट है। होटल वालों के लिए गवर्नमेंट ने बोला है कि होटल वाले होटल बिल्ड कर सकते हैं, बट ऑपरेशंस के लिए किसी और को ट्रांसफर करेंगे तो चलेगा, उनको डिडक्शन मिलेगा। नहीं तो पहले क्या कंडीशन था कि बिल्ड भी आपको करना है, ऑपरेट भी आपको करना है, लेकिन यहां पर गवर्नमेंट ने रिलैक्सेशन लाया कि बिल्ड आप करो, ऑपरेशंस के लिए आप किसी और को दे दो तो चल जाएगा, आपको डिडक्शन मिल जाएगा। चेक कर लो। लास्ट बट not least, अगर थर्टी फाइव एडी के बिजनेस में लॉस होता है तो वो लॉस को हम किससे सेट ऑफ करेंगे? किसी भी दूसरे थर्टी फाइव एडी बिजनेस से सेट ऑफ कर सकते हो। थर्टी फाइव एडी का कोई दूसरा बिजनेस, मतलब ये चौदह बिजनेस आपस में एक दूसरे से सेट ऑफ हो सकते हैं, किसी पंद्रहवें बिजनेस से आप इसको सेट ऑफ नहीं कर सकते हो, और सेट ऑफ करने का टाइम लिमिट भी इनफाइनाइट है, इसमें कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। ठीक है, लास्ट बट not least, यहां पर Deemed Income का कॉन्सेप्ट क्या है? एक बार आपने डिडक्शन क्लेम कर लिया थर्टी फाइव एडी का, प्लांट, मशीनरी, फर्नीचर, बिल्डिंग, कोई भी असेट पे, फिर उसके बाद अगर उस असेट को बेच दिया, सेल कर दिया, ट्रांसफर कर दिया, डेमोलिश कर दिया, डिस्ट्रॉय कर दिया या डिस्कार्ड कर दिया, ये चार शब्दों पे गौर करना, ये चार में से अगर कुछ भी किया, कभी भी किया, तो आपकी sale price will be deemed income. जितना भी पैसा आपको मिलेगा उतना आपके हाथ में Deemed Income हो जाएगा। सेक्शन अट्ठाईस के अंदर कोई टाइम लिमिट भी नहीं है, एक साल बाद, दो साल बाद, दस साल बाद, पंद्रह साल बाद, बीस साल बाद, तीस साल बाद, चालीस साल बाद, पचास साल बाद, कभी भी करोगे आपको उसके ऊपर टैक्स भरना है। जितना पैसा मिलेगा उसमें से गवर्नमेंट को गवर्नमेंट का शेयर दे दो, बस इतना सिंपल है। अब दूसरा प्रोविजन क्या है, अगर आपने एक बार असेट खरीदा, उस पर थर्टी फाइव एडी का डिडक्शन क्लेम किया, सपोज बिल्डिंग खरीदा, उस पर थर्टी फाइव एडी का हंड्रेड, हंड्रेड करोड़ की बिल्डिंग खरीद के हंड्रेड करोड़ का डिडक्शन ले लिया, और आठ साल तक अगर उसको थर्टी फाइव एडी के लिए यूज नहीं किया, किसी और पर्पस के लिए यूज किया, बेच नहीं रहे हो, डेमोलिश नहीं कर रहे हो, ये लेफ्ट हैंड साइड में से कुछ भी नहीं कर रहे हो, बेच नहीं रहे हो, डेमोलिश नहीं कर रहे हो, डिस्कार्ड नहीं कर रहे हो, ट्रांसफर नहीं कर रहे हो, कुछ नहीं कर रहे हो, लेकिन उसको आप गलत पर्पस के लिए यूज कर रहे हो, तो यहां पर आप राइट हैंड साइड पे Deemed Income अट्रैक्ट हो जाएगी। आठ साल तक आपको स्पेसिफाइड पर्पस के लिए यूज करना है, अगर नहीं किया, आठ साल के अंदर गलत काम किया उसके साथ, तो Deemed Income हो जाएगी। कितनी, जितनी भी डिडक्शन पहले मिली थी माइनस जितने भी साल का आपको DEPRECIATION है उतना माइनस कर सकते हो। दो साल के लिए ढंग से यूज किया तो दो साल का DEPRECIATION माइनस कर दो, उसके बाद जो भी अमाउंट हो जाएगा वो आपकी Deemed Income बन जाएगी। ठीक है, आगे जाकर उस असेट को आप फ्री हो, आप जैसे यूज करना है करो, कोई दिक्कत नहीं है। आगे जाकर वो असेट फ्री है, वो असेट के ऊपर आप DEPRECIATION क्लेम कर सकते हो। मान लो ये असेट अभी आपने Deemed Income भर दिया ना उस पर, अब क्या मैं वो दूसरे बिजनेस के लिए यूज कर सकता हूं? डेफिनेटली यूज कर सकते हो। तो दूसरे बिजनेस में मुझे DEPRECIATION मिलेगा, डेफिनेटली मिलेगा। उसका एक्चुअल कॉस्ट क्या होगा? वही होगा जो यहां पर Deemed Income थी, वही आपका एक्चुअल कॉस्ट होगा। ठीक है, अभी आठ साल वाला रिस्ट्रिक्शन कुछ लोगों के लिए एप्लीकेबल नहीं है, स्पेशली अगर आप सिक यूनिट हो, अगर आपकी कंपनी सिक कंपनी बन चुकी है as per Sick Industrial Companies Act 1985, तो फिर आपके लिए प्रोविजन एप्लीकेबल नहीं है। तो याद रखना, ये चार में से अगर कुछ करते हो तो लेफ्ट हैंड साइड के हिसाब से होगा, और अगर आठ साल के अंदर गलत काम करते हो तो राइट हैंड साइड के हिसाब से Deemed Income मानी जाएगी। ठीक है, अगला सेक्शन, सेक्शन 35E, ये सेक्शन भी 35D जैसा सिर्फ और सिर्फ इंडियन कंपनी के लिए एप्लीकेबल है या तो रेसिडेंट्स के लिए एप्लीकेबल है। यहां पर आप क्या कर रहे हो, यहां पर आप कुछ माइंस के ऊपर, coal mine, limestone mine, iron ore की माइन, उसके ऊपर कुछ खर्चा कर रहे हो, उसको प्रोस्पेक्ट कर रहे हो, मतलब उसमें खुदाई वुदाई करके पता लगा रहे हो कितना कोल है, या उसका डेवलपमेंट कर रहे हो, या कोई और नेचुरल डिपॉजिट्स का ख्याल रख रहे हो। तो ये माइंस के ऊपर जो खर्चा करते हो आप, उसका आपको यहां पर डिडक्शन मिलेगा। कितना मिलेगा, कब मिलेगा, क्या मिलेगा, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, वो सब चीज अभी आपको यहां पर देखनी पड़ेगी एक एक करके। सबसे पहले जितना भी आप खर्चा करते हो माइनस, अगर कोई गवर्नमेंट ने कोई मदद की है तो उतना माइनस कर दो। खर्चा कब करना है, जब आप माइन से पैसा कमाना शुरू करोगे उस साल में, उस साल को बोला जाता है the year of commercial exploitation, year of commercial production. जिस साल से माइन से पैसा कमाना शुरू करते हो और पिछले चार साल में जो भी खर्चा किया है, तो टोटल पांच साल का खर्चा यहां पर क्वालिफाइंग एक्सपेंडिचर माना जाएगा। ठीक है, तो आपने माइन की खुदाई शुरू की, एक साल चला गया, दो साल चला गया, तीन साल चला गया, चार साल चला गया, पांचवें साल से माइन से पैसा कर, कमाना शुरू कर दिया, तो पांचवा साल और पिछले चार साल में जो भी खर्चा किया वो आपका क्वालिफाइंग एक्सपेंडिचर होगा। ठीक है, उसमें से अगर गवर्नमेंट ने कुछ मदद की है तो उतना माइनस कर दो। हाँ, यहां पर कुछ खर्चे बिल्कुल नहीं आएंगे, जैसे अगर आपने कुछ पूरी की पूरी माइन खरीदने के लिए कोई खर्चा किया है, या डिपॉजिट खरीदने के लिए कोई खर्चा किया है, या कोई और किस्म का कैपिटल एक्सपेंडिचर किया है, बिल्डिंग, प्लांट, मशीनरी, फर्नीचर, किसी भी किस्म का कैपिटल एक्सपेंडिचर का डिडक्शन यहां पर आपको नहीं मिलने वाला है। बी वेरी केयरफुल। ठीक है, अब आपने जितना भी खर्चा किया, मान लो आपने दस लाख रुपए का खर्चा किया, माइन जिस साल में एक्सप्लॉइट हो रहा है, कमर्शियल प्रोडक्शन हो रहा है, और पिछले चार साल में मिलाकर दस साल का दस लाख का खर्चा हो रहा है, उसमें से मान लो पचास हजार रुपया गवर्नमेंट ने मदद की आपकी, तो साढ़े नौ लाख रुपए का खर्चा हो गया। अब उस साढ़े नौ लाख को आपको दस से डिवाइड करना पड़ेगा, तो अब आपको नाइंटी फाइव थाउजेंड रुपीज का डिडक्शन मिलेगा हर साल दस साल तक। ठीक है, for ten years you will get ninety five thousand rupees deduction. अब ये किसके अगेंस्ट सेट ऑफ करोगे? You can set off this against income of all mines. आपकी जितनी भी माइंस है उस सारी माइंस के अगेंस्ट आप इस नाइंटी फाइव थाउजेंड को क्या कर सकते हो, सेट ऑफ कर सकते हो। मिसाल के तौर पर आपकी दो माइन है, एक करंट माइन है, एक पुरानी माइन है, दोनों में मिलाकर आपका डेढ़ लाख रुपए की इनकम है, आप दोनों से सेट ऑफ कर सकते हो। ठीक है, अब दोनों में मिलाकर नाइंटी फाइव थाउजेंड से कम इनकम है तो क्या करोगे, दोनों में मिलाकर साठ हजार इनकम है तो आप साठ हजार से सेट ऑफ करो, पैंतीस हजार बच गया। अगले साल आपको नाइंटी फाइव प्लस पैंतीस दोनों मिलेगा। ठीक है, ऐसे दसवें साल तक आप कर सकते हो, ये चेक कर लो, यहां पर ये प्रोविजन दिया गया। ठीक है।
चलिए आगे बढ़ते हैं toward the next section 3617 है प्रोविजन फॉर बैड डेट्स। ये सिर्फ और सिर्फ शेड्यूल्ड बैंक्स और बैंक्स एक्सेट्रा के लिए। सारी बैंक्स को गवर्नमेंट ने यहाँ पर दो कैटेगरी में डिवाइड किया है, schedule bank, other non schedule bank, cooperative bank के लिए ट्रीटमेंट अलग है और दूसरी प्राइवेट बैंक्स एक्सेट्रा और फॉरेन बैंक्स और एनबीएफसी के लिए ट्रीटमेंट अलग है। तो पहले मैं शेड्यूल बैंक और दूसरे इंडियन बैंक के बारे में बात करता हूं। सबसे पहले यहाँ पर 8.5% ऑफ जीटीआई का डिडक्शन मिलेगा, 8.5% ऑफ जीटीआई, और बाकी सबको यहाँ पर 5% ऑफ जीटीआई। अब शेड्यूल बैंक को एक एक्स्ट्रा बेनिफिट है जो दूसरों के लिए नहीं है, that is 10% of rural advances. जितने भी उनके रूरल ब्रांच के एडवांसेस है उसका 10% एक्स्ट्रा बेनिफिट मिलेगा शेड्यूल बैंक वालों को, बाकियों के लिए नहीं है, ठीक है। यहां पर डिडक्शन क्लेम करोगे तो सर बैड डेट्स का डिडक्शन मिलेगा क्या? हाँ मिल सकता है, अगर आपका bad debts is more than the provision for bad debts तो डिडक्शन मिलेगा, अदरवाइज नहीं मिलेगा। अगर आपका प्रोविजन फॉर बैड डेट्स 100 है और एक्चुअल बैड डेट 150 रुपया है, प्रोविजन फॉर बैड डेट्स कैसे चेक करने का? Opening provision plus current year का प्रोविजन मिलाकर अगर 100 है और अगर टोटल करंट ईयर का एक्चुअल बैड डेट 150 है, तो अगर actual bad debts is greater than opening and current year bad debts, uh, is greater than, अगर actual bad debts is greater than current year provision and opening provision दोनों मिलाकर, तो आपको एक्स्ट्रा बेनिफिट मिल जाएगा। कहां पर? 3617 में ये बोला गया है यहां पर आपको इस पर्टिकुलर प्रोविजन में। अगले सेक्शन की तरफ बढ़ते हैं, 3618 के अंदर ट्रांसफर टू रिजर्व। ये किसके लिए मिलेगा? ये कुछ बैंक्स के लिए, कुछ फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस के लिए जो लॉन्ग टर्म फाइनेंस देती है। क्या पर्पस के लिए? चार पर्पस के लिए। या तो इंडस्ट्रियल पर्पस के लिए लोन देती है, या तो एग्रीकल्चर पर्पस के लिए लोन देती है, या तो हाउसिंग पर्पस के लिए लोन देती है, या तो इंफ्रास्ट्रक्चर पर्पस के लिए लोन देती है। ये चार में से किसी एक पर्पस के लिए लोन देते हैं तो आपके लिए ये पर्टिकुलर सेक्शन का बेनिफिट एप्लीकेबल है, ठीक है। यहां पर आपको बस कुछ नहीं करना है, बस रिजर्व में एक प्रॉफिट ट्रांसफर करना है और कुछ नहीं। कितना प्रॉफिट ट्रांसफर करा? देखो मैक्सिमम गवर्नमेंट ने बोला 20% of the profit from above business. ये वाले बिजनेस से ऊपर वाले लॉन्ग टर्म फाइनेंस से जो पैसा कमाते हो वो बिजनेस से मैक्सिमम 20% प्रॉफिट तक का आपको डिडक्शन मिलेगा। कंपेयर विद आपने एक्चुअल कितना ट्रांसफर किया है वो, compare with one more item, 200% of paid up capital and general reserve on the last day. Last day 31 March 2024 जो हमारा आखिरी दिन होने वाला है इस साल में, उस दिन का पेड अप कैपिटल और general reserve low, compare with opening balance of special reserve account, special reserve account का ओपनिंग बैलेंस से माइनस करो, जो भी डिफरेंशियल अमाउंट होएगा वो हो जाएगा आपका पॉइंट नंबर 3। एक बार आपने डिडक्शन ले लिया, ट्रांसफर कर दिया प्रॉफिट रिजर्व में, फिर रिजर्व से प्रॉफिट निकाल कर वापस पीएनएल में ट्रांसफर मत करना। अगर ऐसा करोगे तो आपके हाथ में सेक्शन 41 4A के हिसाब से Deemed Income लग जाएंगे, ठीक है। Deemed Income के हिसाब से आपको उसको टैक्स करना होगा। नेक्स्ट नेक्स्ट नेक्स्ट, यहां पर कुछ छोटे मोटे मिसलेनियस डिडक्शन है। 35 CCA, अगर कोई इंस्टीट्यूशन या एसोसिएशन को आप कुछ पेमेंट करते हो फॉर रूरल डेवलपमेंट, अच्छा काम है ये, भलाई का काम है, समाज सेवा है, तो उसका आपको डिडक्शन मिलेगा। सेक्शन 35 डीडी बोलता है कि सिर्फ इंडियन कंपनी के लिए अवेलेबल है, अगर अमेलगमेशन और डीमर्जर से रिलेटेड कोई खर्चा है तो सिर्फ इंडियन कंपनी को मिलेगा, वो भी 5 इंस्टॉलमेंट में मिलेगा, एक झटके में भी नहीं मिलने वाला है, 5 सालों में 1/5 1/5 1/5 मिलेगा। नेक्स्ट वीआरएस का खर्चा 35 डीडीए में एक झटके में नहीं मिलेगा, 5 इंस्टॉलमेंट में मिलेगा, आपको देखना पड़ेगा कि उसको 5 साल में अमोर्टाइज करना पड़ेगा। इसके पहले क्या क्या अमोर्टाइज करते थे हम 5 साल में? फैमिली प्लानिंग का खर्चा करते थे, कैपिटल वाला, प्रिलिमिनरी एक्सपेंस करते थे, और अभी अभी अमेलगमेशन और डीमर्जर के बारे में मैंने आपको बताया। 35 ट्रिपल सी, एग्रीकल्चर एक्सटेंशन से रिलेटेड कोई खर्चा करते हो, एग्रीकल्चर के लिए फार्मरों की मदद करते हो, किसानों की मदद करते हो, उसके लिए कोई खर्चा कर रहे हो तो उसका डिडक्शन आपको यहां पर मिल जाएगा। लास्ट बट not least, सिर्फ कंपनी के लिए अवेलेबल है लास्ट वाला, कि अगर कोई एम्प्लॉय ट्रेनिंग के ऊपर खर्चा करते हो, स्किल डेवलपमेंट मतलब एम्प्लॉय ट्रेनिंग, तो उसका डिडक्शन आपको यहां मिलेगा। लैंड और बिल्डिंग का डिडक्शन आपको यहां नहीं मिलने वाला है। और एक आखिरी सेक्शन है, not very important for exam, अगर सेंट्रल गवर्नमेंट के साथ आपका कोई अग्रीमेंट है for what, for prospecting, extraction और प्रोडक्शन ऑफ मिनरल ऑयल, किसके साथ अग्रीमेंट होना चाहिए? सेंट्रल गवर्नमेंट के साथ, तो आपको इस सेक्शन के हिसाब से उसका डिडक्शन मिलेगा। इस सेक्शन में बोला है कि आपका जो भी कैलकुलेशन होगा, जो भी डिडक्शन, डिसअलाउंस जो भी है, जो भी टैक्स रेट वेट, सब कुछ सेंट्रल गवर्नमेंट एक अग्रीमेंट के थ्रू बताएगी और उस अग्रीमेंट में सब कुछ लिखा होगा कि कौन से डिडक्शन मिलने हैं, कौन से डिडक्शन नहीं मिलने। इसलिए इनकम टैक्स लॉ का इतना ज्यादा रोल इस पर्टिकुलर प्रोविजन के ऊपर नहीं है। तो अगर आपका सेंट्रल गवर्नमेंट के साथ अग्रीमेंट है ये सब काम करने के लिए, तो सेंट्रल गवर्नमेंट और आप बैठ के डिसाइड करो, अग्रीमेंट के अंदर लिख लो कि कौन कौन से डिडक्शन लेने, कौन कौन से डिडक्शन नहीं लेने, ठीक है। तो यहां जाके आपके सारे के सारे सेक्टर वाइज डिडक्शन खत्म हो जाते हैं। अब हम लोग शुरू करेंगे अपना General Deduction. उससे पहले एक छोटी सी बात बोल देना चाहता हूं, General Deduction तो 37(1 के अंदर एक्सपेंसेस के लिए, उससे पहले एक बात करना पड़ेगा लॉसेस के लिए। अगर आपके बिजनेस में कोई ट्रेडिंग लॉसेस होते हैं, कौन से losses? Trading losses which are incidental to business, उसका आपको डिडक्शन मिलेगा। कैपिटल लॉस होता है तो उसका डिडक्शन नहीं मिलेगा, लेकिन ट्रेडिंग लॉस होगा तो मिलेगा। Loss of stock by fire, loss of stock by theft, etcetera etcetera, ऐसे डिडक्शन आप बिजनेस में ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। अब आते हैं हम लोग General Deduction में। General Deduction सिर्फ एक्सपेंसेस के लिए, जिसमें आपको चार कंडीशन फुलफिल करना है, तीन नेगेटिव कंडीशन, एक पॉजिटिव कंडीशन। आपका खर्चा थर्टी टू थर्टी सिक्स में नहीं होना चाहिए, आपका खर्चा पर्सनल नहीं होना चाहिए, आपका खर्चा कैपिटल नहीं होना चाहिए, और आपका खर्चा you should incur wholly and exclusively for the purpose of business and profession, तो ये आपको डिडक्शन मिलेगा, अदरवाइज आपको डिडक्शन नहीं मिलेगा, नहीं मिलेगा, नहीं मिलेगा। अब यहां पर कुछ एक्सप्लेनेशन है, वो एक एक करके मैं बोलूंगा। अगर आप कोई इलीगल खर्चा करते हो तो उसका डिडक्शन आपको नहीं मिलेगा। इलीगल खर्चे का मतलब क्या है? कोई ऐसा खर्चा जिससे कोई कानून तोड़ते हो और which is prohibited by law, which is an offence और which is prohibited by law, which law, Indian law या फॉरेन लॉ, किसी भी किस्म का कानून को तोड़ते हो, उसके उससे रिलेटेड कोई खर्चा करते हो तो आपको उसका डिडक्शन नहीं मिलेगा, ठीक है। ये सबसे पहला पॉइंट है यहां पर। दूसरा पॉइंट, अगर ये दूसरा वाला पॉइंट आ गया कि फार्मा कंपनी अपने डॉक्टरों को जो फी भी देती है, फार्मा कंपनी जो डॉक्टरों को फ्री भी देती है, डॉक्टरों को बोलती है कि हमारा मेडिसिन बेचो, आप हमारा मेडिसिन बेचोगे तो हम आपको ये फैसिलिटी देंगे, ये आईफोन देंगे, हम आपको ये फॉरेन टूर देंगे, ये हम आपको ये परक्यूसिट देंगे, बेनिफिट देंगे, तो वो गलत है, वो देना अलाउड नहीं है, डॉक्टरों को लेना भी अलाउड नहीं है। देयरफॉर अगर फार्मा कंपनी ऐसा कुछ देती है तो फार्मा कंपनी के हाथ में वो खर्चा क्या हो जाएगा, डिसअलाउ हो जाएगा। थर्ड वन, अगर आप कोई ऑफेंस कंपाउंड करते हो, इंडिया का ऑफेंस कंपाउंड करते हो या फॉरेन का ऑफेंस कंपाउंड करते हो, आपका खर्चा डिसअलाउ हो जाएगा। कंपाउंडिंग एंड ऑफेंस का मतलब क्या होता है, ये लॉ के अंदर आता है, जनरली आपके कॉर्पोरेट लॉ एक्सेट्रा के अंदर भी आता है कि अगर आपने कोई गलती की है, कोई कानून तोड़ा है और उसको भरपाई करने के लिए आपको जेल में जाना पड़ेगा, तो वो जेल से बचने के लिए आपको हैवी फी देनी पड़ती है, उस हैवी फी को बोला जाता है कंपाउंडिंग ऑफ एन ऑफेंस। तो अगर आप ऑफेंस को कंपाउंड करते हो, कोई गलत काम किया है, कानून तोड़ा है, उसके लिए आप जेल जाने से बचने के लिए आप फी दे रहे हो, तो वो जो फी दे रहे हो आप, वो एक कंपाउंडिंग ऑफ ऑफेंस है। फिर वो कानून इंडिया का तोड़ो या फॉरेन का कानून तोड़ो, दोनों केस में आपका खर्चा डिसअलाउ हो जाएगा, ठीक है। उसी तरीके से यहां पर सीबीडीटी ने भी बोला है कि भाई अगर डॉक्टर को कोई फ्री भी दोगे तो वो फ्री भी का हम डिडक्शन आपको नहीं देंगे, नहीं देंगे, नहीं देंगे, डॉक्टरों के हाथ में भी वो फ्री भी क्या कर देंगे, टैक्स करवा देंगे। उसी तरीके से यहां पर हिमाचल प्रदेश हाईकोर्ट ने बहुत ही ज्यादा क्या बोला है, बहुत ही ज्यादा अपना ये एक, अ, डिप्लोमेटिक व्यू लिया है, बोला केस टू केस बेसिस पर असेसिंग ऑफिसर को देखना पड़ेगा कि क्या हो रहा है एग्जैक्टली, और फिर देखना पड़ेगा क्या रेगुलेशंस का वायलेशन हो रहा है। अगर वायलेशन हो रहा है तो खर्चे को डिसअलाउ करो, अदरवाइज मत करो। उसी तरीके से यहां पर एक, अ, पंजाब एंड हरियाणा हाईकोर्ट का जजमेंट है जिसमें यह बोला गया है कि अगर, अ, कोई लेबोरेटरी है, कोई मतलब डायग्नोस्टिक है, डायग्नोस्टिक सेंटर है, वो ज-, जहां पर एक्सरे वेक्सरे सोनोग्राफी ये सब होती है, वो अगर डॉक्टर लोग को कुछ कमीशन देता है और बोलता है कि आप मेरी डायग्नोस्टिक सेंटर का रेफरेंस देना अपने पेशेंट लोग को, वो भी गलत है, बैड इन लॉ है, तो उसका भी खर्चा आपको कमीशन के तौर पे अगर डॉक्टर को दे दो कुछ, तो वो खर्चा भी क्या हो जाएगा, डिसअलाउ हो जाएगा under the income tax law. Be very careful, ठीक है। उसके बाद आते हैं हम लोग सीएसआर का खर्चा, कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी का खर्चा इनकम टैक्स में डिसअलाउड है 37(1 में। हाँ, लेकिन अगर किसी और सेक्शन में कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी का खर्चा अलाउड है तो वो अलाउड रहेगा। जैसे मिसाल के तौर पर Swachh Bharat Abhiyan, clean Ganga programme, PM care fund, ये सब भी सीएसआर का पार्ट है और ये सब एटीजी में अलाउड है, तो गवर्नमेंट उसको डिसअलाउ नहीं करेगी। गवर्नमेंट सिर्फ वही कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी डिसअलाउ करेगी जो 37(1 में आके आप क्लेम कर रहे हो। मिसाल के तौर पर 35(1)(2, 35(1)(3 में साइंटिफिक रिसर्च या स्टैटिस्टिकल रिसर्च या सोशल साइंस वाले को डोनेशन देना भी सीएसआर है, तो वो गवर्नमेंट डिसअलाउ नहीं कर रही है। अगर आप 37(1 में आके डिसअलाउंस, अ, डिडक्शन मांगते हो कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के खर्चे की, तो वो 37(1 में डिसअलाउ करेंगे, दूसरे किसी सेक्शन में अगर अलाउड है तो वो अलाउड रहेगा, ठीक है। सर पेनाल्टीज के बारे में आपका क्या कहना है? देखो पेनाल्टीज दो किस्म की होती है, एक पीनल होती है, एक कॉम्पेंसेटरी होती है। अगर कॉम्पेंसेटरी पेनाल्टी ना तो वो अलाउड है इनकम टैक्स लॉ में, वो कोई कानून तोड़ने के लिए नहीं, वो दो लोगों के बीच में कॉन्ट्रैक्ट के तौर पर होता है। कुछ अगर मैंने माल सप्लाई करने में डिले कर दिया, बैच कंप्लीट करने में डिले कर दिया, तो मैं आपको कॉम्पेंसेशन दे रहा हूं, वो एक कॉम्पेंसेटरी पेनाल्टी है, वो इनकम टैक्स में अलाउड है। पीनल पेनाल्टी, जीएसटी तोड़ दिया, इनकम टैक्स लॉ तोड़ दिया, दोनों में चोरी कर रहे हो, जीएसटी में चोरी कर रहे हो, इनकम टैक्स में चोरी कर रहे हो, आ, कानून तोड़ रहे हो, या तो आप ट्रैफिक रूल्स का वायलेशन कर रहे हो, उसमें पेनाल्टी दे रहे हो, वो पीनल पेनाल्टी कानून तोड़ने के लिए, वो डिसअलाउड है, डिसअलाउड है, डिसअलाउड है। अब कुछ और बातें करना है, इनकम टैक्स की पेनाल्टी भी डिसअलाउड है, इनकम टैक्स का इंटरेस्ट भी डिसअलाउड है, दोनों डिसअलाउड है। जीएसटी की इंटरेस्ट अलाउड है, be very careful, income tax का दोनों डिसअलाउड है, जीएसटी का इंटरेस्ट अलाउड है लेकिन पेनाल्टी डिसअलाउड है, डिसअलाउड है, डिसअलाउड है, ठीक है। Next next next, secret commission allowed है। सीक्रेट कमीशन भी एक किस्म का ब्राइब होता है, तो ब्राइब किसी भी किस्म का ब्राइब देना is against public policy, therefore it is not allowed, not allowed, not allowed, it is as simple as that. Sir keyman insurance policy का प्रीमियम दोगे तो क्या डिडक्शन मिलेगा? मिलेगा ना। सर पार्टनरशिप फर्म अपने पार्टनर के लिए देगा तो मिलेगा कि नहीं मिलेगा? हाँ वो भी मिलेगा अगर पार्टनर बिजनेस के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है तो, अदरवाइज नहीं मिलेगा। लॉ ने साफ साफ बोला है अगर पार्टनर का एग्जिस्टेंस बहुत जरूरी है, पार्टनर नहीं होगा तो फर्म डिसरप्ट हो जाएगा, तब जाकर मिलेगा। अगर पार्टनर नल्ला है, फालतू पार्टनर है, कुछ काम का नहीं है पार्टनर, ठीक है, तो फिर उसका डिडक्शन आपको नहीं मिलने वाला, नहीं मिलने वाला, नहीं मिलने वाला, ठीक है। सर एक डॉक्टर था, डॉक्टर टी ए कुरैशी सर, वो ड्रग्स वक्त बेचता था, गवर्नमेंट ने पकड़ लिया उसको, उसके बाद उसके ड्रग्स को सबको कॉन्फिस्केट करके जब्त करके लेकर चले गए, उसका लॉस हो गया सर ड्रग्स का, तो क्या उसको ड्रग्स का लॉस हो गया तो वो loss of stock in trade की तरह डिडक्शन ले सकता है? ले सकता है, ले सकता है, ले सकता है। सर ये तो गलत बात है ना, गलत बात नहीं है। एक्सप्लेनेशन टू 37(1 सिर्फ एक्सपेंस की बात करता है, लॉस की बात नहीं करता। ये साफ साफ दिमाग में रखना। ये जो सेक्शन है ना, ये जो एक्सप्लेनेशन है ना यहां पर दिया है, ये सिर्फ एक्सपेंस की बात करता है, लॉस की बात नहीं करता है। तो अगर लॉस होता है कुछ डॉक्टर को, किसके वजह से? कॉन्फिस्केशन की वजह से, उसका ड्रग्स वक्त पकड़ लिया, लॉस हो गया, तो वो लॉस का डिडक्शन उसको मिलेगा, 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 कोई चिंता वाली बात नहीं है, ठीक है। 37(1 उसको नहीं रोकता है। Next sir, advertisement in a brochure of a political party not allowed, not allowed, not allowed, लेकिन इसका आप क्या कर सकते हो, एटीजीजीबी और एटीजीजी से में जाकर चैप्टर 6 में डिडक्शन क्लेम कर सकते हो एज अ डोनेशन, ठीक है। इंस्टीट्यूट ने ये ट्रीटमेंट दिया है हमेशा। Sir build operate and transfer project के बारे में आपका क्या कहना है? देखो बिल्ड ऑपरेट और ट्रांसफर प्रोजेक्ट में क्या होता है, मैं एक बिजनेसमैन हूं, सामने गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट मुझे जमीन देती है, जमीन देती है, जमीन का पोजीशन बोलती है इस पे हाईवे बनाओ, रोड बनाओ, ब्रिज बनाओ एक्सेट्रा, और इसको चलाओ। तो पहले बिल्ड करना है, फिर ऑपरेट करना है और फिर बाद में वापस से गवर्नमेंट को 15-20 साल बाद वापस दे देना है। तो जो भी मेरा खर्चा हुआ है उसका क्या होगा, तो वो खर्चा आप over the life of the project क्या कर सकते हो, जितने साल गवर्नमेंट ने आपको चलाने दिया है उतने सालों में उस खर्चे को अपोर्शन करके आप उसका डिडक्शन ले सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट, कुछ हाई कोर्ट और जो सुप्रीम कोर्ट के Case Laws हैं एक एक करके मैं सब एड्रेस करता हूं। सबसे पहला यहां पर केरला रोड लाइंस का केस लॉ है। इसमें क्या होता पता है, इसमें मैंने एक बिल्डिंग खरीदा, बिल्डिंग खरीदने के बाद पहले बिल्डिंग खरीदा, बिल्डिंग खरीदने के बाद मैंने बिल्डिंग को डेमोलिश किया, डेमोलिश करने के बाद उसमें से स्क्रैप आया तो स्क्रैप बेचा, स्क्रैप बेचकर जो भी पैसा आया वो मैंने पीजीबीपी इनकम के तौर पर दिखा दिया। मैंने बोला उस पर पीजीबीपी इनकम के तौर पर मैं टैक्स भरना चाहता हूं, मैंने पीजीबीपी इनकम में दिखा दिया। अब मुझे सामने वाले को पैसा भी तो देना है, तो सामने बिल्डिंग खरीदा तो पैसा देना पड़ेगा, तो बिल्डिंग खरीद के पैसा देने में मुझसे थोड़ी डिले हो गई, थोड़ा लेट हो गया, तो मुझे इंटरेस्ट देना पड़ा। तो क्या वो इंटरेस्ट का खर्चा, क्या मैं ये पीजीबीपी इनकम जो स्क्रैप से आई क्या उससे नॉक ऑफ कर सकता हूं? सुप्रीम कोर्ट ने बोला हां कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो ये इंटरेस्ट भी बिल्डिंग के लिए है और स्क्रैप भी बिल्डिंग से आया, दोनों का एक दूसरे से रिलेशन है, आप उसको नॉक ऑफ कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। नेक्स्ट, क्या मैं अपनी हार्ट सर्जरी, मैं एक प्रोफेशनल लॉयर हूं, क्या मैं अपनी हार्ट सर्जरी कराऊंगा तो क्या मैं उसका डिडक्शन ले सकता हूं? नहीं ले सकते हो। सेक्शन 31 में भी नहीं ले सकते हो, 37 1 में भी नहीं ले सकते हो। असल से आर्ग्यूमेंट कर रहा था मेरा हार्ट एक प्लांट है, क्लास में मैंने पूरा डिटेल में बोला था आपको, my heart is my plant, therefore please allow me the deduction of repairs to my plant, repairs to my heart. Court ने बोला नहीं मिलेगा, दिल्ली हाई कोर्ट ने बोला निकलो यहां से, कुछ नहीं मिलेगा, ठीक है। नेक्स्ट वन, मिलेनिया डेवलपर्स में क्या हुआ था, एक असेसी था, उसको गवर्नमेंट ने बोला था, कर्नाटक की गवर्नमेंट, कर्नाटक की म्युनिसिपल अथॉरिटी ने बोला था 5 फ्लोर 6 फ्लोर की बिल्डिंग बनाओ, उसने बना दिया 10 फ्लोर की बिल्डिंग। अब एक्स्ट्रा फ्लोर बना दिया तो उसको क्या पे करना पड़ा, कंपाउंडिंग फी। तो क्या वो कंपाउंडिंग फी का उसको डिडक्शन मिलेगा? नहीं मिलेगा, वो एक पेनाल्टी है, कानून तोड़ने के लिए पेनाल्टी जो दोगे उसका डिडक्शन आपको नहीं मिलता है, ठीक है। नेक्स्ट वाला, कुछ गुंडे लोग आपको परेशान कर रहे, कुछ गुंडे परेशान कर रहे, तो गुंडों को आपने ब्राइब दे दिया और पुलिस को भी आपने रिश्वत दे दी कि हम मुझे उस गुंडे से बचाओ, तो क्या उसका डिडक्शन आपको मिलेगा? नहीं मिलेगा। It is bad in law, bad in law, bad in law, नहीं मिल सकता है, ठीक है। नेक्स्ट, आपकी एक दुकान है, एक शॉप है, उसके बाहर आप बोर्ड लगाते हो, glow sign board, Aarish Khan classes, तो वो ग्लो साइन बोर्ड का जो खर्चा है वो क्या माना जाएगा, कैपिटल एक्सपेंडिचर या रेवेन्यू एक्सपेंडिचर? तो कोर्ट ने बोला ये रेवेन्यू एक्सपेंडिचर माना जाएगा। रीजन, क्योंकि ये वेदर के साथ खराब हो जाता है, बहुत जल्दी जल्दी इसका फ्रीक्वेंट रिप्लेसमेंट की जरूरत पड़ती है, इसकी बहुत शॉर्ट लाइफ है और इससे कोई एसेट एग्जिस्टेंस में नहीं आ रहा है, इसके लिए इसका खर्चा क्या मानो, रेवेन्यू एक्सपेंस मान के इसको डिडक्शन दे दो, ठीक है। नेक्स्ट, मैंने पब्लिक इशू के लिए पब्लिक से पैसा लिया या शेयर एप्लीकेशन मनी का पैसा लिया, वो पैसा मैंने बैंक में रखा, उससे मैंने इंटरेस्ट कमाया, तो वो इंटरेस्ट क्या इनकम फ्रॉम अदर सोर्स माना जाएगा? कोर्ट ने बोला नहीं, वो इनकम फ्रॉम अदर सोर्स नहीं माना जाएगा, वो इंटरेस्ट को आपको अपने शेयर इशू एक्सपेंस से नॉक ऑफ करना पड़ेगा, चेक कर लो। उसको आप इंडिपेंडेंट इनकम, इनकम इंटरेस्ट इनकम मत मानो, बल्कि वो इंटरेस्ट को आप आईएफओ से क्या करो, आईएफओ की इनकम को, वो, वो इंटरेस्ट इनकम को जो आपको शेयर एप्लीकेशन मनी बैंक में रख के इंटरेस्ट आया, उसको आपको पब्लिक इशू एक्सपेंस से नॉक ऑफ करके उसको सेट ऑफ करके दिखाना पड़ेगा, चेक कर लो यहां पर। नेक्स्ट वाला, मैंने एक थिएटर वेटर कुछ खोलना था, मैं पीवीआर शो, मैं पीवीआर थिएटर हूं, प्रिया विलेज रोड शो, मैंने कोई थिएटर वेटर खोलना था, उसके लिए मैंने कोई फिजिबिलिटी स्टडी वडी की एक्सेट्रा, तो फिजिबिलिटी स्टडी की, उसके बाद मुझे लगा कि ये प्रोजेक्ट इतना अच्छा नहीं है तो मैंने उसको ड्रॉप कर दिया, तो उस पर जो भी खर्चा हुआ तो क्या उसका मुझे डिडक्शन मिलेगा? हाँ मिलेगा, कोई दिक्कत नहीं है, उसका आपको रेवेन्यू एक्सपेंडिचर के तौर पर डिडक्शन मिल जाएगा, क्योंकि आपका प्रोजेक्ट अबेंडन हो गया है, कोई असेट क्रिएट नहीं हुआ है। अगर कोई असेट क्रिएट होता तो हम सारे खर्चे क्या करते थे, असेट को कैपिटलाइज। अब यहां पर कोई असेट क्रिएट नहीं हुआ तो सारे के सारे खर्चे आप पीएनएल के अंदर ले सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। Last but not least, national cooperative development corporation का केस लॉ है, जिसमें यह बोला गया है कि जब मैं कोई खर्चा करता हूं तो क्या डिडक्शन लेते समय मुझे ये देखना है कि सोर्स ऑफ इनकम क्या है, source of income taxable income है या सोर्स ऑफ इनकम, जहां से खर्चा करने के लिए पैसा आया वो टैक्सेबल इनकम है या एग्जेम्प्ट इनकम है। तो कोर्ट ने बोला वो सब चेक करने की जरूरत नहीं है। 37(1 के अंदर source of income is no more relevant, पहले हुआ करता था, अब रेलेवेंट नहीं है सोर्स ऑफ इनकम डिटरमाइन करना, सिर्फ वो चार कंडीशन जो शुरुआत में बोले वो देखना, और लीगल होना चाहिए, इलीगल नहीं होना चाहिए, दैट्स इट। इसके अलावा और भी कुछ खर्चे मैंने डाले जो आपको एग्जाम में काम आ सकते हैं। डिविडेंड का डिडक्शन आपको नहीं मिलेगा, income tax, wealth tax, surcharge, cess, इनका डिडक्शन नहीं मिलेगा, provision for loss of subsidiary का नहीं मिलेगा क्योंकि ये कैपिटल है, डेफर्ड टैक्स का नहीं मिलेगा क्योंकि ये पर्सनल है, provision for diminution in the value of asset नहीं मिलेगा क्योंकि ये भी कैपिटल है, प्रोविजन फॉर अनअसर्टेन लायबिलिटी नहीं मिलेगा क्योंकि ये फाइनल नहीं है, अनअसर्टेन है। उसके बाद प्रायर पेड एक्सपेंसेस का डिडक्शन बाय डिफॉल्ट तो नहीं मिलता है, लेकिन अगर प्रायर पेड एक्सपेंस के बारे में पता ही इस साल चला है, पता इस साल चला है, क्रिस्टलाइज इस साल हुआ है, तो आपको प्रायर पेड एक्सपेंस का डिडक्शन भी मिल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। अगर डायरेक्टर को सैलरी दे रहे हो मिल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, ज्यादा मत देना, एक्सेस मत देना, एक्सेस दोगे तो डिसअलाउ हो जाएगा 48(2 के अंदर, और अगर कंपनीज एक्ट की लिमिट से ज्यादा दोगे तो भी 48(2 के अंदर क्या हो जाएगा, डिसअलाउ हो जाएगा, ठीक है। रिट्रेंचमेंट कॉम्पेंसेशन का क्या होगा सर? रिट्रेंचमेंट मतलब एम्प्लॉय को निकाल रहे हो उसका कॉम्पेंसेशन दे रहे हो। अगर पूरा बिजनेस बंद कर दिया तो कैपिटल एक्सपेंडिचर माना जाएगा, नहीं मिलेगा, और पार्ट ऑफ द बिजनेस बंद किया और रिट्रेंच कर रहे हो तो उसका डिडक्शन आपको मिल जाएगा रेवेन्यू एक्सपेंस के तौर पे। यहां जाकर हमारे सारे डिडक्शंस खत्म हो गए, चेक कर लो 30 से लेकर 37 तक, ठीक है। Comprehensively we have tried to revise each and every point minutely, एक भी पॉइंट मैंने छोड़ने की कोशिश नहीं की है जो मैंने क्लास में आपके साथ कवर किया था। तो आफ्टर डिडक्शन चलिए आगे बढ़ते हैं टुवर्ड्स डिसअलाउंसेस। अब दो किस्म के डिसअलाउंसेस हैं यहाँ पर, एक सेक्शन 40 कैपिटल है, एक सेक्शन 40 स्मॉल है। कैपिटल ए और स्मॉल ए में क्या फर्क है? यहाँ पर सब जो चोर लोग हैं उन लोगों के लिए डिसअलाउंस है और यहाँ पर सारे टैक्सेस से रिलेटेड डिसअलाउंसेस है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग सेक्शन 40 कैपिटल ए वाले डिसअलाउंसेस पढ़ेंगे। सबसे पहला यहाँ पर है, अगर कुछ स्पेसिफाइड पर्सन को आप एक्सेस पेमेंट करते हो in relation to an expenditure, कोई खर्चा करते हो उससे रिलेटेड कुछ स्पेसिफाइड पर्सन को ज्यादा पेमेंट करते हो तो यहाँ पर एक्सेस डिसअलाउ हो जाएगा। पूरा डिसअलाउ नहीं होता है, सिर्फ एक्सेस डिसअलाउ होता है, ठीक है। अगर 1 लाख के बदले आप, अ, 1.5 लाख दे रहे हो तो एक्सेस कितना हो गया, 50,000, 50,000 डिसअलाउ हो जाएगा, ठीक है। अब यहां पर आपका एक्सेस किस किस को देना अलाउड नहीं है, स्पेसिफाइड पर्सन को। स्पेसिफाइड पर्सन का मतलब क्या होता है, वो 48(2 में डिफाइंड है। In case of individual, spouse, brother, sister, lineal ascendant, lineal descendant, मतलब जो तुम्हारे ऊपर तुम्हारे नीचे, तुम्हारे ऊपर तुम्हारे माँ बाप, दादा दादी, तुम्हारे नीचे तुम्हारे बच्चे, पोता पोती, ग्रैंडसन, ग्रैंड डॉटर एक्सेट्रा, ठीक है।
एचयूएफ के केस में एचयूएफ का मेंबर, मैं एचयूएफ हूं तो मेरा मेंबर मेरा रिलेटिव है और उसके रिलेटिव भी मेरे रिलेटिव है, ठीक है। मान लो मैं एचयूएफ हूं तो मेरा मेंबर कौन है, करता है, करता और एचयूएफ रिलेटेड पार्टी है, तो कर्ता की वाइफ भी एचयूएफ की रिलेटेड पार्टी, कर्ता का, कर्ता का बेटा भी, कर्ता का भाई भी एक्सेट्रा, कर्ता की बहन भी, वो सब एचयूएफ के क्या माने जाएंगे, रिलेटिव माने जाएंगे, ठीक है। सिमिलरली फर्म और एलएलपी के लिए भी वही है, पार्टनर रिलेटिव है और पार्टनर के रिलेटिव्स भी फर्म और एलएलपी के रिलेटिव। कंपनी के लिए भी वही है, एओपी बीओआई के लिए भी वही है, सिर्फ यहां पर पार्टनर के बदले डायरेक्टर और मेंबर से हमने वर्ड्स रिप्लेस कर दिया है। उसके बाद कोई भी एंटिटी अगर जिसमें आपका सब्सटैंशियल इंटरेस्ट है, मतलब 20% या उससे ज्यादा स्टेक है at any time during the previous year, तो आप दोनों क्या माने जाएंगे, आप दोनों माने जाएंगे स्पेसिफाइड पर्सन। और होल्डिंग सब्सिडरी तो हमेशा से स्पेसिफाइड पर्सन माने ही जाते हैं। एक चीज आप दिमाग में रखना, ये सेक्शन है ना सिर्फ और सिर्फ एक्सपेंडिचर के लिए एप्लीकेबल है जब आप पेमेंट करते हो। जब आप अपने स्पेसिफाइड पर्सन को ज्यादा पे करोगे in relation to an expenditure तो ये सेक्शन एप्लीकेबल है। अगर आप अपने स्पेसिफाइड पर्सन को ज्यादा पेमेंट नहीं कर रहे हो बल्कि आप उनको सस्ते में सामान बेच रहे हो, मान लो 2 लाख का सामान आप 1.5 लाख में बेच रहे हो, तो वो आप सेल आ जाएगा, तब एक्सपेंडिचर की बात नहीं आएगी और तब पेमेंट की बात नहीं आएगी, रिसीट की बात आएगी। तो सेक्शन 40A2 applicable नहीं है। ICAI ने अपने कुछ सोल्यूशंस के अंदर उसको भी डिसअलाउ कर दिया है जो गलत है, जो नहीं करना चाहिए। Section 40A2 is only for expenditure, it is not for incomes, be very careful. Now आते हैं हम लोग अपने इंपॉर्टेंट सेक्शन की तरफ। 40A3 क्या बोलता है, अगर एक दिन में एक बंदे को अगर आप 10,000 से ज्यादा पेमेंट करते हो तो आपको 4 मोड से पेमेंट करना है, नहीं तो खर्चा डिसअलाउ हो जाएगा। यहां पर एक्सेस डिसअलाउ नहीं होता है, पूरा डिसअलाउ हो जाता है, ठीक है, बी वेरी केयरफुल। एक दिन में एक बंदे को 4 मोड से पेमेंट करना पड़ेगा अगर 10,000 से ज्यादा करते हो। 4 मोड कौन से? Account payee cheque. Account payee cheque मतलब एक चेक होता है जिसमें क्रॉस करके उधर अकाउंट पे ही लिखना जरूरी है। सर बैरर चेक चलेगा? बैरर चेक तो बिल्कुल नहीं चलेगा, पहले ही फाड़ के फेंक दो। और सर क्रॉस चेक चलेगा? सिर्फ क्रॉस करोगे वो भी नहीं चलेगा। अकाउंट पे ही चेक होना चाहिए, अकाउंट पे ही चेक, उधर क्रॉस करके लिखा होना चाहिए अकाउंट पे ही चेक। तो बैरर चेक नहीं चलेगा, क्रॉस चेक भी नहीं चलेगा, अकाउंट पे ही चेक होना चाहिए। Account payee cheque, account payee draft, ECS या such other electronic mode. Such other electronic mode में 8 अलग अलग मोड गवर्नमेंट ने प्रिस्क्राइब करके रखे। Credit card, debit card, net banking, IMPS, UPI, RTGS, NEFT और भीम, ये सब मोड्स गवर्नमेंट ने प्रिस्क्राइब करके रखे, ठीक है। तो ये सब मोड से अगर आप पेमेंट करोगे तो चलेगा। 10,000 के अंदर कुछ भी करो, 10,000 से ज्यादा अगर एक दिन में एक बंदे को दे तो आपको केयरफुल रहना है। <clears throat> उसमें भी अगर ट्रांसपोर्टर को पेमेंट कर रहे हो तो 35,000 रुपए तक की लिमिट है, ठीक है, बी वेरी केयरफुल। ना यहां पर 48(3A उसी का कंटिन्यूएशन है 48(3 का, जहां पर अक्रूअल एक ईयर में हो रहा है और पेमेंट अगले साल में हो रहा है। पहले साल में आपने अक्रूअल की एंट्री मारी, सैलरी टू आउटस्टैंडिंग सैलरी, अगले साल में आपने 80,000 रुपया कैश में पे कर दिया एक दिन में एक बंदे को, गलत है। अगले साल की Deemed Income में वो ऐड कर दिया जाएगा, वो अगले साल की पीजीबीपी इनकम में ऐड कर दिया जाएगा अगर अगले साल गलती करते हो। पहले साल तो आप Deduction ले लोगे आसानी से अक्रूअल बेसिस पर, अगले साल गलती करोगे तो अगले साल की इनकम में ऐड हो जाएगा, और क्या सिंपल है, ठीक है। कैपिटल एक्सपेंडिचर भी आपको एक दिन में एक बंदे को 10,000 से ज्यादा नहीं देना है। याद करो हमने पहले ही DEPRECIATION के अंदर पढ़ लिया था और 35 एडी के अंदर भी पढ़ लिया था कि आपका खर्चा डिसअलाउ हो जाएगा, डिसअलाउ हो जाएगा, डिसअलाउ हो जाएगा अगर कैपिटल एक्सपेंडिचर एक दिन में एक बंदे को 10,000 से ज्यादा पेमेंट करते हो तो, ठीक है। अब कुछ एक्सेप्शनल केसेस है जो गवर्नमेंट ने डाले हैं, जिसमें आप जितना कैश पेमेंट करना है करो, कोई दिक्कत नहीं है। एक दिन में दस हजार से ज्यादा दो, दस लाख से ज्यादा दो, एक करोड़ से ज्यादा दो, कोई दिक्कत नहीं। अब एक्सेप्शन रूल सिक्सटी डी में दिए गए हैं। सबसे पहले आरबीआई को दो, कोई दिक्कत नहीं है, एलआईसी को, बैंक को, गवर्नमेंट को, ठीक है। उसके बाद बुक एंट्री से दो, कोई दिक्कत नहीं है। बुक एंट्री का मतलब क्या होता है, मैंने आपको पचास हजार रुपया देना है, तुमने मुझे साठ हजार रुपया देना है, तो हमने आपस में बुक्स ऑफ अकाउंट्स में सेट ऑफ कर लिया, उसको बोलते हैं बुक एंट्री। वैसे पे करोगे तो चलेगा। उसके बाद अगर आप एग्रीकल्चर प्रोडक्ट खरीद रहे हो, फॉरेस्ट प्रोडक्ट खरीद रहे हो, पोल्ट्री प्रोडक्ट खरीद रहे हो, डेयरी प्रोडक्ट खरीद रहे हो, फिश प्रोडक्ट खरीद रहे हो, लाइव स्टॉक खरीद रहे हो, किससे खरीद रहे हो? इन सबके प्रोड्यूसर से खरीद रहे हो। आप बिग बाजार या सुपर मार्केट से जाकर नहीं खरीद रहे हो, इन सबके इन सबके प्रोड्यूसर से खरीद रहे हो, तो आपको यहां पर क्या मिलेगा, आपको यहां पर रिलैक्सेशन मिलेगा, आप कैश में पेमेंट कर सकते हो, ठीक है। रिटायरमेंट बेनिफिट का पेमेंट आप कैश में कर सकते हो, लेकिन यहां पर लिमिट डाल के रखिए सिर्फ फिफ्टी थाउजेंड। पीएफ का पेमेंट कर रहे हो, रिट्रेंचमेंट कॉम्पेंसेशन का पेमेंट कर रहे हो, वीआरएस का पेमेंट कर रहे हो, ग्रेचुइटी का पेमेंट कर रहे हो, लीव सैलरी का पेमेंट कर रहे हो, तो यहां पर आप पचास हजार रुपए तक कैश में पे कर सकते हो। उससे ज्यादा कैश में पे करोगे तो नहीं काम आएगा, आपका खर्चा डिसअलाउ हो जाएगा। ये मार्क करो, ये इंस्टीट्यूट कभी कभी पूछता है। नेक्स्ट, अगर आप एक एम्प्लॉय को सैलरी दे रहे हो, कैसे एम्प्लॉय को, जो आपके शहर से बाहर जा रहा है पंद्रह दिन या उससे ज्यादा, या शिप पे जा रहा है पंद्रह दिन या उससे ज्यादा, और वो जहां जा रहा है वहां उसका बैंक अकाउंट नहीं है और उसका आप टीडीएस बराबर से काट रहे हो, अगर आप ये सारे कंडीशन फुलफिल कर लेते हो तो आप उसको कैश में पेमेंट कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। एम्प्लॉय बाहर जा रहा है, पंद्रह दिन या उससे ज्यादा जा रहा है, शिप पे जा रहा है, आप बिजनेस के लिए जा रहा है, ऑब्वियसली आपके ऑफिस काम से जा रहा है, वो जहां जा रहा है उसका बैंक अकाउंट नहीं है, उसका टीडीएस काट रहे हो, तो आप उसको कैश में पेमेंट कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। आप एक ऐसे बंदे को पेमेंट कर रहे हो जिसके पूरे गांव या शहर में बैंकिंग फैसिलिटी अवेलेबल ही नहीं है, तो आप कैश में पेमेंट कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। आप किसी एजेंट को पेमेंट कर रहे हो, कंसाइनमेंट एजेंट को पेमेंट कर रहे हो, आपके बिहाफ पे वो सामान खरीदता बेचता एक्सेट्रा, तो उसको आप कैश में पेमेंट कर रहे हो, चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। एक ऑथराइज डीलर किसी को भी कैश में पेमेंट कर सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। एक मनी चेंजर है, ठीक है, उसके पास आप डॉलर लेकर जा रहे हो तो वो रुपीस आपको कैश में ही देगा ना, वो थोड़ी बैंक अकाउंट में डालते बैठेगा। या आप, आप उसके सामने रुपीस लेके जा रहे हो तो वो डॉलर आपको कैश में ही देगा ना, थोड़ी बैंक अकाउंट में डालते बैठेगा, तो वो आपको कैश में पेमेंट कर सकता है, ठीक है। लास्ट बट not least, किसी गरीब कॉटेज इंडस्ट्री से आप कुछ सामान खरीद रहे हो जिसने कुछ मैन्युफैक्चर किया प्रोडक्ट, कैसे मैन्युफैक्चर किया, बहुत गरीब है बेचारा, without the aid of power, उसके पास बिजली भी नहीं है, बिना बिजली के मैन्युफैक्चर करता है, तो ऐसे कॉटेज इंडस्ट्री से अगर आप कुछ खरीदते हो तो आप कैश में खरीद सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लास्ट बट not least, यहां पर जरा ध्यान से सुनना मेरी बात, अगर आप कोई मरीन प्रोडक्ट खरीद रहे हो, ठीक है, यहां पर देखो आपने ऊपर क्या पढ़ा था, फिश प्रोडक्ट खरीदते हो प्रोड्यूसर ऑफ फिश से, तो यहां पर दो सवाल उठे गए कि फिश प्रोडक्ट में क्या क्या आएगा, तो गवर्नमेंट ने यहां पर सीबीडीटी ने क्लैरिफाई किया दो हज़ार आठ में, फिश और fish product would include other marine product also, shrimp आएगा, प्रॉन आएगा, कटल फिश आएगा, स्क्विड आएगा, क्रैब आएगा, लॉबस्टर, ये सब फिश माना जाएगा। प्रोड्यूसर ऑफ फिश किसे माना जाएगा? फिशरमैन को प्रोड्यूसर ऑफ फिश माना जाएगा, जो फिशरमैन होता है, या तो जो हेडमैन ऑफ फिशरमैन होता है, जो सारी मच्छियों को पकड़ने के लिए, मतलब मछुआरों का हेड, हेडमैन, एक हेडमैन होता है जो सारे मछुआरों को लेके जाता है, बोलता है मच्छी पकड़ के लाके मुझे दो, मैं तुमको पैसा दे दूंगा। तो जो मतलब इन शॉर्ट मच्छी पकड़ने से रिलेटेड है उन्हीं को अगर आप पैसा दे रहे हो तो चलेगा। आप सुपरमार्केट से जाकर फिश खरीद रहे हो तो आपको फिर कैश में पेमेंट करना अलाउड नहीं है, आपको ऑनलाइन पेमेंट करना पड़ेगा, बी वेरी केयरफुल, ठीक है। अब अड़तालीस टू और अड़तालीस थ्री का एक छोटा सा इंटरलिंकिंग है जो आपको समझना पड़ेगा। इसमें क्या इंटरलिंकिंग है, बहुत बारीकी से सुनो।
अगर आपने अपने रिलेटेड पार्टी को कैश में पेमेंट कर दिया और ज्यादा भी कर दिया तो क्या होगा? मान लो रिलेटेड पार्टी को साठ हजार देना था, आपने लाख रुपया दे दिया, तो आपने साठ हजार के बदले लाख रुपया दे दिया तो फोर्टी टू अट्रैक्ट हो गया, और कैश में दे दिया तो फोर्टी थ्री अट्रैक्ट हो गया। तो ऐसे केस में पहले आपको फोर्टी टू अप्लाई करना है और पहले एक्सेस पेमेंट को डिसअलाउ करना है चालीस हजार, और फिर बाद में चेक करना है जो बचा हुआ अमाउंट है साठ हजार, अगर वो दस हजार से ज्यादा है तो आपको फोर्टी थ्री अप्लाई करके वो भी डिसअलाउ कर देना है, और अगर बचा हुआ अमाउंट चालीस दस हजार से कम है तो फिर बचा हुआ अमाउंट आपको फोर्टी थ्री में डिसअलाउ नहीं करना है। तो अगर दोनों सेक्शन अट्रैक्ट होते हैं तो पहले फोर्टी टू फिर फोर्टी थ्री में बैलेंस अमाउंट को आपको टेस्ट करना पड़ेगा, वो लिमिट को क्रॉस करता है कि नहीं क्रॉस करता है, चेक कर लो प्लीज। नेक्स्ट वाला प्रोविजन भी बहुत बढ़िया प्रोविजन है, ये भी फोर्टी थ्री से ही लेना देना है इसका। सपोज मैं एक बायर हूं, आप एक सेलर हो, हम दोनों ने कॉन्ट्रैक्ट कर लिया कि मैं आपसे दो लाख रुपए का सामान खरीदूंगा और कॉन्ट्रैक्ट के अंदर मैंने लिखवा दिया कि मैं आपको कैश में ही पेमेंट करूंगा दो महीने बाद, मैं कैश में ही पेमेंट करूंगा दो महीने बाद, और कॉन्ट्रैक्ट में आपने भी लिखवा दिया कि कैश में पेमेंट नहीं किया ना अगर तूने तो तुझे जेल में डलवा दूंगा मैं। अब दो महीने बाद जब पेमेंट करने की बारी आई तो मुझे याद आया कि भाई कैश में कैसे करूं, मेरा खर्चा डिसअलाउ हो जाएगा, तो मैंने अकाउंट पे ही चेक से पेमेंट कर दिया। तो क्या सामने वाला मुझे जेल में डाल सकता है क्योंकि मैंने कॉन्ट्रैक्ट वायलेट किया? And the answer is no, because forty A four याद करो मैंने क्लास में बोला था आपको कि ये प्रोविजन कॉन्ट्रैक्ट लॉ को भी ओवरराइड करता है, और ये प्रोविजन बोलता है कि अगर आप फोर्टी ए थ्री को बचाने के लिए अगर किसी को ऑनलाइन पेमेंट करते हो, अकाउंट पे चेक से पेमेंट करते हो तो चलेगा, सामने वाला आपके ऊपर कोई भी किस्म का केस नहीं कर सकता है जस्ट because कि आपने कोई कॉन्ट्रैक्ट तोड़ दिया। ठीक है, be very careful about it. Next forty eight seven क्या बोलता है, अगर आप कोई ग्रेजुएटी के लिए प्रोविजन करोगे तो प्रोविजन का डिडक्शन आपको नहीं मिलेगा, एक्चुअली के बेसिस पे आप प्रोविजन करते हो उसका डिडक्शन नहीं मिलेगा, लेकिन जब आप पेमेंट करोगे उसका डिडक्शन आपको पेमेंट बेसिस पर मिल जाएगा। ये बहुत फेमस एडजस्टमेंट है, बहुत बार इंस्टीट्यूट पे पूछता है। ठीक है, last but not least capital में सबसे आखिरी डिडक्शन यही है, डिसअलाउंस यही है, अनरिकॉग्नाइज्ड प्रोविडेंट फंड में कोई कंट्रीब्यूशन करोगे तो उसका डिडक्शन आपको नहीं मिलेगा, अगर डिडक्शन चाहिए तो आपको रिकॉग्नाइज्ड प्रोविडेंट फंड में कंट्रीब्यूशन करना पड़ेगा तो डिडक्शन मिलेगा। नेक्स्ट अभी फोर्टी स्मॉल ए की तरफ आते हैं। स्मॉल ए में फोर्टी ए वन और फोर्टी ए वन ए दोनों ऑलमोस्ट सेम है, तो एक बार वन बोल दूंगा तो वन ए भी ऑलमोस्ट हो जाएगा, वन ए का मैं डिफरेंस बता दूंगा क्या क्या है। फोर्टी ए वन के अंदर आप क्या करते हो, किसी नॉन रेजिडेंट को पेमेंट करते हो और ऐसा पेमेंट करते हो which is chargeable to tax in India, India में चार्जेबल होना चाहिए तो ही टीडीएस काटना है, नहीं तो नहीं काटना है। तो अगर आप किसी नॉन रेजिडेंट को पेमेंट कर रहे हो, फॉरेन कंपनी को पेमेंट कर रहे हो और उसकी इनकम इंडिया में चार्जेबल टू टैक्स ही नहीं है तो टीडीएस काटने का ऑब्लिगेशन आप पर नहीं आएगा। ठीक है, अगर सामने वाले की इनकम चार्जेबल टू टैक्स है तो ही आएगा। सर अगर सामने वाले की इनकम अगर पार्शियली चार्जेबल टू टैक्स है तो फिर पार्शियली कितना चार्जेबल है कैसे पता चलेगा? तो उसके लिए सीबीडीटी ने सर्कुलर दिया है, अगर सामने वाले की पूरी इनकम इंडिया में चार्जेबल नहीं है, पार्शियली इंडिया में चार्जेबल है, तो एओ को आपको एप्लीकेशन देना पड़ेगा, एओ बताएगा आपको अप्रोप्रिएट पोर्शन, उतने पोर्शन पे ही आपको टीडीएस काटा है, और अगर नहीं काटा तो उतना पोर्शन ही डिसअलाउ होगा, पूरा पोर्शन डिसअलाउ नहीं होगा, नहीं होगा, नहीं होगा। बी वेरी केयरफुल। ठीक है, तो सबसे पहले आपको यहां पर पेमेंट करते समय क्या करना है, अगर सामने वाले की इनकम चार्जेबल है तो आपको सबसे पहले थर्टी फर्स्ट मार्च तक टीडीएस काटना है। कंडीशन नंबर वन बहुत ज्यादा ध्यान से सुनना, थर्टी फर्स्ट मार्च से एक दिन भी डिले नहीं कर सकते हो। अगर फर्स्ट अप्रैल भी कर दिया ना, खर्चा करंट ईयर में डिसअलाउ हो जाएगा। कितना डिसअलाउ हो जाएगा? नॉन रेसिडेंट के केस में पूरा सौ परसेंट डिसअलाउ।
पूरा सौ परसेंट डिसअलाउ हो जाएगा। तो अगर थर्टी फर्स्ट मार्च से एक भी दिन डिले नहीं होना चाहिए, थर्टी फर्स्ट मार्च तक काटो और due date of filing of return तक भर दो, ठीक है। थर्टी फर्स्ट मार्च तक काटो, due date of filing of return तक भर दो। एक भी कंडीशन वायलेट हुआ, थर्टी फर्स्ट मार्च तक नहीं काटा तो खर्चा करंट ईयर में डिसअलाउ, या थर्टी फर्स्ट मार्च तक काट लिया, ये कंडीशन बराबर किया लेकिन कंडीशन नंबर टू वायलेट कर दिए, ड्यू डेट तक नहीं भरा, गवर्नमेंट को पे नहीं किया, तो भी खर्चा डिसअलाउ हो जाएगा करंट ईयर में। सर ये टेम्पररी डिसअलाउंस है कि परमानेंट डिसअलाउंस है? ये एक किस्म का टेम्पररी डिसअलाउंस है, डोंट वरी। अगले साल काटोगे या अगले साल ड्यू डेट के बाद भरोगे तो अगले साल आपको इसका डिडक्शन मिल जाएगा, डोंट वरी अबाउट इट। अगले साल आपको इसका डिडक्शन डेफिनेटली मिलेगा, ऐसा नहीं है कि वंस डिसअलाउड ऑलवेज डिसअलाउड, ऐसा नहीं है, ठीक है। अब फोर्टी ए वन ए भी सेम ही है, दोनों सेम है। फर्क क्या है, यहां पर आप रेजिडेंट को पे करते हो, दूसरा फर्क यहां पर आपका सिर्फ थर्टी परसेंट खर्चा डिसअलाउ होगा अगर आपने समय पे नहीं काटा, समय पे नहीं भरा तो कितना डिसअलाउ होगा, सिर्फ थर्टी परसेंट डिसअलाउ हो जाएगा। यहां पर भी वही है, थर्टी फर्स्ट मार्च तक आपको काटना है, थर्टी फर्स्ट मार्च तक काट के आपको ड्यू डेट तक भर देना। अगर ये दो काम करते हो तो कुछ डिसअलाउंस नहीं होगा। थर्टी फर्स्ट मार्च तक नहीं काटा या थर्टी फर्स्ट तक मार्च तक काटा लेकिन ड्यू डेट तक नहीं भरा, दोनों में से कोई भी कंडीशन वायलेट करते हो तो आपका खर्चा थर्टी परसेंट डिसअलाउ हो जाएगा, ठीक है। अगले साल अलाउ हो जाएगा, यस, अगले साल आपको थर्टी परसेंट अलाउ हो जाएगा। अब यहां पर एक कुछ बहुत इंपॉर्टेंट प्रोविजन है, पूरा का पूरा पेज उसके ऊपर है, ठीक है। जनरली क्या होता है पता है, अगर आप टीडीएस नहीं काटते हो, टीडीएस नहीं भरते हो, तो गवर्नमेंट असेसी, असेसी को क्या बोलता है पता है, डिडक्टर को, डिडक्टर को गंदी नजर से देखता है। मैं क्लास में बोलता था, गंदी नजर का मतलब क्या होता है, गंदी नजर का मतलब यह होता है कि आपको हम असेसी इन डिफॉल्ट बुलाएंगे, असेसी इन डिफॉल्ट बनाएंगे तो आपके ऊपर बहुत सारे कॉन्सिक्वेंसेस लग जाएंगे, इंटरेस्ट, पेनल्टी, ये वो, बहुत लंबा चौड़ा प्रोसीजर है। आगे जाकर आप पढ़ोगे कलेक्शन एंड रिकवरी के चैप्टर में कि असेसी इन डिफॉल्ट बनने पे आपके ऊपर क्या क्या हो सकता है। देयरफॉर आपको बहुत केयरफुल रहना है, आपको टीडीएस समय पे काटना है, समय पे भरना है। लेकिन अब यहां पर एक बहुत बड़ा ट्विस्ट आ चुका है कहानी में। अगर मैंने टीडीएस नहीं काटा, मैंने टीडीएस नहीं भरा, लेकिन सामने वाले ने, मेरे पाप का प्रायश्चित कौन कर रहा है, सामने वाला। मैंने पाप किया, मैंने टीडीएस नहीं काटा, मैंने टीडीएस नहीं भरा, लेकिन सामने वाले ने उस पर्टिकुलर चीज को अपनी इनकम में इंक्लूड कर दिया, कंडीशन नंबर वन। दूसरा, उस पर टैक्स भी भर दिया, कंडीशन नंबर टू। तीसरा, उसने उस पर आईटीआर भी भर दिया, कंडीशन नंबर थ्री। तो ये डीम किया जाएगा कि मैंने ही काटा है, मैंने ही भरा है, जिस दिन उसने आईटीआर भरा उस दिन मैंने काटा, उस दिन मैंने भरा। तो ये डीम किया जाएगा जिस दिन उसने आईटीआर भरा उस दिन मैंने काटा, उस दिन मैंने भरा। और ये दोनों केसेस में मुझे क्या हो जाएगा, ऐसे केस में मेरा खर्चा करंट ईयर में तो डिसअलाउ हो जाएगा, करंट ईयर में गवर्नमेंट डिसअलाउ कर देगी, लेकिन अगले साल में उसका डिडक्शन मुझे मिल जाएगा और गवर्नमेंट मुझे असेसी इन डिफॉल्ट का टैक्स से बाहर कर देगी। मुझे असेसी इन डिफॉल्ट गवर्नमेंट नहीं बोलेगी, नहीं बोलेगी, नहीं बोलेगी, डोंट वरी अबाउट इट। ये पूरा भाषण यहां पर दिया गया यहां तक का। सर इंटरेस्ट इंटरेस्ट लगेगा, सिर्फ वन परसेंट का इंटरेस्ट लगाएंगे आपको सेक्शन 201 सबसेक्शन वन के अंदर। ये इंटरेस्ट के अलावा आपके ऊपर और कोई कॉन्सिक्वेंसेस गवर्नमेंट नहीं लगाने वाली है, be very careful about it, ठीक है। नाउ अगला इशू यहां पर एक सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट है पालम गैस सर्विस का, जिसमें दो इश्यूज पे बात की गई है। पहला, क्या टीडीएस सिर्फ मर्केंटाइल सिस्टम वालों को काटना है, कैश सिस्टम वालों को नहीं काटना है, या सिर्फ कैश सिस्टम वालों को काटना है, मर्केंटाइल वालों को नहीं काटना है? ऐसा कुछ नहीं है, टीडीएस सबको काटना है। मर्केंटाइल फॉलो करो, कैश सिस्टम फॉलो करो, उसका टीडीएस से कोई लेना देना नहीं, सबको फाइल करना है, सबको सबको टीडीएस काटना है, भरना है, नहीं तो खर्चा डिसअलाउ हो जाएगा। दूसरी चीज, क्या टीडीएस सिर्फ उनको काटना है जिसका थर्टी फर्स्ट मार्च को अमाउंट पेबल होता है? अगर अमाउंट पेबल है तो टीडीएस काटना है, और अगर पूरे साल अमाउंट कस्टमर को सामने वाले को पे हो गया है तो टीडीएस नहीं काटना है, नहीं काटना है। पार्टी को पे हो गया तो टीडीएस नहीं काटना है। तो फिर से गवर्नमेंट ने यहां पर क्लैरिफाई कर दिया है through a Supreme Court judgment कि भाई टीडीएस आपको पेमेंट हो गया है तो भी काटना है और थर्टी फर्स्ट मार्च को पेएबल है तो भी काटना है। क्योंकि लॉ में देखो, याद करो मैंने आपको बैरक पढ़ के बताया था क्लास में, फोर्टी ए वन के अंदर क्या लिखा है मालूम, पेएबल वर्ड लिखा है। तो पेएबल का मतलब गवर्नमेंट ने बोला था पेएबल भी लो पेड भी लो, पूरे साल पेमेंट हो चुका है तो भी टीडीएस काटना मैंडेटरी है और थर्टी फर्स्ट मार्च को अमाउंट पेएबल है तो भी टीडीएस काटना मैंडेटरी है। ये बात की गई है इस पर्टिकुलर सेक्शन के अंदर। अदर छोटे छोटे डिसअलाउंसेस, सबसे पहले forty eight two income tax disallow होगा, उसका सरचार्ज और सेस भी डिसअलाउ हो जाएगा, आपको केयरफुल रहना है। साथ में यहां पर एक सेक्शन 155 का एक अमेंडमेंट आया पिछले साल, उसको मैं आगे जाकर आपको बताऊंगा, बस इंटरलिंकिंग के लिए अभी बता दे रहा हूं। वेल्थ टैक्स फोर्टी एट टू के अंदर, टू ए के अंदर डिसअलाउ हो जाएगा। उसके बाद अगर कोई स्टेट गवर्नमेंट अंडरटेकिंग अपनी स्टेट गवर्नमेंट को एक्सक्लूसिवली, अपनी स्टेट गवर्नमेंट की गवर्नमेंट की कंपनी है, वो अपनी स्टेट गवर्नमेंट को, महाराष्ट्र स्टेट गवर्नमेंट की कंपनी महाराष्ट्र स्टेट गवर्नमेंट को एक्सक्लूसिवली कुछ रॉयल्टी दे रही है, फी दे रही है, सर्विस चार्ज दे रही है एक्सेट्रा, तो वो डिसअलाउ हो जाएगा। याद करो मैंने आपको क्लास में बोला था वो लोग डिविडेंड के बदले ये सब चीज लगाना शुरू कर देते हैं अपनी कंपनीज के ऊपर, ताकि डिविडेंड के बदले ये सब चीज दिखाए और खर्चे का डिडक्शन ले। तो गवर्नमेंट ने बोला ये सब डिसअलाउ, घर पे निकलो, कुछ नहीं मिलेगा, निकलो यहां से। फिर एम्प्लॉयर अगर अपने एम्प्लॉय के लिए नॉन मॉनेटरी परक्विजिट का टैक्स भरता है तो वो एम्प्लॉयर के हाथ में वो खर्चा डिसअलाउ हो जाएगा, वो टैक्स का डिडक्शन उसको नहीं मिलेगा। एम्प्लॉय के हाथ में वो परक्विजिट क्या है, एग्जेम्प्ट है, क्योंकि एम्प्लॉयर ने ऑलरेडी उसके ऊपर टैक्स भर दिया है। आखिरी डिसअलाउंस, सबसे इंपॉर्टेंट डिसअलाउंस फोर्टी थ्री बी वाला, कुछ खर्चे are allowed only on actual payment. Pay करो, डिडक्शन लो, कब तक पे करना है, till the due date of filing of return आपको पे करना है, तो आपको डिडक्शन मिल जाएगा। अगेन ये डिडक्शन भी क्या है, ये डिसअलाउंस भी टेम्पररी डिसअलाउंस है, परमानेंट डिसअलाउंस नहीं है। अगर इस साल नहीं पे किया due date of filing of return तक, कोई चिंता करने वाली बात नहीं है, अगले साल अगर पे करोगे तो अगले साल उसका डिडक्शन आपको मिल जाएगा। सबसे पहले हमको लिस्ट देखना पड़ेगा कौन कौन से खर्चे यहां पर कवर्ड है। सबसे पहले टैक्स, ड्यूटी, सेस और फी। गवर्नमेंट के अलग अलग किस्म के टैक्सेस, ड्यूटी, सेस और फी यहां पर कवर्ड है। कौन सा टैक्स कवर्ड है? इनकम टैक्स कवर्ड है? नहीं नहीं नहीं, इनकम टैक्स तो अलाउड ही नहीं है भाई। यहां जीएसटी कवर्ड है, म्युनिसिपल टैक्स कवर्ड है, दूसरे टैक्सेस कवर्ड है, ठीक है। उसके बाद एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन को आपको यहां पर कवर करना है, due date of filing of return तक भर सकते हो। और एम्प्लॉई का कंट्रीब्यूशन आपको कब तक भरना है? अगले महीने की पंद्रह तारीख तक, ये मैंने आपको पहले भी बोला था, ठीक है। बोनस और कमीशन का डिडक्शन भी आपको एक्चुअल पेमेंट बेसिस पर मिलेगा। उसके बाद ये सारी बैंक्स है, इंडियन बैंक्स है, public financial institution, state financial corporation, यहां पर आईसीआईसीआई बैंक, ये सारे बैंक्स आ जाएंगे। शेड्यूल बैंक के अंदर आपका एसबीआई आ जाएगा, ठीक है, एसबीआई और उससे रिलेटेड सारे उसकी सब्सिडरीज, कोऑपरेटिव बैंक्स आ जाएंगे। और गवर्नमेंट ने एनबीएफसी को भी कवर कर दिया है अभी, कुछ नोटिफाइड एनबीएफसी पहले भी कवर थे, अभी उनका खाली डेफिनेशन थोड़ा बदल दिया है। कुछ नोटिफाइड एनबीएफसी जो गवर्नमेंट नोटिफाई करेगी, जो सारी एनबीएफसी नहीं कवर्ड है, सिर्फ नोटिफाइड एनबीएफसी यहां पर कवर्ड है, सारी एनबीएफसी यहां पर नहीं कवर है, be very careful about it, ठीक है। उसके बाद यहां पर लीव सैलरी का पेमेंट अगर है तो उसका भी डिडक्शन आपको एक्चुअल पेमेंट बेसिस पर मिलेगा। इंडियन रेलवे का भी अगर आपको कोई पेमेंट करना है तो एक्चुअल पेमेंट बेसिस पर मिलेगा। ये सारे पेमेंट आपको कब करने हैं, आपको अलाउड है in the year in which it is actually paid और paid till the due date of filing of return. तो प्रीवियस से 23-24 चल रहा है तो आपको due date of filing of return तक पे कर दोगे तो बेस्ट हो जाएगा, आपको करंट ईयर में डिडक्शन मिल जाएगा। अगर due date of filing of return तक नहीं पे किया तो करंट ईयर में खर्चा डिसअलाउ, एड बैक।
और फिर जब भी पे करोगे उस साल में उसका डिडक्शन आपको मिल जाएगा, डोंट वरी अबाउट इट, ठीक है। सर अगर सरकार को मैंने टैक्स भरने के बदले, जीएसटी भरने के बदले जीएसटी की बैंक गारंटी दे दी गवर्नमेंट बैंक से, तो क्या डिडक्शन मिलेगा? Bank guarantee does not amount to actual payment. Bank guarantee का एक्चुअल पेमेंट से कोई लेना देना नहीं होता। एक्चुअल पेमेंट मतलब एक्चुअल पेमेंट सामने वाले के खाते में जाना चाहिए, तब जाकर डिडक्शन मिलेगा, नहीं तो नहीं मिलने वाला, ठीक है। सर जीएसटी अगर मैं टर्नओवर के अंदर इंक्लूसिव दिखाता हूं या एक्सक्लूसिव दिखाता हूं, दोनों केस में 43 भी एप्लीकेबल है, यस, फर्क नहीं पड़ता है। कुछ लोग क्या होता है पीएनएल के क्रेडिट साइड पे सिर्फ टर्नओवर दिखाते हैं, जीएसटी नहीं दिखाते। कुछ लोग क्या दिखाते हैं, जीएसटी को इंक्लूड करके पीएनएल के क्रेडिट साइड पे दिखाते हैं और फिर डेबिट साइड पे जीएसटी का डिडक्शन ले लेते हैं, उससे फर्क नहीं पड़ता है। जीएसटी पीएनएल के थ्रू रूटेड है तो भी आपको दिखाना है, तो भी आपको पेमेंट करना है, और नहीं रूटेड है तो भी आपको पीएनएल करना, पीएनएल के थ्रू रूट करके दिखाना पड़ेगा। In either of the case GST को टर्नओवर में इंक्लूड करोगे एक्सक्लूड करोगे उससे फर्क नहीं पड़ता है, आपको जीएसटी का डिडक्शन एक्चुअल पेमेंट बेसिस पर ही मिलेगा, नहीं तो जीएसटी आपकी पीजीबीपी में एड बैक हो जाएगा, ठीक है। Be very careful about it. Now यहां पर एक बहुत बड़ा अमेंडमेंट आया, उस पूरे अमेंडमेंट पे आता हूं मैं थोड़ी देर के अंदर। उससे पहले मैं कुछ छोटे छोटे इश्यूज है वो एड्रेस कर देता हूं। सबसे पहले ससुन केमिकल का एक छोटा सा केस लॉ है वो बता देता हूं। इसमें क्या होता पता है, बोनस से रिलेटेड कुछ इश्यूज था एम्प्लॉइज के। एम्प्लॉइज को बोनस पेमेंट पेमेंट बेसिस पर अलाउ होता है, आप सबको पता है। अब एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय के बीच में कुछ खिचखिच चल रही थी, कुछ कुछ अनबन चल रही थी, कुछ केस चल रहा था दोनों के बीच में। तो एम्प्लॉयर ने क्या किया, एक ट्रस्ट बनाया, उस ट्रस्ट के अंदर बोनस को डाल दिया, उस ट्रस्ट को बोनस पे कर दिया और बोला कि वो पैसा उसी अकाउंट में पड़ा रहेगा। और ये सारा मुद्दा उनका सॉल्व हो गया due date of filing of return के पहले, और due date of filing of return के पहले मुद्दा सॉल्व हो गया। ये बहुत इंपॉर्टेंट इशू है और ये बहुत important fact of the case है। और जैसे ही सॉल्व हो गया उसने एम्प्लॉय लोगों को due date of filing of return के पहले पे कर दिया, तो सब कुछ due date of filing of return के पहले हो चुका है। तो क्या असेसी को डिडक्शन मिल जाना चाहिए? तो सुप्रीम कोर्ट ने बोला हाँ मिल जाना चाहिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, ठीक है। अब इस पे आते ऊपर वाले पॉइंट पे, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अगर आपके बैलेंस शीट में कोई आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट है, उसको आप कन्वर्ट करते हो नए लोन में या नए डिबेंचर में या नए सिक्योरिटी में या नए बॉन्ड में, किसी और चीज में कन्वर्ट कर देते हो, तो क्या conversion of an outstanding interest into new loan, bond, debenture और एनी अदर सिक्योरिटी, क्या उसका डिडक्शन आपको मिलेगा सिर्फ कन्वर्जन करने पर? नहीं मिलेगा। गवर्नमेंट ने बोला नहीं मिलेगा। हाँ, लेकिन जब कन्वर्ट करने के बाद एक्चुअली सामने वाले को पे करोगे उस साल में आपको उसका डिडक्शन मिल जाएगा, as per the CBDT circular check कर लो। तो conversion of an outstanding interest into new loan does not amount to actual payment, लेकिन जब उसको एक्चुअली पे कर दोगे सामने वाले को तब आपको उसका डिडक्शन मिल जाएगा, डोंट वरी अबाउट इट, ठीक है। अब एक बहुत बड़ा अमेंडमेंट आया यहां पर एमएसएमई एक्ट से रिलेटेड। एमएसएमई मतलब micro small and medium enterprise development act 2006। इसमें माइक्रो और स्मॉल लोगों के लिए बेनिफिट है। सबसे पहले अपने को माइक्रो और स्मॉल के बारे में पता लगाना पड़ेगा। सर माइक्रो किसको बोलते हैं? माइक्रो एंटरप्राइज वो एंटरप्राइज होती है अगर वो इंडस्ट्रियल अंडरटेकिंग है, मतलब मैन्युफैक्चरिंग करती है, तो उसका प्लांट एंड मशीनरी 25 लाख रुपए तक है तो वो माइक्रो है, और अगर वो सर्विस देती है तो उसका इक्विपमेंट 10 लाख रुपए तक है तो माइक्रो है। और स्मॉल किसको बोलते हैं सर? स्मॉल वहां से शुरू होता है जहां से माइक्रो खत्म होता है। अगर वो इंडस्ट्रियल अंडरटेकिंग है तो प्लांट एंड मशीनरी 25 लाख से ज्यादा है और 5 करोड़ तक है तो वो माइक्रो है, और अगर वो आ, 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 क्या है सर्विस देती है तो 10 लाख से ज्यादा है और 2 करोड़ तक है इक्विपमेंट का वैल्यू, तो वो क्या माना जाएगा? वो स्मॉल माना जाएगा, ठीक है। तो अब माइक्रो और स्मॉल वालों के लिए क्या प्रोविजन लाया, थोड़ा सा अलग है, इनका ड्यू डेट ऑफ पेमेंट भी अलग है। इनके लिए गवर्नमेंट ने बोला है आपको आपको अगर आप एमएसएमई के ड्यू डेट के हिसाब से पे करोगे तो आपको अक्रूअल बेसिस पर डिडक्शन मिलेगा, और अगर एमएसएमई के ड्यू डेट के हिसाब से पेमेंट नहीं करोगे तो आपको पेमेंट बेसिस पर डिडक्शन मिलेगा। ये चीज दिमाग में रखना। मतलब अगर किसी माइक्रो एंटरप्राइज से कोई सामान खरीदते हो या कोई स्मॉल एंटरप्राइज से कोई सामान खरीदते हो तो आपको यह ख्याल रखना है आपसे कि आपको एमएसएमई के ड्यू डेट के हिसाब से आपको पेमेंट करना पड़ेगा। अगर एमएसएमई के ड्यू डेट के हिसाब से उनको पेमेंट करोगे तो अक्रूअल बेसिस पर डिडक्शन मिलेगा, और एमएसएमई के ड्यू डेट के हिसाब से नहीं पे करते हो तो पेमेंट बेसिस पे मिलेगा। अब सवाल ये उठेगा कि एमएसएमई का ड्यू डेट क्या है, क्या है, क्या है। तो देखो, सबसे पहले अपने को यह पता लगाना पड़ेगा कि दोनों के बीच में अग्रीमेंट है क्या, बायर और सेलर। अगर बायर और सेलर के बीच में अग्रीमेंट है और अग्रीमेंट में लिखा है 25 दिन, तो 25 दिन में पे करना पड़ेगा। अग्रीमेंट में लिखा है 40 दिन, तो 40 दिन में पे करना पड़ेगा। लेकिन अग्रीमेंट में अगर 45 डेज से ज्यादा लिखा है तो मैक्सिमम 45 डेज में पे करना पड़ेगा। तो अग्रीमेंट में जो डेट लिखा है, डेज लिखा है वो, या maximum 45 days, whichever is whichever is lower, ठीक है। अग्रीमेंट में 70 लिखा है तो 45 डेज में ड्यू डेट आ जाएगी। अग्रीमेंट में 40 लिखा है तो 40, ठीक है, मैक्सिमम 45 डेज का टाइम है। अगर दोनों के बीच में अग्रीमेंट नहीं है तो दोनों के बीच में अग्रीमेंट नहीं है तो मैक्सिमम 15 डेज का टाइम है from the date of purchase. Purchase करने के बाद 15 दिन में पे करो, नहीं तो फिर माना जाएगा कि आप लेट पेमेंट कर रहे हो। अब अगर आप समय पे पे कर रहे हो, समय पे, तो आपको अक्रूअल बेसिस पर डिडक्शन मिल जाएगा, और अगर लेट पे कर रहे हो तो आपको पेमेंट बेसिस पर डिडक्शन लेना पड़ेगा। चेक कर लो प्लीज फटाफट। तो यहाँ जाकर आपके सारे के सारे Disallowances खत्म हो जाते हैं। अब आगे बढ़ते हैं towards a very small part, that is Deemed Income. Deemed Income के अंदर दो सेक्शन पे हमको बात करना है, एक तो सेक्शन 41 सबसेक्शन 1 और दूसरा सेक्शन 41 सबसेक्शन 4। 41 सबसेक्शन 1 के अंदर मल्टीपल केसेस है। सबसे पहले बोला है कि अगर आपने कोई लॉस का डिडक्शन लिया था पहले, कोई एक्सपेंडिचर का डिडक्शन लिया था, आगे जाकर वो रिसीव हो रहा है या आप उसको राइट ऑफ कर रहे हो लाइबिलिटी को, तो जितना भी रिसीव हो रहा है या राइट ऑफ कर रहे हो, मतलब लाइबिलिटी को राइट ऑफ मार रहे हो, अभी जरूरत नहीं है पे करने की, तो उतना आपके हाथ में पीजीबीपी इनकम मानी जाएगी। सबसे पहली कैटेगरी, ठीक है। दूसरी कैटेगरी ये है कि अगर आपके बिजनेस में कोई ट्रेडिंग लाइबिलिटी, अब वो रेमिट हो रही है या सीज हो रही है, खत्म हो रही है, मतलब वो ट्रेडिंग लाइबिलिटी रेमिट हो रही है, सीज हो रही है, खत्म हो जा रही है, तो वो भी Deemed Income मानी जाएगी। आप बोलोगे ट्रेडिंग लाइबिलिटी का मतलब क्या होता है? ट्रेडिंग लाइबिलिटी मतलब वो लाइबिलिटी जो डे टू डे बिजनेस के अंदर आपको इनकर होती है। जैसे मिसाल के तौर पर आपने कोई वर्किंग कैपिटल का लोन लिया और वो वेव ऑफ हो गया, तो वो ट्रेडिंग लाइबिलिटी मानी जाएगी। अगर वो वेव ऑफ होता है तो सेक्शन 41 सबसेक्शन 1 में कवर हो जाएगा। फिक्स्ड असेट का लोन लेते हो, वो वेव ऑफ हो रहा है तो वो ट्रेडिंग लाइबिलिटी नहीं माना जाएगा, वो सेक्शन 41 1 में अट्रैक्ट नहीं होगा। लेकिन याद करना, हमने पहले पढ़ा है सेक्शन 224(18 के अंदर, अगर यही फिक्स्ड असेट का लोन अगर सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट, कोई बॉडी, अथॉरिटी, एजेंसी वेव करती है तो वो आपके हाथ में इनकम मानी जाएगी। अगर कोई और वेव करता है तो वो आपके हाथ में टैक्सेबल नहीं होगा। Be very careful about it. Next, क्या अगर ये वेवर और जो भी है ये बिजनेस खत्म होने के बाद होता है तो भी ये टैक्सेबल होगा? यस यस यस, तो भी टैक्सेबल होगा। और अमेलगमेशन होने के बाद अमेलगमेटेड कंपनी के हाथ में होता है तो सक्सेसर के हाथ में होता है तो क्या तब भी टैक्सेबल होगा? Yes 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 yes, amalgamation होने के बाद अगर सक्सेसर के हाथ में होता है तो भी ये सब कुछ क्या है, टैक्सेबल, टैक्सेबल है, टैक्सेबल है। चेक कर लीजिए प्लीज, ठीक है। आगे बढ़ता हूं मैं, unilateral cessation of trading liability. Unilateral का मतलब क्या होता है? देखो यहां पर एक सेलर है, यहां पर एक बायर है। सेलर बोलता है कि मैं तो ये क्या करूंगा, आ, मैं तो इसको राइट ऑफ मार रहा हूं, ठीक है। सेलर ने इसको राइट ऑफ मार दिया, लेकिन बायर बोलता है मैं तो राइट ऑफ नहीं मारूंगा, मैं तो अपनी तरफ से रिकवर करके रहूंगा तुझसे, ठीक है। तो अब सवाल ये उठ रहा है, इसको बोलते हैं unilateral cessation of trading liability, ठीक है। अब सेलर बोलता है कि अगर मैं राइट ऑफ नहीं मारूंगा और बायर बोलता है कि मैं राइट ऑफ मार दूंगा, कोई भी एक तरफ से, कोई भी एक तरफ से अगर बंदा उसको वेव ऑफ कर देता है तो भी वो क्या माना जाएगा, यूनिलैटरल। यूनिलैटरल का मतलब क्या होता है, वन साइडेड।
अगर सेलर बोलता है कि मैं नहीं लूंगा, बायर बोलता है कि मेरे को नहीं चाहिए, दोनों में से कोई भी अगर एक, दोनों का राइट ऑफ मानना जरूरी नहीं है, बोलने का मतलब ये कोई भी एक राइट ऑफ मार देगा तो भी ये इनकम क्या मानी जाएगी, बायर के हाथ में मानी जाएगी अगर ये वेव ऑफ करता है तो। ठीक है, तो इस तरीके से unilateral cessation of trading liability भी आपके हाथ में क्या है, टैक्सेबल है। अब यहां पर आते हैं हम लोग, एक बहुत इंपॉर्टेंट सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट है पॉलीफ्लेक्स इंडिया लिमिटेड। इसमें क्या होता पता है, असेसी के ऊपर ना एक्साइज में केस चल रहा था, एक्साइज में केस असेसी हार गया। केस हारने के बाद असेसिंग ऑफिसर ने, जो भी एक्साइज का ऑफिसर था, जो एक्साइज कमिश्नर था या एक्साइज डिपार्टमेंट का सेंट्रल एक्साइज ऑफिसर था, उसने कुछ लायबिलिटी रेस किया। तो असेसी ने क्या किया, वो लायबिलिटी पे किया और अपील कर दिया। अपील चला गया हाईकोर्ट में, और हाईकोर्ट में जाने के बाद असेसी केस जीत गया। केस जीत गया तो असेसी को क्या हो गया, वो पैसा वापस मिल गया। तो डिपार्टमेंट ने बोला उस पर टैक्स भरो। अब असेसी बोलता है मैं अभी इस पर टैक्स नहीं भरूंगा क्योंकि अभी डिपार्टमेंट ने इस पे सुप्रीम कोर्ट में केस कर दिया है, क्योंकि मैटर अभी सुप्रीम कोर्ट में सबजुडाइज्ड है, जब सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आएगा तब मैं टैक्स भरूंगा। तो सवाल ये उठ रहा है, रिफंड मिल चुका है आपको एक्साइज, एक्साइज ड्यूटी का, तो क्या अब आप सुप्रीम कोर्ट के फ्यूचर जजमेंट के लिए वेट करोगे या आज टैक्स भर, आज उस पर टैक्स भरोगे? तो सुप्रीम कोर्ट ने यहां पर बोल दिया, in the case of Polyflex India Limited section 41(1 is attracted the moment an expenditure which was claimed as deduction earlier and which was recovered. It doesn't matter whether it was sub judice in higher authority. Higher authority में आपने उसको लेकर गए या डिपार्टमेंट ने उसको लेकर गया, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, वो फ्यूचर में देख लेना जब होएगा तब। आज आपको रिफंड मिल गया ना, बात खत्म हो गई। ठीक है, पैसा आपके अकाउंट में आ गया, आपको आज टैक्स भरना पड़ेगा, that's it. Check करो प्लीज। ठीक है, हाँ, लेकिन हाईकोर्ट ने सिर्फ ऑर्डर पास किया है और पैसा आपके खाते में नहीं आया है तो आपको टैक्स भरने की जरूरत नहीं है। पैसा आपके खाते में आना चाहिए, जब खाते में पैसा आएगा तब आपको टैक्स भरना है, जब तक खाते में पैसा नहीं आता है तब तक आपको टैक्स भरने की जरूरत नहीं है। अब आगे बढ़ते हैं सेक्शन 41 सबसेक्शन 4। अगर आपने पहले बैड डेट्स का डिडक्शन लिया था और वो बैड डेट्स की बाद में रिकवरी होती है तो वो भी आपकी बिजनेस इनकम मानी जाएगी। Be very careful about it. अब सुप्रीम कोर्ट ने बोला in the case of PK Kamal that अगर प्रीडेसेसर ने, मतलब अमेलगमेटिंग कंपनी ने बैड डेट्स क्लेम किया था और सक्सेसर उसको रिकवर करता है, सक्सेसर रिकवर करता है, तो केयरफुल रहना, ये आपके हाथ में टैक्सेबल नहीं है, नहीं है, नहीं है। यहां पर देखो 41(1 अट्रैक्ट हो रहा था सक्सेसर के केस में, लेकिन 41(4 सक्सेसर के केस में अट्रैक्ट नहीं होता है। इसके नीचे कुछ इंटरलिंकिंग है, 41(2 balancing charge, 41(3 scientific research asset बेचने पर या 41(4 है रिजर्व से पैसा निकालने पर स्पेशल रिजर्व से आपको इनकम Deemed Income मानी जाएगी। ये सारी चीजें हमने पहले कर ली है। और 41(5 करके एक सेक्शन है वो आगे जाकर आने वाला है। ऐसे करके हमारे सारे के सारे 41 के सीरीज खत्म हो जाएगी। ठीक है, आगे बढ़ता हूं toward the next very very important part, that is chapter 8 miscellaneous issues section 14A। 14A क्या बोलता है, अगर कोई भी खर्चा अगर आप किसी एग्जेम्प्ट इनकम को कमाने के लिए करते हो तो उसका डिडक्शन आपको नहीं मिलेगा। कितना डिसअलाउ करेगी गवर्नमेंट? गवर्नमेंट बोलती है रूल एट डी बताएगा आपको कितना डिसअलाउ करना है। अब दो किस्म के खर्चे हो सकते हैं, एक वो खर्चा जो डायरेक्टली एग्जेम्प्ट इनकम के लिए तो उसको डायरेक्टली डिसअलाउ करो, और एक वो खर्चा जो आप डायरेक्टली एग्जेम्प्ट इनकम के लिए नहीं करते हो बल्कि इनडायरेक्टली करते हो तो उसका कितना खर्चा डिसअलाउ करोगे। उसमें आपको देखो थोड़ा कैलकुलेशन करना पड़ेगा।
सारे एग्जेम्प्ट इन्वेस्टमेंट, ऐसे इन्वेस्टमेंट जिससे आपको एग्जेम्प्ट इनकम आती है, उसकी डिटेल निकालनी पड़ेगी। कैसी detail? First April thirty April divide by two, first May thirty first May divide by two, first June thirty June divide by two, first July thirty first July divide by two, ऐसे करते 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 लास्ट मंथ तक first March thirty first March divide by two, ऐसे मंथली एवरेज निकालना पड़ेगा एग्जेम्प्ट इन्वेस्टमेंट्स का। निकाल लिया, निकाल लिया। अब उसका टोटल मारने का बारह महीने के मंथली एवरेज का टोटल आ गया, आ गया। अब बारह महीने के टोटल को डिवाइड करने का ट्वेल्व से, तो एनुअल एवरेज आ जाएगा, उसका वन परसेंट लेने का, वो बन जाएगा आपका पॉइंट नंबर टू। केयरफुल रहना, ठीक है। ये बन जाएगा आपका point number two in this particular case. Is it clear? Next, very small, small points to be kept in mind. First, disallowances can be made even in those cases where no exempt income has been earned by the assessee during the previous year. Very important point. अगर करंट ईयर में आपने कोई लोन लिया है, लोन लेकर उससे एग्जेम्प्ट इन्वेस्टमेंट खरीदा है, तो आप इंटरेस्ट तो ब्याज तो दोगे, आप इंटरेस्ट तो देना पड़ेगा, लेकिन इनकम इस साल नहीं कमाया, इनकम अगले साल कमाओगे, तो क्या उस केस में भी करंट ईयर में फोर्टीन ए अट्रैक्ट होगा? अट्रैक्ट होगा। इस साल में इनकम कमाना जरूरी नहीं है, भले ही इनकम अगले साल कमा रहे तो क्या हुआ, लेकिन पैसा तो आपने एग्जेम्प्ट इन्वेस्टमेंट में लगा दिया ना। तो आपने सपोज जनवरी में लोन लिया, लोन लेकर आपने तीन महीने का इंटरेस्ट दिया, लेकिन इनकम आपको अगले साल दिसंबर में मिल रही है, तो भले इनकम अगले साल मिल रही है, फोर्टीन ए इस साल भी अट्रैक्ट होगा, इस साल भी अट्रैक्ट होगा, इस साल भी अट्रैक्ट होगा। Be very careful. Next, CIT versus KRIBHCO two thousand twelve Delhi high court का जजमेंट है। क्या अगर मैंने लोन लेकर कोई ऐसी इनकम कमाया जो चैप्टर सिक्स में डिडक्टेबल है, क्या तब भी फोर्टीन ए एप्लीकेबल होगा? नहीं एप्लीकेबल होगा। Fourteen A is not applicable to incomes which are deductible under chapter six A. Fourteen A is only applicable to incomes which are exempt under section ten. जो इनकम सेक्शन टेन में एग्जेम्प्ट है सिर्फ उन्हीं के लिए फोर्टीन ए एप्लीकेबल है। चैप्टर सिक्स में जो खर्चे डिडक्टेबल है, जो इनकम डिडक्टेबल है, उनके लिए फोर्टीन ए एप्लीकेबल नहीं है, नहीं है, नहीं है। Be very careful. Next forty three D, ये सिर्फ और सिर्फ कुछ बैंकिंग इंडस्ट्रीज के लिए एप्लीकेबल है, पब्लिक फाइनेंसिंग कंपनी के लिए एप्लीकेबल है, कोऑपरेटिव बैंक के लिए एप्लीकेबल है, शेड्यूल बैंक के लिए एप्लीकेबल है, हाउसिंग कंपनीज के लिए एप्लीकेबल है। अगर उनको कुछ बैड एंड डाउटफुल डेट्स होता है, जो आरडीडी होता है, उसके इंटरेस्ट के ऊपर वो लोग टैक्स कब भरेंगे? आरडीडी के जो इंटरेस्ट होता है उस पर टैक्स कब भरेंगे? तो गवर्नमेंट ने बोला है उस पर टैक्स तब भरेंगे जब वो इंटरेस्ट रिकवर हो जाएगा या बुक्स अकाउंट्स में क्रेडिट हो जाएगा, विच एवर इज अर्लियर। जब भी क्रेडिट हो जाएगा या रिकवर हो जाएगा, विच एवर इज अर्लियर, तब आपको उसके ऊपर टैक्स भरना है, तब तक टैक्स भरने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। आगे बढ़ते हैं, पीजीबीपी वालों के, वालों के लिए बुक्स ऑफ अकाउंट्स मेंटेन करना बहुत जरूरी है। और बुक्स ऑफ अकाउंट्स वो लोग कैसे मेंटेन करेंगे? फोर्टी फोर डबल ए के हिसाब से। उसके लिए सारे असेसीज को गवर्नमेंट ने दो कैटेगरी में डिवाइड कर दिया है। कुछ स्पेसिफाइड प्रोफेशंस को अलग रखा है और बाकी लोगों को अलग रखा है। तो स्पेसिफाइड प्रोफेशंस को बुक्स कब मेंटेन करना है, उसमें भी चेक करना है वो एग्जिस्टिंग है या नए हैं। अगर पुराने स्पेसिफाइड प्रोफेशन है, स्पेसिफाइड प्रोफेशन में कौन कौन आता है वो मैं थोड़ी देर बाद डिटेल में बताता हूं, बट अभी भी बता देता हूं। चार्टर्ड अकाउंटेंट आता है, डॉक्टर्स आता है, लॉयर्स आता है, etcetera etcetera etcetera, IT professionals, company secretary, film artist, ये सब लोग आते हैं स्पेसिफाइड प्रोफेशन में। टोटल नौ दस लोग आते हैं, उसमें से छह तो मैंने ऑलरेडी बता दिया, बाकी पूरी लिस्ट में बता रहा हूं, दो मिनट रुको।
एग्जिस्टिंग अगर आप हो, एग्जिस्टिंग चार्टर्ड अकाउंटेंट, तो आपको चेक करना पड़ेगा पिछले तीनों सालों का gross receipt, all three preceding year gross receipt should be greater than 1.5 lakhs, all three, all three, okay. और अगर आप नए चार्टर्ड अकाउंटेंट हो, नए लॉयर हो, तो आपका करंट ईयर का gross receipt should be greater than what, greater than 1.5 lakhs, ठीक है। तो अगर आप एग्जिस्टिंग हो तो पिछले तीनों सालों का ग्रॉस रिसीट 1.5 लाख से ज्यादा होना चाहिए, और अगर आप नए हो तो आपको करंट ईयर का ग्रॉस रिसीट 1.5 लाख से ज्यादा होना चाहिए, ठीक है। तीनों सालों का चेक करना है, एक भी साल का अगर 1.5 लाख से कम है तो आपको बुक्स मेंटेन करना जरूरी नहीं है। और बुक्स कितने साल तक मेंटेन करना है, you have to keep and maintain the books for 6 years from the end of the relevant AY. जो भी रेलेवेंट एवाई है, एवाई के एंड से 6 साल, पीवाई से एंड से 6 साल नहीं, बी वेरी केयरफुल। अब अगर आप बिजनेस करते हो या नॉन स्पेसिफाइड प्रोफेशन हो तो उसमें सारे असेसीज को दो कैटेगरी में डिवाइड किया है, इंडिविजुअल एचयूएफ को अलग रखा है, अदर्स को अलग रखा है। इंडिविजुअल के एचयूएफ के लिए लिमिट थोड़ी ज्यादा है, अदर्स के लिए लिमिट थोड़ी कम है। अब उसमें भी एग्जिस्टिंग और न्यू दोनों को चेक करना है। एग्जिस्टिंग में दो कंडीशन है, दोनों में से कोई भी फुलफिल हो गया तो बुक्स मेंटेन करना जरूरी है। अगर आपका पीजीबीपी किसी भी साल में in any of the 3 year ऊपर ऑल था, यहां पर किसी भी साल में 1,20,000 या 2,50,000 क्रॉस हो जाता है, आपको बुक्स मेंटेन करना मैंडेटरी है। फिर कंडीशन नंबर 2 चेक करने की जरूरत भी नहीं है, जरूरत भी नहीं है। हाँ, अगर पहला कंडीशन फुलफिल नहीं होता है तो कंडीशन 2 में टर्नओवर चेक करो, पिछले 3 में से किसी भी साल में टर्नओवर अगर आपका 10 लाख या 25 लाख क्रॉस हो जाता है तो आपको बुक्स मेंटेन करना जरूरी है। तो या तो आपको पीजीबीपी चेक करना है पिछले 3 में से किसी भी साल का, या तो आपका टर्नओवर चेक करना है पिछले 3 में से किसी भी साल का, ठीक है। अगर ये कुछ भी क्रॉस होता है तो आपको बुक्स मेंटेन करना मैंडेटरी है। करंट ईयर के लिए अगर न्यू है तो न्यू बिजनेस है, न्यू प्रोफेशन है तो, तो आपको देखना पड़ेगा पीजीबीपी अगर करंट ईयर में is likely to exceed this much amount, limit same है, और turnover is likely to exceed this much amount, limit same है, ठीक है। अब अगर बुक्स मेंटेन करना जरूरी है और अगर आपने मेंटेन नहीं किया तो 270A के अंदर एओ, सीआईटी अपील या ज्वाइंट कमिश्नर अपील, ये नई अथॉरिटी आई है फाइनेंस एक्ट 2023 से, पहले नहीं थी। इनमें से कोई भी आपके ऊपर क्या लगा सकता है, पेनाल्टी लगा सकता है, 25,000 रुपए तक की पेनाल्टी आपके ऊपर लग सकती है, तैयार रहना उसके लिए, ठीक है। Next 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 next, tax audit के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको टैक्स ऑडिट किसके लिए मैंडेटरी है, अगर आप बिजनेस करते हो और अगर आपका टर्नओवर 1 करोड़ रुपए से ज्यादा है ड्यूरिंग द प्रीवियस ईयर तो टैक्स ऑडिट करवाना मैंडेटरी है। कुछ लोगों के लिए गवर्नमेंट ने ये लिमिट को बढ़ाकर 10 करोड़ कर दी है। वो खुश नसीब लोग कौन है, अगर उनका cash receipt divide by total receipt is less than equal to 5%, तो कैश रिसीट अगर 5% तक है टोटल रिसीट के कंपैरिजन में, साथ साथ में कैश पेमेंट भी टोटल पेमेंट के कंपैरिजन में 5% तक है, तो रिसीट भी 5% होना चाहिए टोटल रिसीट के कंपैरिजन में और पेमेंट भी 5% होना चाहिए टोटल पेमेंट के कंपैरिजन में। अगर दोनों पार्ट दोनों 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 5% तक है, दोनों 5% तक है, तो तुम्हारे लिए टर्नओवर क्या लिमिट है, 10 करोड़ तक तुमको टैक्स ऑडिट करवाने की कोई भी जरूरत नहीं है। सर कैश मतलब क्या, कैश में सिर्फ कैश नहीं आएगा, अकाउंट पे ही चेक अगर नहीं है तो वो भी कैश ही माना जाएगा। तो कैश में मैंने आपको लिखवाया भी, बेरर चेक भी कैश ही माना जाएगा और एक नॉर्मल क्रॉस चेक भी कैश ही माना जाएगा। अकाउंट पे ही चेक चाहिए, अकाउंट पे ही ड्राफ्ट चाहिए, ईसीएस चाहिए, अलग अदर इलेक्ट्रॉनिक मोड चाहिए, बेरर चेक और क्रॉस चेक नहीं चलेगा, बी वेरी केयरफुल, वो कैश ही माना जाएगा। आगे बढ़ते हैं, प्रोफेशन वालों को कब मेंटेन करना है, कब कब ऑडिट करवाना है? अगर उनका ग्रॉस रिसीट या टर्नओवर जो भी है वो 50 लाख क्रॉस होता है तो उनको करवाना जरूरी है। थर्ड वाला पॉइंट हम लोग अगले सेक्शन के साथ डिस्कस कर लेंगे 44 एडी के साथ, don't worry about it. अच्छा, ड्यू डेट क्या है sir? 1 month prior to the due date of filing of return. अगर आपकी थर्टीएथ नवंबर ड्यू डेट है ट्रांसफर प्राइसिंग वाला तो थर्टी फर्स्ट अक्टूबर तक ऑडिट करवाना है, और थर्टी फर्स्ट अक्टूबर ड्यू डेट है नॉर्मल असेसी वालों का तो थर्टीएथ सितंबर तक ऑडिट करवाना मैंडेटरी है। ऑडिट नहीं करवाया तो गवर्नमेंट मेरा क्या कर लेगी? गवर्नमेंट तुम्हारे पर पेनाल्टी लगाएगी 0.5% ऑफ टर्नओवर और 1,50,000 whichever is lower, इतनी पेनाल्टी गवर्नमेंट तुम्हारे ऊपर लगा देगी। Be very careful. अब इसके नीचे कुछ इश्यूज है, वो मैं एक एक करके आपको इसका पूरा मैं आपको जिस्ट दे देता हूं। ये सारे इश्यूज का अल्टीमेट जिस्ट एक ही है। यहां पर नौ अलग अलग किस्म के जजमेंट है जो आप देख सकते हो, जिसका अल्टीमेट जिस्ट क्या है यहां पर चेक कर लो। अगर आपका intention is to raise capital which is permanent in nature, अगर आप परमानेंट कैपिटल रेस करने के इंटेंशन से पैसा रेस कर रहे हो, ये, ये इंटेंशन से खर्चा कर रहे हो, तो वो कैपिटल एक्सपेंडिचर माना जाएगा और उसका जो भी खर्चा होगा वो पीजीबीपी में क्या हो जाएगा, डिसअलाउ हो जाएगा। जैसे मिसाल के तौर पर यहां पर अगर आप आरओसी को पैसा दे रहे हो ऑथराइज कैपिटल बढ़ाने के लिए, तो आपका इंटेंशन है परमानेंट कैपिटल बढ़ाना, ये खर्चा डिसअलाउड। अगर आप शेयर कैपिटल बढ़ाने की कोशिश कर रहे हो तो आपका इंटेंशन है परमानेंट कैपिटल बढ़ाना, खर्चा डिसअलाउड। अगर आप बोनस शेयर्स इशू कर रहे हो तो बोनस शेयर से कभी भी कैपिटल बढ़ता नहीं, वो सेम ही रहता है। Bonus shares is mere capitalisation of your reserve, तो इससे कोई कैपिटल नहीं बढ़ा, तो यहां पर आपका इंटेंशन कैपिटल बढ़ानी है, कैपिटल सेम ही रहता है, तो यहां पर खर्चा डिसअलाउ नहीं होगा, यहां पर खर्चा अलाउ हो जाएगा। उसी तरीके से अगर लोन डिबेंचर रेस करते हो तो उसमें आपका कैपिटल नहीं बढ़ता है, लोन और डिबेंचर से थोड़ी कैपिटल बढ़ता है परमानेंटली, कभी ना कभी लोन रीपे करोगे ना, डिबेंचर रीपे करोगे, तो ये खर्चा आपका डिसअलाउ नहीं होगा, ये अलाउ हो जाएगा। उसी तरीके से discount on issue of debentures, ये आपको अलाउ हो जाएगा over the life of the debenture. उसी तरीके से अगर आप शेयर्स इशू करते हो which will always be capital in nature, ठीक है, वो हमेशा कैपिटल माना जाएगा क्योंकि शेयर कभी भी परमानेंट कैपिटल का पार्ट बन जाता है, ठीक है। इसी तरीके से अगर डिबेंचर्स को रिडीम करते हो तो premium on redemption of debentures ये आपका रेवेन्यू एक्सपेंस की तरह माना जाएगा, over the life of the debenture आपको उसका डिडक्शन मिल जाएगा। तो मॉरल ऑफ the story बोलना ये चाह रहा हूं, कोई भी खर्चा अगर परमानेंटली करते हो, उसी तरीके से कन्वर्टेबल डिबेंचर्स अगर आप इशू करते हो जो आगे जाकर कन्वर्ट होगा, तो इस पर दो व्यू ले रहा है इंस्टीट्यूट, एक व्यू बोल रहा है कन्वर्टेबल डिबेंचर है तो ये क्या डिबेंचर है तो इसको रेवेन्यू की तरह डिडक्शन दे दो, और दूसरा व्यू ये बोलता है नहीं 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 ये तो आगे जाकर कैपिटल बनेगा ना, आज डिबेंचर है तो क्या हुआ, फ्यूचर में तो इक्विटी कैपिटल बनने वाला है, तो जब इक्विटी कैपिटल बन जाएगा तो ये परमानेंट कैपिटल का पार्ट बन जाएगा, तो इसका डिडक्शन मत दो। तो ये दोनों व्यू करेक्ट है, आप ये व्यू ले लो या ये व्यू ले लो, दोनों में से कोई भी व्यू लो, कोई दिक्कत नहीं, एग्जाम में दोनों चल, चल जाएगा, ठीक है। ये सारे जजमेंट्स का अल्टीमेट कंक्लूजन यही है, ये जो लास्ट में दो लाइन लिखी गई है बस वो चेक कर लो बस। अब अगला सेक्शन जो है वो कंस्ट्रक्शन कॉन्ट्रैक्ट और सर्विस कॉन्ट्रैक्ट वालों के लिए क्या बोला गया है। कंस्ट्रक्शन कॉन्ट्रैक्ट की पहले बात कर लेता हूं। कंस्ट्रक्शन कॉन्ट्रैक्ट के लिए यहां पर बोला गया है कि उनका जो भी रेवेन्यू है और जो भी कॉस्ट है वो परसेंटेज ऑफ कंप्लीशन मेथड के हिसाब से वो रिकॉग्नाइज करेंगे। सारा रेवेन्यू, सारा कॉस्ट, सब कुछ पीओसीएम के हिसाब से रिकॉग्नाइज होगा। अब सर्विस कॉन्ट्रैक्ट वाले अपना प्रॉफिट्स एंड गेन्स कैसे निकालेंगे? अगर ड्यूरेशन सर्विस कॉन्ट्रैक्ट का 90 दिन तक है तो परसेंटेज कंप्लीशन मेथड के हिसाब से होगा, और अगर indefinite indetermined number of days है, उसका पीरियड पता ही नहीं चल रहा है या 90 दिन से ज्यादा है, तो स्ट्रेट लाइन मेथड के हिसाब से आपको डिटरमाइन करना पड़ेगा। अदर केसेस में आपको परसेंटेज ऑफ कंप्लीशन मेथड के हिसाब से डिटरमाइन करना पड़ेगा। अब कॉन्ट्रैक्ट रेवेन्यू के अंदर आपको रिटेंशन मनी भी इंक्लूड करना पड़ेगा, और जो कॉन्ट्रैक्ट कॉस्ट है उसके अंदर कुछ चीजें मत लो आप, जैसे इंसिडेंटल इनकम्स होती है आपकी, इंटरेस्ट, डिविडेंड, कैपिटल गेन्स, ये आपकी इंसिडेंटल इनकम है, ये सबको आपको कॉन्ट्रैक्ट कॉस्ट के अंदर इंक्लूड में से रिड्यूस नहीं करना, उसको एडजस्ट नहीं करना, उसको सेपरेटली दिखाओ, ठीक है। आगे बढ़ते टुवर्ड्स हम very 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 important section, that is 44 AD, that is your presumptive income, जो आपके सेक्शन 28 से लेकर 43 तक सबको ओवरराइड कर देता है। 44 एडी किसके लिए एप्लीकेबल है? सबसे पहले सिर्फ resident individual, resident HUF, resident partnership firm, LLP के लिए एप्लीकेबल नहीं है, नहीं है, नहीं है। प्लस सारे बिजनेस कवर्ड है इसके अंदर 44 ए का छोड़कर। और टर्नओवर कितना होना चाहिए? टर्नओवर, सेल्स, ग्रॉस रिसीट जो भी है वो आपका 2 करोड़ तक होगा तो चलेगा। अब यहां पर फाइनेंस एक्ट 2023 में अमेंडमेंट आ गया है, जिसमें बोला है कि अगर आपका, अगर आपका cash receipt compared to your turnover is less than 5%, less than equal to 5% of total turnover, अगर आपका cash receipt up to 5% of total turnover है तो आप 3 करोड़ तक का बेनिफिट भी उठा सकते हो। 3 करोड़ तक भी टर्नओवर है तो भी आपको यहां पर चल जाएगा। अब यहां पर कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। तो सर अगर मेरा cash receipt divide by turnover 5% से ज्यादा है तो, तो फिर आपके लिए लिमिट 44 एडी एप्लीकेबल है, लेकिन सिर्फ 2 करोड़ तक के टर्नओवर लोगों के लिए एप्लीकेबल है, फिर 3 करोड़ वालों के लिए बेनिफिट एप्लीकेबल नहीं है। अब यहां पर आपको कंफ्यूजन हो जाएगा। यहां है ना आपको कैश रिसीट को टर्नओवर से कंपेयर करना है, और यहां 44 एबी में ना आपको कैश रिसीट को ऑल रिसीट से कंपेयर करना है। बी वेरी केयरफुल, यहां पर टोटल रिसीट से कंपेयर होता है और वहां पर आपका टोटल टर्नओवर से कंपेयर होता है। ये कंफ्यूजन मत होना। इस पे एक क्वेश्चन बना इंस्टीट्यूट ने, टैक्स ऑडिट के चैप्टर के अंदर एक क्वेश्चन डाला, इसलिए ये चीज आपको मैं बहुत स्पेसिफिकली बोल रहा हूं। तो सबसे पहले आपको टर्नओवर पता लगाना है, कैश रिसीट ले लो, डिवाइड बाय टोटल टर्नओवर ले लो, कंपेयर कर लो, पता लगा लो 5% से ज्यादा या कम है। 5% तक है तो 3 करोड़ तक का भी टर्नओवर है तो आप यहां मजे उठा सकते हो, और अगर 5% से ज्यादा है तो उसे 2 करोड़ तक का टर्नओवर है तो ही मजे उठा पाओगे, अदरवाइज मजे नहीं उठा पाओगे, ठीक है। नाउ एक बार वो पता चल गया, उसके बाद आप अपनी Deemed Income निकालिए। Deemed Income कैसे निकालूंगा? 8% ऑफ द टर्नओवर। सर कुछ लोगों के लिए 6% भी है ना, हाँ 6% किसके लिए आप सुन लो। अगर आप अपना पैसा due date of filing of return तक मंगवा लेते हो, कंडीशन नंबर 1, और दूसरा कंडीशन अगर आप 4 मोड में मंगवाते हो, account pay cheque, account pay draft, etcetera etcetera, तो ही आपको 6% ऑफ टर्नओवर का बेनिफिट मिलेगा। तो पहला आपको पैसा मंगवाना है कस्टमर से, और दूसरा आपको ड्यू डेट तक ही मंगवाना है, एक दिन भी डिले नहीं करवाना है। ड्यू डेट तक मंगवाओगे तो आप 6% तक ऑफ द टर्नओवर इनकम दिखा सकते हो, ठीक है। अब ये सेक्शन कुछ लोगों के लिए एप्लीकेबल नहीं है। सबसे पहले जो प्रॉफिट लिंक Deduction क्लेम करता है उनके लिए सेक्शन एप्लीकेबल नहीं है, जो टेन डबल ए का Deduction क्लेम करता है उनके लिए एप्लीकेबल नहीं है, ठीक है। सेकंड, जो प्रोफेशन करता है 44 एडीए वाले उनके लिए सेक्शन एप्लीकेबल नहीं है। जो कमीशन बिजनेस कमाता है, ब्रोकरेज बिजनेस कमाता है उनके लिए ये सेक्शन एप्लीकेबल नहीं है, और जो एजेंसी का बिजनेस करता है उनके लिए भी ये सेक्शन एप्लीकेबल नहीं है, ठीक है। बी वेरी केयरफुल। अब कुछ चीजें आपको बहुत दिमाग में रखनी पड़ेगी, जैसे कोई भी पीजीबीपी का Deduction आपको नहीं मिलेगा इन सेक्शनों के अंदर, कोई भी पीजीबीपी का डिसअलाउंस भी आपको नहीं करना है इन सेक्शनों के अंदर। डब्ल्यूडीवी वैसे ही निकालोगे जैसे निकालते जा रहे। सर चैप्टर 6 का Deduction ले सकता हूं? ले सकता हूं, because ये सेक्शन सिर्फ 28 से लेकर 43 तक ओवरराइड करता है, चैप्टर 6 को ओवरराइड नहीं करता, तो वो ले सकते हो। यूएडी ले सकता हूं? यूएडी नहीं ले सकते हो क्योंकि यूएडी भी सेक्शन 32 के अंदर आता है, तो यूएडी का Deduction भी आपको नहीं मिलेगा। बी वेरी केयरफुल, ठीक है। सर ब्रॉड फॉरवर्ड लॉसेस का Deduction ले सकता हूं?
यस, ब्रॉड फॉरवर्ड लॉसेस का डिडक्शन ले सकते हो। अगर आपके पास पिछले साल का कोई लॉस है तो वो सेट ऑफ कर सकते हो, क्योंकि वो सेट ऑफ करने में कोई दिक्कत नहीं है, वो अलाउड है, अलाउड है, अलाउड है, क्योंकि वो सेक्शन 70 से 80 के बीच में आता है, वो सेक्शन 32, सेक्शन 30 से सेक्शन 28 से 43 के बीच में नहीं आता है। सर अगर पार्टनरशिप फर्म हो और पार्टनर को रेम्यूनरेशन इंटरेस्ट दे रहा हूं तो वो नहीं मिलेगा, इस सेक्शन में भी नहीं मिलेगा, अगले सेक्शन में भी नहीं मिलेगा, लेकिन उसके अगले सेक्शन में ये अलाउड है। 44 AE में बहुत केयरफुल रहना, 44 AE में ये अलाउड है, एडी और एडीए में ये अलाउड नहीं है, लेकिन एई में अलाउड है। सर एडवांस टैक्स कितनी बार भरना है साल में? इन लोगों को एडवांस टैक्स साल में 4 बार भरना नहीं है, सिर्फ एक ही बार भरना है। इस सेक्शन में भी एक ही बार भरना है, अगले सेक्शन में भी एक ही बार भरना है, बट उसके अगले सेक्शन में आपको 4 बार भरना है। ये मैंने जबरदस्त इंटरलिंकिंग आपको सारे सेक्शनों की एक साथ एक ही जगह पर करके दे दी। देखो हर जगह पर ब्रैकेट पे भी मैंने लिख दिया कौन सा सेक्शन कहां एप्लीकेबल है, कौन सा सेक्शन कहां एप्लीकेबल नहीं है। One last thing in this section is point number 8। एक बार आपने ये सेक्शन फॉलो कर लिया तो अगले 5 साल तक आपको झक मरा के ये सेक्शन फॉलो करना है। लेकिन अगले 5 साल के बीच में अगर ये सेक्शन से बाहर निकले आप, मान लो ये साल आपने फॉलो कर लिया, अब 5 साल तक आपको फॉलो करना पड़ेगा ये सेक्शन। अब तीसरे साल आप बोल रहे हो नहीं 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 मुझे नहीं फॉलो करना है, तो फिर आप कॉन्सिक्वेंस सुनो। अगर तीसरे साल आप इस सेक्शन से बाहर निकलते हो तो फिर उसके अगले 5 साल आपको वापस से इस सेक्शन में हम आने नहीं देंगे। तीसरे साल के बाद के 5 साल हम आपको इस सेक्शन में आने नहीं देंगे और हम आपको बोलेंगे अभी अगले 5 साल तक आपको बुक्स भी मेंटेन करना पड़ेगा, ऑडिट भी करवाना पड़ेगा, सब करवाना पड़ेगा। तो एक बार 44 एडी में आ जाओगे तो 5 साल के लिए फंस जाओगे बहुत बुरी तरीके से। और ऐसा प्रोविजन एक और जगह पर है, वो आगे जाकर हम लोग पढ़ेंगे 115 बीबीएफ, जो एक रेजिडेंट के लिए एप्लीकेबल है। आगे जाकर जब भी वो 115 बीबीएफ का सेक्शन आ जाएगा, रॉयल्टी के ऊपर कुछ ऑप्शनल रेजिम देती है गवर्नमेंट, उन लोगों के लिए एप्लीकेबल है। तो मैट के चैप्टर में वो मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। अब आगे बढ़ता हूं मैं टुवर्ड्स 44 एडीए। एडीए किसके लिए सर? एडीए है स्पेसिफाइड प्रोफेशंस के लिए। कौन कौन से प्रोफेशंस कवर्ड है चेक कर लो। लीगल कवर्ड है, मेडिकल कवर्ड है, इंजीनियरिंग कवर्ड है, आर्किटेक्चर कवर्ड है, अकाउंटेंसी कवर्ड है, technical consultancy, interior decoration, authorised representative, film artist, company secretary and IT professions. इनके लिए क्या टर्नओवर है सर? इनके लिए गवर्नमेंट ने बोला है कि ग्रॉस रिसीट आपकी 50 लाख रुपए तक है तो आपको ये बेनिफिट मिलेगा। अब इनको भी गवर्नमेंट ने 50 लाख से 75 लाख की लिमिट बढ़ा दी है। वही सेम कंडीशन है कि cash receipt should be up to how much? Up to 5% of the total receipt. Cash receipt आपका टोटल रिसीट के 5% तक है, तो आप 75 लाख तक का टर्नओवर वाले भी यहां पर मजे उठा सकते हैं, ठीक है। Be very careful. तो सर इनके लिए डीम्ड, Deemed Income कितनी है? इनके लिए Deemed Income डायरेक्ट है 50%, इनके लिए मल्टीपल रेट नहीं है, 8% 6% ऐसा दो अलग अलग रेट नहीं है, डायरेक्ट 50% ऑफ the gross receipt. चलो ठीक है। इसके अलावा ये किसके लिए एप्लीकेबल है? सिर्फ दो ही लोगों के लिए एप्लीकेबल है, resident individual, resident partnership firm. ये एचयूएफ के लिए भी एप्लीकेबल नहीं है, एलएलपी तो छोड़ दो, एचयूएफ के लिए भी एप्लीकेबल नहीं है। सर यहां भी 5 साल का नाटक है, यहां 5 साल का नाटक नहीं है। आपको जिस साल में अच्छा लगता है उस साल में लो, जिस साल में अच्छा नहीं लगता उस साल में मत फॉलो करो, ये सेक्शन आपकी मर्जी, ठीक है। तो यहां पर भी एडवांस टैक्स 4 बार भरना है, नहीं, यहां पर मैंने आपको पहले बता दिया एडवांस टैक्स एक ही बार भरना है 44 एडी जैसा। अगले सेक्शन में एडवांस टैक्स आपको 4 बार भरना है 44 ए के अंदर। बाकी सारे प्रोविजंस इसके उसी तरीके से जैसे पिछले सेक्शन के थे, rest all provisions are same. मतलब यहां पर मैंने ब्रैकेट में ऑलरेडी डाल दिया क्या क्या सेम है क्या क्या अलग है, ठीक है, सब बता दिया यहां पर, तो आपको वापस से बोलने की मुझे जरूरत नहीं है। लास्ट बट not least 44 ए यहां पर क्या बोलता है? 44 ए बोलता है ट्रक वालों के लिए।
ये सबके लिए applicable, all assessees are covered, resident, non resident, individual, HUF, firm, AOP, BOI, company, company सबके लिए एप्लीकेबल है। साथ साथ में अगर आपके पास पूरे साल में 10 से ज्यादा ट्रक नहीं है, कभी भी एक मोमेंट के लिए भी आपके पास 10 से ज्यादा ट्रक नहीं है, तो आप इस सेक्शन में आ सकते हो आसानी से, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब एक बार इस सेक्शन में आ गए तो उसके अंदर आपको फिर चेक करना है कि आपकी व्हीकल लाइट है या हैवी है। लाइट का मतलब क्या होता है, अगर आपकी व्हीकल का वेट, वेट कितना है, 12,000 किलोग्राम तक है तो लाइट है, 12,000 किलोग्राम से ज्यादा है तो हैवी है। तो लाइट व्हीकल के लिए तो सिंगल अमाउंट है 7,500 पर मंथ और पार्ट ऑफ द मंथ। पूरे महीने के लिए भी 7,500, पार्ट ऑफ द मंथ के लिए भी 7,500, जितने महीने आप उस ट्रक के क्या है ओनर है, जब तक ओनर है तब तक 7,500 रुपए के हिसाब से Deemed Income दिखानी पड़ेगी। अच्छा, हैवी व्हीकल के लिए क्या है, हर एक टन के ऊपर 1000 रुपया दिखाना पड़ेगा। 15,000 किलो की व्हीकल है तो 15,000 रुपया आपको दिखाना पड़ेगा हर महीने का, for per month, per thousand per ton, per thousand per ton for every month for which the vehicle is the owned by the assessee, ठीक है, उतने महीने के लिए आपको दिखाना पड़ेगा। अच्छा, यहां पर भी आपको सर, यहां पर कुछ अलग चीज है जो पिछले सेक्शन से अलग है। सबसे पहले यहां पर आपको 4 बार एडवांस टैक्स भरना है, पिछले दो सेक्शन में एक ही बार भरना था। प्लस यहां पर अगर पार्टनरशिप फर्म हो तो पार्टनर को रेम्यूनरेशन इंटरेस्ट दे रहे हो तो उसका डिडक्शन मिलता है, पिछले दो सेक्शन में आपको नहीं मिलता है, ठीक है। आप सर मैं लोअर प्रॉफिट दिखा सकता हूं, हाँ, आप, आपका एक्चुअल प्रॉफिट अगर इससे भी कम है जितना यहां पर बोला गया है तो आप लोअर प्रॉफिट भी दिखा सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बुक्स ऑफ अकाउंट्स मेंटेन करो, ऑडिट करो और डिपार्टमेंट को प्रूव कर दो कि आपका प्रॉफिट इससे भी कम है, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। One last thing but not, not very important for examination, section 44 insurance business के लिए गवर्नमेंट ने बोला है कि अगर आप इंश्योरेंस बिजनेस में इन्वॉल्व हो तो आपका कंप्यूटेशन होगा as per the first schedule of the income tax act, but fortunately वो फर्स्ट शेड्यूल हमारे सिलेबस में इंस्टीट्यूट ने डाला नहीं है, तो थैंकफुली बहुत अच्छी बात है, ठीक है। यहां पर आपका पूरा का पूरा पीजीबीपी खत्म हो जाता है, सेक्शन 28 से लेकर 44 तक सब कुछ खत्म हो जाता है। अब यहां पर सिर्फ एक ही चीज बचती है जो मैंने एक्स्ट्रा की है आप लोगों के लिए, इंटरलिंकिंग की है पूरे चैप्टर की। वो इंटरलिंकिंग आप अपनी तरफ से पढ़ सकते हो, मैं भी एक बार बता देता हूं। ऐसे कौन कौन से सेक्शन है जहां पर गवर्नमेंट ने मैन्युफैक्चरिंग और प्रोडक्शन लिखा है पूरे पीजीबीपी के अंदर, तो वो है 3 सेक्शन ऐसे पूरे इनकम टैक्स में। अगर आप पीजीबीपी में देखोगे तो 3 जगह पर मैन्युफैक्चरिंग एंड प्रोडक्शन के बारे में बात किया है। एक तो एडिशनल DEPRECIATION, एक साइंटिफिक रिसर्च का इन हाउस रिसर्च जो तीसरा वाला सेक्शन था, और एक इन्वेस्टमेंट लिंक के अंदर 3 बिजनेस है, एक तो प्रोडक्शन ऑफ फर्टिलाइजर, एक production of semi, semiconductor wafer manufacturing unit और एक प्रोडक्शन ऑफ हनी। ये 3 बिजनेस थे मैन्युफैक्चरिंग से रिलेटेड। ऐसे कौन कौन से सेक्शन है जहां पर कंपनी वर्ड लिखा है, एक तो फैमिली प्लानिंग में लिखा है, एक इन हाउस साइंटिफिक रिसर्च में लिखा है, इन्वेस्टमेंट लिंक डिडक्शन में 2 जगह पर कंपनी वर्ड लिखा है, जाकर चेक करना, सिर्फ इंडियन कंपनी के लिए अवेलेबल है, एक अंबानी एक अदानी, याद है आपको, वो दोनों जगह पर सिर्फ इंडियन कंपनी चलती है, कंपनी चलती है और कोई नहीं चलता है। और एक सीसीडी जो सबसे आखिरी वाला सेक्शन था स्किल डेवलपमेंट वाला। नेक्स्ट, ऐसे कौन कौन से सेक्शन है जहां पर इंडियन कंपनी वर्ड लिखा है, प्रिलिमिनरी एक्सपेंस में इंडियन कंपनी वर्ड लिखा है, अमोर्टाइजेशन ऑफ एक्सप्लोरेशन एक्सपेंसेस में इंडियन कंपनी वर्ड लिखा है, अमेलगमेशन और डीमर्जर में भी सिर्फ इंडियन कंपनी के लिए, और एक अंबानी और अदानी वाले जो दो, दो, दो सेक्शन थे, दो बिजनेस थे, उसमें भी इंडियन कंपनी लिखा है। ऐसे कौन कौन से सेक्शन है जहां अमोर्टाइजेशन की बात की है सरकार ने? सबसे पहले family planning expenditure of capital expenditure of family planning 3619 one fifth, 35 D preliminary expense one fifth, उसके बाद 35 E taxation of mines one tenth, 35 D D अमेलगमेशन खर्चा 1/5, वीआरएस 1/5 35 डीडीए और 35, 35 एबीबी और एबीए वो over the life of the licence, ये आपका टेलीकॉम और स्पेक्ट्रम लाइसेंस की बात कर रहा है। कौन कौन से सेक्शन है जहां पर परसेंटेज के बेसिस पर आपको डिडक्शन मिलता है? तो टी कॉफी रबर में आपको 40% ऑफ पीजीबीपी है बिफोर 33 AB and before brought forward loss याद करो। 33 एबीए के अंदर वो सेम ही है, 20% है बस। जहां पर 36 17 ए के अंदर शेड्यूल बैंक के लिए आपको 8.5% है, बाकी सब के लिए आपको 5% है। इंडियन बैंक जो दूसरी बैंक है ना, public financial institution, NBFC, foreign bank और शेड्यूल बैंक के लिए extra 10% ऑफ एग्रीगेट रूरल एडवांसेस भी है। 3618 के अंदर आपके लिए दो लिमिट्स डाल के रखी है, 20% ऑफ पीजीबीपी और 200% of paid up capital plus general reserve minus special reserve on the first day. और लास्ट बट नॉट लीस्ट 35D के अंदर आपका प्रिलिमिनरी एक्सपेंसेस का आपको पहले आपको एक्चुअल निकालना है, फिर एक्चुअल को कंपेयर करना है हायर ऑफ द टू से, फिर विच एवर इज लोअर उसको फिर डिवाइड बाय 5 करना है, ठीक है। लास्ट लास्ट दो, एक दो पॉइंट है, कौन कौन से सेक्शन में लॉक इन डाल के रखा है। एक तो 33 एबी और एबीए के अंदर टी कॉफी रबर वाले के अंदर 8 साल का लॉक इन डाल के रखा है, और 35 एडी के अंदर बोला है कि 8 साल तक आप नॉन स्पेसिफाइड पर्पस के लिए यूज नहीं कर सकते हो, अगर यूज किया तो Deemed Income बना देंगे। लास्ट बट नॉट लीस्ट कौन कौन से सेक्शन में नई प्लांट एंड मशीनरी की बात किया है। एक तो एडिशनल DEPRECIATION में नई प्लांट एंड मशीनरी की बात किया है और 35 एडी के अंदर नई प्लांट एंड मशीनरी की बात किया, लेकिन 35 एडी के अंदर दो एक्सेप्शन है कि अगर imported second hand plant and machinery होगी तो चलेगा, उस पर DEPRECIATION क्लेम नहीं होना चाहिए, और सेकंड 20% ऑफ total value of plant and machinery अगर सेकंड हैंड है तो भी चलेगा, वो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो यहां जाकर आपका कॉम्प्रिहेंसिव रिवीजन कम से कम समय में, लगभग देखो 2.5 घंटे के अंदर मैंने इतना विशाल टॉपिक जो क्लास के अंदर हमने कितने हफ्तों तक किया था वो मैंने कॉम्प्रिहेंसिवली रिवाइज करने की कोशिश किया। मैं आप लोगों से एक ही विनती करूंगा कि इसको आप कंसिस्टेंटली देखते रहो, भले डायरेक्ट टैक्स रिवाइज करने का आपको मौका नहीं मिलता है ना, मत करो, कोई दिक्कत नहीं है, कम से कम इसको आदत बना लो कि ये रिवीजन वीडियोस हम देखते ही रहेंगे, देखते ही रहेंगे, देखते ही रहेंगे, देखते ही रहेंगे और देखते ही रहेंगे, और ज्यादा से ज्यादा दोस्तों के साथ इसको फैलाओ भी प्लीज, ठीक है। इसको बहुत सारे लोगों के साथ फैलाओ। अच्छा काम करना जीवन में अच्छी चीज होती है। अगले कुछ महीने भगवान की कृपा भी आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो अच्छे काम करोगे तो भगवान भी आप पे कृपा करेगा। So that's it from my side. I will try my best to upload the revision video at an earliest, and I will also upload in English. Don't worry, full English वालों के लिए भी I will be uploading very soon. Don't worry about it. Till then, take care all of you. Bye. ध्यान रखो सब लोग अपना. Bye.